हमारा एक बहुत सिंपल और आसान चेप्टर जैसे मैंने बोला मटीरियल मटीरियल नाम इस चेप्टर का मटीरियल है और मैं इस चेप्टर को मटीरियल को ही पता है किस नाम से जानते हैं इस टॉक से नाम से जानते हैं ठीक है, material कोई किस नाम से जानते हैं, stock नाम से, sir हम इस chapter के अंदर क्या-क्या cover करने वाले हैं, और क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, सारी चीजे हमें अच्छे से clear होना चाहिए, start करने से पहले, और इसमें से question कितने number के exam में पूछे जाएंगे, और किस type के पूछे जाएंगे, सभी बातों पे हम discuss कर लेंगे पहले, start करने से पहले, दो मिनट लगेंगे, बस patience रखिए, sir इसमें से सबसे पहले हमें सिखाया जाता है, एक theory का portion होता है हमारा, sir theory के अंदर क्या, आज ही बिल्कुल, बच्चे ना बार-बार बोलते हैं, sir theory कब कराओगे, तो मैं हर बच्च quantity, economic order quantity सीखेंगे, जिसे हम EOQ भी बोलेंगे, और इसी को हम ROQ भी बोलेंगे, reorder quantity भी बोला जाता है, तो हम discuss करेंगे, अभी तो बस सिर्फ chapter का नाम लख रहे हैं, तो जितने बच्चे नए जोईंग है, और जितने बच्चे नए जोईंग है, वो बिल्कुल tension ना ले, उनका slayvus, और exam में, कई बार मैंने देखा है, भाई, इस chapter में से तो 30 number का भी सवाल आया हुआ है, तो बहुत important chapter है, आसान है तो इसका मतलब हलके में नहीं लेना, level of inventory, और stock को हम inventory भी बोलते हैं, इसलिए इसमें inventory चेप्टर का बहुत discussion हुआ पड़ा है, और last है हमारा store laser, हम इन chapter के अंदर ये सारी बाते पढ़ने वाले हैं, material के अंदर, और इसके अंदर से theory भी बहुत important role play करेगा, theory तो मान के चलो, इस chapter में से आना ही आना है, मैं थोड़ा सा अगर point बताओ, sir, theory में क्या आएगा इस chapter में, तो theory में आएगा bin card क्या होता है, theory में आएगा आपका store laser क्या होता है, और bin card में क्या difference है, sir, theory में आएगा ABC analysis क्या होता है, तो इसमें से कुछ एक theory है, जो कि examiner का fix है, कि बच्चों से हमें पूछना ही पूछना है, तो theory section हम करने वाले हैं कब, इसे सबसे last में करेंगे, जब हमें chapter का थोड़ा knowledge हो जाएगा, तो मैं connect कर पाऊंगा इस chapter को, ठीक है, अगली class में ये खतम और उससे अगली class में ये खतम, तो बहुत छोटा सा chapter है, और last class में theory करेंगे हम इसके बाद, चलिए सर, हमारा पहला point है सर, EOQ, economic order quantity, economic order, सर, इसका मतलब क्या है economic order quantity, इसका एक और नाम जैसे कि मैंने बताया re-order, re-order quantity, ठीक है न, हमारे सवाल में और मेरा ये मानना है कि भाई, chapter ना subject ना बड़े आसान होते हैं, लेकिन इसके जो technical word बना-बना के ना, उसको मुश्किल कर दिया जाता है, मैं simple सी बात कहता हूँ, economic order quantity और re-order quantity, इसका मतलब ये होता है, बड़ा simple सी बात है, कि हम इतने समान को खरीदे, जिसमें हमारा समान wastage ना हो, क्योंकि अगर हमारी दुकान है, और ज़्यादा समान अगर हम खरीद लेंगे, तो उससे क्या होगा सर, ज़्यादा समान खरीदने से wastage बढ़ जाएगा, सर किस टाइप का wastage की बात कर रेंगे बढ़ जाएगा, जैसे अगर समान ज़्यादा ले लोगे, तो शायद preferred मतलब मान लेतने कि अगर पर्चून की दुकान है, तो वहाँ चूहे वगेरे समान को खा सकते हैं, यानि wastage हो जाएगा, और कम समान खरीदना भी नुकसान है, सर कस्तमर वापस चला जाएगा, ज़्यादा समान खरीदने में एक फाइदा है, कि आपको आने जाने का खर्चा बच जाएगा, जब हम समान खरीदते हैं तो क्या दिमाग में चलता है, जब हम समान को खरीदते हैं तो हमारे दिमाग में बहुत सारी चीज़े होती है, जिसको हमें ध्यान रखना है, और यहाँ पर यही चीज़े इंपॉर्टेंट है, जो कि आपको समझना है, एक तो हमें per unit cost, यानि समान जो खरीद रहे हैं उसकी लागत को ध्यान में रखना है कि कैसे वो कम ज़्यादा हो सकता है, दूसरा लाने ले जाने का खर्चा, लाने का खर्चा, लाने का खर्चा, लाने का खर्चा, लाने का खर्चा, इसी को थोड़ा modernized word में बोल दिया गया, ordering cost, जैसे आप amazon से समान खरीदते हो, flip card से समान खरीदते हो, वहाँ delivery चार्ज लगता है, तो समान को लाने का खर्चा, आपको ही वीर करना पड़ता है, आपने भी देखा होगा, कभी order करोगे ना, तो आप सोचोगे एक पर मंगाएंगे, तब इतना खर्चा होगा, दो वार मंगाएंगे, तब इतना, तो आप ज़्यादा quantity मंगाने की कोशिस करोगे, मान लेते हैं, आपको जमेटो से कुछ order करना है, और जमेटो से आपको कोई भी खाने पीने का समान मंगवाना है, तो आपको चार प्लेट मंगवाने है, तो चार बार जब order करोगे, तो चार बार डिलीवरी चार्ज लगेगा, और एक बार अगर उसी दुकान से सेम रेस्टोरेंट से order करते हो, तो डिलीवरी चार्ज वही रहेगा, बाकी के डिलीवरी तीन के बच जाएंगे, तो एक यह दिमाग में रखना है, यह खर्चा बचाना, तीसरा रखने का खर्चा, लास्ट लिया होगे, तो ऐसे खुले में अगर आपने छोड़ दिया, तो बरवादी हो जाएगा, उसको अच्छे से पैक्ट करके, एक अच्छे जगह पर रखोगे, तो यानि इसको बोला जाता है, केरिंग कॉस्ट, केरिंग कॉस्ट, मॉडरन नाम सीख लो आप इनके, मॉडरन यानि समान डिलिवरी वाला जो खर्चा होता है, उसे कौन सा कॉस्ट बोलेंगे, ओर्डरिंग कॉस्ट, और समान को जो रखोगे लाके, उसको कौन सा खर्चा बोलेंगे, केरिंग कॉस्ट, और पर यूनिट कॉस्ट का मतलब होता है, एक क्वांटिटी कितने का पड़ेग जब हमारा order का cost और carrying cost दोनों समान होता है तो हम मान लेते हैं कि हमारा EOQ best होता है एक यह assumption रहता है ऐसा नहीं कि हर बार best होता है अब ध्यान दो आपको क्या क्या चीजों से बताया जाएगा और examiner बोलेगा कि आप ज़्यादा समान लेके आओ आपका जो per unit cost है यह कम हो जाएगा और विसी बात है आप जो bulk में समान खरीद होगे तो per unit cost कम हो जाएगा तो आपके mind में एक लालच आएगा कि हम क्या करें ज़्यादा समान खरीद लेते हैं लेकिन per unit cost कम होगा यहां दो फाइदे होंगे देखो एक तो per unit cost भी कम हो जाएगा और एक आपका ordering cost भी कम हो जाएगा क्योंकि साल में अगर 1000 unit खरीदती हो और 500 unit एकी बार लियो तो दो ही बार लाना पड़ेगा तो दो ही बार खर्चे लगेंगे लेकिन अगर 1000 unit में 100-100 unit लाओगे तो 10 बार खर्चे लग जाएगे तो आपके 2 खर्चे कम हो जाएगे ज़ादा लाने से एक यह खर्चा भी reduce होता है और एक यह खर्चा लेकिन यह खर्चा बहुत speedily बढ़ जाता है यह खर्चा क्या होता है हमारा क्यूंकि समान ज़ादा लाओगे तो रखने का खर्चा होगा ही होगा तो economic order quantity वो quantity होता है जहां पे ordering cost और carrying cost क्या होता है equal होता है सीधी भासा में economic order quantity वो quantity है जहां पे हमारी बरवादी नहीं होती समान की समान का wastage नहीं होता मतलब ठीक है ना तो customer वापस जाएगा नहीं तो बरवादी होगे तो इसलिए इसका नाम हो गया reorder इतनी quantity रखो दुकान में कि दुबारा order कर दो क्या quantity इसका नाम इसलिए एक पढ़ गया R O L R O Q Reorder quantity और इसी का एक modernized name हो गया एक मतलब के हो गया ना ऐसा और E O Q तो बहुत सारे बच्चे पूछते है यार सर E O Q क्या है economic order quantity क्या भी है कुछ भी नहीं है वो समान दुकान में खतम हो जाए जाके ल कि दिए को में रहेगा सर इसके लिए कोई formula भी है बिलकुल इसको जैसे हैसे हमें पढ़ना एक formula के वह में पढ़ना है तो आपको यहां पर clear होना चाहिए क्या क्या सर लाने ले जाने के खर्चे को क्या बोलेंगे ordering cost बोलेंगे समान को लाके जब रखेंगे वहां पर रखना है क्योंकि यह बहुत यूज होने वाले हैं हमारे आज की क्लास में चलिए सर आ जाईए यानि सर यहां पे economic order quantity क्या कहता है यानि इओ इसको मैं short form में बोल रहा हूँ यह जैसे मैं बोल रहा था बार बार और यह क्यू बोलता है कि इओ क्यू इस इकल टू टू ए आपका वह quantity निकल के आएगा जहां पर आपका वीस्टेज नहीं होगा या फिर केरिंग कॉस्ट और इकूल होगा और इसी को मैं अगर ब्रैकट में समझाओं तो देट इस आपका केरिंग कॉस्ट या पहले ओडरिंग लेगे देखें और इसको बड़े आसान से समझ नहीं होगी अब इसके कुछ एवरिब्रेशन जो लिखें वो देख लेते हैं तू को तो टूई बोलेंगे सर एह होता है हमारा एन्वल डिमांड कि एन्वल डिमांड कि सिंपल सी बात करें तो पूरे साल में कितने किलो खरूद खरीदोगे तो पूरे साल में कितना खरीदना है कितना खरीदना है सिंपल सी बात आपको अंदाजा लगाना होगा 1000 किलो खरीदोगे 10,000 किलो खरीदोगे CD सी बात उसे बोलेगे Inval Demand O मतलब ordering cost ordering cost तो आपका लाने का खर्चा आपका लाने का खर्चा लाने का खर्चा है सर यह सिम्पल वर्ड में बोले तो सी का मतलब केरिंग कॉस्ट केरिंग कॉस्ट यह समान रखने का खर्चा समान रखने का खर्चा समान रखने का खर्चा तो सर यह बाते हैं यहां पे चलिए सर ये कुछ बाते आपको जो यहां यूज किया गया formula कैसे बना हम एक एक चीज को discussion करने वाले है ऐसा नहीं है कि हम बीच में ही छोड़ देंगे पहले पूरी चीजे समझेंगे फिर question करना तो just एक formalities रह जाएगा आपको पहले से ही आता होगा ठीक है अब सर हम पहले annual demand की बात कर लेते हैं आप से कुछ सवाल पूछूँगा आप बताईएगा मान लेते हैं simple सी बात है हमें पूरे साल में यानि ये जो है वो ये मेरा 5000 है 5000 किलो है तो इसका मतलब पूरे साल में खपत जो है पूरे साल में usage जो है वो 5000 किलो का है सर पूरे साल में अगर usage 5000 किलो का है और आप एक बार में यानि वन टाइम में वन टाइम में आप 1000 किलो लेके आओगे एक बार में आप 1000 किलो लेके आते हो तो मुझे सबसे पहले एक question का जवाब देजिए कि how many time how many time आप order करोगे कौन-कौन जवाब देगा देखो यह तो बहुत simple सा question है और मैं उमीद करूँगा कितनी बार order करेंगे सभी comment में जवाब देजिए और per order cost per order cost जो है वो 100 रुपय का है तो मेरे दो सवाल है how many time order आप कितनी बार उस समान के लिए order करने वाले हो एक बार में आप करोगे 1000 किलो लेके आती हो और per order और total cost कितना है ordering cost क्या है मैं ये पूछना चाहता हूँ ordering cost ordering cost आप से सवाल ये पूछा गया बताइए सभी बच्चों ने बताया पांच बार पांच बार पांच बार पांच बार बिलकुल ठीक है और ordering cost भी बता दिया आपने सर 500 रुपय होंगे आपने पता है कैसे बोला आपने पहले निकाला number of order number of order number of order number of order आपने निकाला number of order 5 और निकाला कैसे भाई number of order 5 ये भी समस्या है समझते आपके मन की बात को तो number of order निकाला आपने कि annual demand कितना था उसको divide करा आपने one time जो खरीदेंगे that is EOQ एक बार में जो खरीद के लाए उसे EOQ ही बोलते हैं एक बार में जो खरीद के लाएंगे समान को उसे क्या बोलेंगे सर EOQ बोलेंगे इसका मतलब divide किया आपने EOQ से इससे आगया number of order और सर आपने total खर्चा कैसे निकाला इन में से जो answer निकल के आगया इसको multiply कर दिया आपने ordering cost से ordering cost से के एक बार का क्या खर्चा है क्या बताईए आपके दिमाग में ऐसे ही चला था formula तब आपने निकाला त पूछ लें ऐसा ही एक सवाल और पूछ लिया जाए चलिए यहां तक समझ में आया कि आपने जो order का खर्चा निकाला सबसे पहले मैं थोड़ा से यहां पर number of order लिखा है मैं थोड़ा चेंज कर दो confusion ना हो जाए किसी बच्चे को मैं थोड़ा चेंज कर देता हूं चेंज क् मैं बोलू, ordering cost जो आया ना, ordering cost जो आया आपका पता है कैसे आया आपका ordering cost, ordering cost आया सर, आपका a divided by e o q into में o, o stand for ordering cost, o stand for ordering cost, लाने का खर्चा, चलिए एक सवाल और देते हैं, आप मुझे बताइएगा, दो बाते पूछूँ आप से, ठीक है, आप से मैं पूछना चाहता हू मेरा जो a है, और मुझे पूरे साल का जानना है, monthly, monthly uses है मेरा, 1000 किलो, और मैं one time में, one time नहीं, अब technical word लिखूंगा मैं, economic order quantity है मेरा, वो है माल लेते हैं, 2000, monthly uses 1000 किलो है, और economic order quantity 2000 है, और ordering cost, OC लिखे देते हैं, ordering cost 20 रुपए है, या 200 रुपए है, बताइए आपका 200 per order, आप मुझे जवाब देजिए, total ordering cost मुझे जवाब देदें, फटा-फट से, total ordering cost कौन बताएगा, total ordering cost, बच्चे के सुरू से दोबारा, एक बार कर रहे हैं, बहुत सारे example कर रहे हैं विश्णू, सुनल ने बताया बारा सो रुपए, आदी ने बताया च्छे, प्रियंका ने बारा सो, आदी ने भी बता दिया बारा सो, सभी बच्चों का लगबग लगबग बारा सो, सूरज का भी बारा सो, तनवी का भी बारा सो, खुश्बू का भी बारा सो, और निदी का भी बारा सो, सभी बच्चों ने 1200 जवाब दिया एक बार चेक कर लेते हैं किसका सही है मेरे हिसाब से सबका common जवाब है तो सही होगा तो ordering cost is equal to ordering cost is equal to total ordering cost बोल देता हूं इसको अब यह monthly है सर तो annual demand बनाना पड़ेगा annual के क्या निकलेगा सर एक हजार गुणा में 12 that is आपका 12,000 एक हजार गुणा में 12 that is 12,000 तो चलिए formula में put करते हैं उपर आगया 12,000 और यह formula क्या logical बात है आपने पहले मुझे बिना formula की सारी बाते बताई थी EOQ हर बार कितना order लाएंगे 2000 और एक बार का कितना खर्चा है 200 तो गुणा में 200 तो जवाब आगया सर 1200 सभी बच्चों को समझ में आगया 1200 और भी बहुत बच्चों ने जवाब दिया दिवेज ने भी 1200 आरती ने भी सुधा ने भी और लोकेंदर ने भी गुनगुन ने भी सभी ने बार क्या यहां तक आपको समझ में आई कि ordering cost कैसे निकाला जाता है हम आगे बढ़ें थोड़ if carrying cost यहां तक clear है हम बच्चों को चलिए author know your चलीर् surfingặc कउस्थ के बाद आपको यानि कुछ जानकारी दी जाए ये सारी तो आप ओर्दिंग कॉस्थ निकाल सकते हैं आराम से चलिए सर अगला पॉइंट हमारा क्या आता है अगला पॉइंट आता है next point आता है carrying cost carrying cost अभी बाद में इस्तमाल करेंगे मैं simple सी बात करता हूँ कि जब हमारा रखनी का खर्चा होता है ना मुझे जवाब दीजिएगा मान लीजिए मुझे milk रखना है मुझे milk रखना है एक और दो fridge ये fridge है fridge एक फरीज होता है क्या होता है जड़ ये fridge है अब ऐसा ही fridge है देख लो आप और हमारा काम जो है वो है milk का milk का सर अब बताईए milk को fridge में store करना पड़ेगा नहीं करना पड़ेगा और एक fridge की capacity जो है वो मैं बता रहा हूँ इसमें न सिर्फ और सिर्फ 500 किलो फ्रिज मिलक रहेगा और 500 किलो यानि लिटर और इसमें हम भी घर पे बोलते हैं दो किलो दूद लिएओ एक किलो लिएओ ऐसे थोड़ी बोलते हैं दो लिटर लिएओ और इसमें भी capacity क्या है 500 यानि सर यहाँ पे 500 500 लिटर की capacity है और इसका किराया जो है किराया क्योंकि यह मेरा फ्रिज नहीं है मैं क्या करता हूँ इसको जब लूँगा तो किस लिए पे किराये पे लूँगा एक पल को मान के चलते हैं इसका किराया एक दिन का हजार रुपए है एक दिन का हजार रुपए है अब मुझे बताना मैंने क्या करा अगर मैंने हजार किलो खरीदा मिल्क तो मुझे कितने फ्रिज लेने पड़ेंगे हजार किलो खरीदा तो मुझे कितने फ्रिज लेने पड़ेंगे दो फ्रिज लेने पड़ेंगे पांसो पांसो अब हजार किलो मिल्क को स्टोर करने के लिए मेरी कॉस्ट क्या होगी कौन बच्चा बताएगा हजार किलो मिल्क को स्टोर करना है उसके लिए मुझे फ्रिज क्र चाहेगा बताओ मुझे तो बच्चों ने बता दिया दो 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 अब कॉस्टिंग की बात कर रहे हैं कोस्ट कितना आएगा बताइए 1000 किलो मिल्क को स्टोर करने के लिए कॉस्टिंग क्या आएगी 2000 सभी बच्चों ने जवाब दे दिया 2K 2000 सभी ने अपने अपने हिसाब से जवाब दे दिया बिल्कुल सही बोला 2000 और 2000 आपने पता है कैसे बोला मैं बताता हूँ आपने बोला भाया दो फ्रिज चाहिए ठीक है क्यूंकि 1000 किलो है 500 यहां रख लेंगे 500 यहां रख लेंगे और हर किसी का किराया हर फ्रिज का 1000 है तो इंटू में 1000 तो आपने जवाब दे दिया 2000 अब मान लेते हैं कि मुझे दो दिन ये काम करना है दो दिन काम करना है ठीक है दो दिन मुझे ये काम करना है पहले दिन मैं सेल बताता हूँ मैं दो दिन का मुझे खरचा बताना दो दिन का खरचा तो दो दिन का खरचा बताना day one में मेरी sale day one में मेरी जो sale है न वो है मेरा 600 kilo का और day two में मेरी sales बाकी की है 400 kilo का तो मुझे पहले दिन का खर्चा बता दो कितना आ रहा होगा मैंने total 1000 kilo खरीदा था day one में sir 600 kilo बेच दिये समझ रहे हो तो यानी sir day day one में अगर आपने 600 kilo बेच दिये तो day one में 600 kilo बेचे होंगे तो आपका day one का तो दोनों फ्रिज किराया लग गया होगा क्यूंकि 1000 kilo रखा होगा तो day one का खर्चा आपका हो गया होगा 1000 प्लस 1000 यानी 2000 लेकिन day two का खर्चा 2000 नहीं रहेगा क्योंकि एक फ्रिज तो खाली ही है मैं क्यूं उसको लूँ तो day two का खर्चा क्या होगा 1000 मुझे आप इतना simple सी बात बताईए कि जो हमारा खर्चा है caring cost क्या ये constant है या नहीं है caring cost constant है या नहीं है पहले ये जवाब दीजिए बच्चों ने बता दिया 1000, 1000, 3000, yes क्या caring cost हमारा बदल रहा है day one में कुछ हो day two में कुछ हो और day three में कुछ हो तो इसका मतलब यहां से proof हो जाता है कि caring cost हमारा fluctuate होता रहता है कभी कम कभी ज़्यादा इस से agree करते हैं कि caring cost हमारा fluctuate होगा क्योंकि जितना हमारा store करेंगे उतना ही हमें caring cost करेंगे तो जब कोई चीज fluctuate होता है न तो उसका एक अनुमान value निकालने के लिए हमें average का सहारा लेना पड़ता है मान लेते हैं आज की कमाई 600, कल की कमाई 500, फिर 600, तो बोलेगा महिने में कितना कमा लेता है तो आप क्या करोगे सारे income को जोड के 30 से divide कर दोगे, average बता दोगे मैंने बोला आज मैंने 500 कमाई, कल मैंने 600 कमाई थे तो बताओ दो दिन में हर दिन कितने कमा रहा हूँ तो 500 और 611, तो आप 2 से divide करके average निकाल लोगे तो सेम carrying cost में क्या होता है, सर? सर, carrying cost carrying cost, fluctuate होने की वज़े से हम क्या करते हैं? EOQ, चूंकि हम समान रखेंगे क्या? जो समान लाएंगे वही तो रखेंगे और order quantity में EOQ का मतलब समान लेके आया और into में carrying cost carrying cost कितना है? और average करने के लिए divide कर देंगे 2 क्यूंकि समान जो लेके आया है वह constant तो नहीं रहा न? उसको average कर दो तो उसको divide किस से कर दिया हमने? 2 से और carrying cost क्या होता है? एक store का, जैसे हमारे fridge का किराया था वह भी क्या था? क्या माना था हमने? carrying cost माना था ठीक है न? तो सर, carrying cost का एक तरीके से यह formula कह लो आप और एक तरीके से बोलो यह तो common बाते हैं सर अभी तो देखी थी हमने अब carriage जो होता है, carrying cost carrying cost आपको always percentage term में given होगा सर, percentage term में given होगा जब सर हमें carrying cost को percentage term में given होगा तो हमेशा यह per unit cost पे निकलेगा हमेशा किस पे निकलेगा? पर unit cost का मतलब सर, मतलब जैसे मैंने बोला के मेरा annual demand, annual demand हजार किलो का है और per unit cost, per unit cost 200 रुपए का है और carrying cost, CC लिख रहा हूँ, carrying cost 20% है और मेरा EOQ, अब carrying cost मैंने क्या बोला 20% है और EOQ, economic order quantity, EOQ जो है हर बार का वो मान लो मैं बोल देता हूँ के 500 आया आप मुझे निकाल के बताईए, total रखने का खर्चा, total carrying cost कौन बच्चा बताएगा मैंने आपको सारी जानकारी दे दी, के carrying cost 20% अभी बताया के carrying cost 20% percentage में देगा तो किस पे निकाला जाएगा पार unit पे, आपको बताना है total carrying cost कितना है, कौन बता देगा सर दो बार carrying cost क्यों लिखा, दो बार carrying cost क्यों लिखा, अच्छा ये भी बोल रहा है, मैं बोल रहा है ये total, ये total है ये, ये total है, अब खुश, अब दोनों बदल गए एक जगा total carrying cost और एक जगा सिर्फ carrying cost है, बताईए सर, बताईए बताईए कौन बताता है, offline वाले भी बता दो भाई साथ, offline वाले भी बताओ क्या आया कितने आये, offline वालों ने जवाब दे दिया है, सर आ गया है, 10,000, online वालों की एक बार सुन ले हम online में भी सभी बच्चे बोल रहे हैं, तुशार, कनीका, स्नेहा, गौतम, पिंकी, सभी का जवाब आ रहा है, 10,000, 10,000, 10,000 very, very good, 10,000 सही answer, कैसे निकाला होगा, सर, total carrying cost is equal to, सर, total carrying cost is equal to, कैसे था सर, formula कहता है, EOQ upon me 2, यानि सर, EOQ है 500, divided by 2, into में carrying cost, तो carrying cost निकालने का formula C, C का मतलब per unit cost, तो C is equal to होगा, 200 का 20%, that is आपका 40, और यही 40 आप यहां रखोगे, तो that is आपका आ जाएगा, यहां पे, 10,000, आपने भी ऐसे ही निकाला होगा, ठीक है, सभी ने जवाब देदी, आपने भी ऐसे ही निकाला होगा, चलिए back to point, सर, back to point में कहां जा रहे हैं, हम फिर से starting पे आ गए, कि सर, economic order quantity कहता है हमारा, क्या 2AO upon me C, और ordering cost ही क्या कहा जाता है हमारा, अगर ordering cost और carrying cost दोनों equivalent हो जाए, तो वही हमारा economic order quantity होता है, चलिए इसको proof कर लेते हैं, इसको proof कर लेते हैं, चलिए सर, proof करने में आपने बोला, सर, जहां पे ordering cost, equal होता है, carrying cost, इसे देखें, noting बड़े आराम से करिएगा आप बाद में, ordering cost is equal to carrying cost होता है, इसी को EOQ बोला जाता है, तो proof करते हैं, ordering cost का formula अभी अभी देखां आपने, ordering cost का formula होता है, A divided by, divided by EOQ, into में ordering को O बोल देते हैं, इसको बराबर रख देते हैं, carrying cost का, यह था EOQ divided by 2 into में C, अब इस equation को solve करते हैं, ठीक हैं, इस equation को solve करें, तो क्या आएगा सर, यह आ जाएगा AO, यह आ जाएगा AO divided by EOQ, और is equal to, यह क्या जाएगा, EOQ, और into में C अलग ही रहने वाला है, और divided by क्या रहेगा, 2, multiply करते हैं, तो इसको इसको जब multiply करेंगे, तो क्या जाएगा, EOQ का square, multiply हो गया, और यह क्या जाएगा, 2, थोड़ा सा और detail जाएगा, और यह वाला क्या होगा, इसी से multiply हो जाएगा है न, multiply by C, और is equal to, अगर करें, तो क्या जाएगा, 2, multiply हो जाएगा, 2AO, ठीक है, अब इसको और solve किया जाएगा, तो C को इसके नीचे ले जाए जा सकता है, यानि EOQ का square और C को 2AO divided by C को ले जाए जा सकता है, जिसको मैथमेट, देखो, कभी भी examiner नहीं पूछेगा कि इस formula का कैसे बनाया गया, आप बता दो मुझे, कभी नहीं पूछा जाएगा, ये सिर्फ knowledge के लिए बता रहे हैं, कुछ बच्चों कि अगर मान लेते हैं, mathematics थोड़ी सी week है, अगर नहीं भी समझ में आता, तो कोई बुरी बात नहीं है उसके अंदर, बस मैं चीजों को बता रहा हूँ, explain करके ये formula बना कैसे, इसको solve किया जाए, तो इस square को जब हटाया जाएगा, तो आपको पता square हटाने के लिए under root होता है, ultimately हमें जो result मिल गया, वो क्या मिला साथ, 2AO और C, और ये वाला square हटा के इधर हम square लगा सकते, तो formula तो अमारा ये ही बन गया, 2AO upon me C, कई जगह पे A को किसी और abbreviation से दिखाया जाता है, O को किसी और abbreviation से दिखाया जाता है, और C को किसी और abbreviation से दिखाया जाता है, नाम वही होता है, वो कुछ और word लगा देते हैं, उसमें घवराने की कोई अवशक्ता नहीं है, चाता हूँ, क्या आपको ये formula बिल्कुल clear है, तो हम आगे बढ़ जाएं, ये formula clear है, तो हम आगे बढ़ जाएं, फटा-फट जवाब दीजिए, तो हम कुछ practical question कर लें, ये formula clear है, चलिए कुछ some practical questions पर जाते हैं, इस chapter का पीछे के chapter से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है, मैंने second chapter start किया, कुछ बच्चे नहीं है, first chapter नहीं किया, कोई लेना देना नहीं है, अभी से जो chapter हम लेके चलेंगे, परपस ही ये है कि जो exam oriented है, पहले उन chapter को cover करा दें, तक आपके tension खतम हो जाए, सर, उसका formula समझ नहीं आया, किसका formula समझ बने है, सर, 40 कैसे आएगा, सर, 40 कैसे आया, 40 कैसे आया, पता नहीं, आप पूछ के आ रहे हो, 40 कैसे आया, ओके, पीछे आले question का 40, अभी बच्चे ये पूछ रहे है, 40 कैसे आया, ये वाला पूछ रहे हो शायद, तो 40 आया ना, इसको solve करो ना, 2-0 से 2-0 कट गए और 20 को इससे, मैंने बोला ना कि carrying cost हमेशा किस पर होगा, per unit cost पे, per unit cost कितना है, 200, तो 200 का ही 20% निकालना है आपको, आपको बताया है नहीं जाएगा कि किस पर निकालना है, लेकिन आपको निकालना ही उसी पर होगा, ठीक है? क्लियर है, आगे बढ़ जाएं? 40 से आगे बढ़ जाते हैं? चलिए, एक सवाल आपके लिए है सामने, आप जितने भी सवाल होंगे, ये बीकॉम के अंदर पूछे गए सवाल करेंगे, maximum, चलिए, सवाल में कहता है, इसके बाद केरिंग कॉस्ट परसेंट, यानि केरिंग कॉस्ट, अब आप दिमाग लगाओ, 25 परसेंट किसका होगा, 25 परसेंट इसका होगा, कॉस्ट ऑफ वन प्रोक्यूमेंट, प्रोक्यूमेंट मतलब लाने का, यानि ओर्डरिंग कॉस्ट, कई बार आपको अलग-अलग शब्दों में बोलेंगे डेट, फाइंट इयोक्यू करिए, बड़ी सिंपल सी बात है, सर, यह क्या बात कर दिया, इन्होंने इयोक्यू तो यू निकाल देंगे, इयोक्यू, इयोक्यू निकलवाना है, तो इयोक्यू, फॉर्मूला लिख देते हैं पहले, टू ए ओ, डिवाइड़ बाई सी, रूट, तो टू क्या है, कुछ नहीं, यह तो रहता ही है, ए क्या है, एन्होल डिमांड, 32, तो मल्टिप्लाइब बाई 32, ओ क्या है, ओडरिंग कॉस्ट, तो ओडरिंग कॉस्ट, डिवाइड़ सो, डिवाइड़ बाई C, C कैरिंग कॉस्ट, यह निकालना पड़ेगा, सर, तो c is equal to 6 रुपय का 25% that is कितना आएगा 1.5 1.5 अब इन सभी को under root कर देते हैं कुछ बच्चों को हो सकता under root ना निकालना है calculator में तो बता देता हूं ध्यान देजिएगा 2 into में 32 साथ के साथ multiply कर देजिए 1500 तीनों को multiply कर दिया एकी बार में इन्टू इन्टू करके डिवाइड कर देंगे 1.5 ठीक है क्या है अच्छा 1500 मैंने ज़्यादा लिख दिया यह डेड़ सो है यह डेड़ सो है चलिए 2 into 32 into डेड़ सो यह आगया सर 96000 डिवाइड कर देंगे 1.5 यह आगया और इसी के बाद ना एक आपके कैल के अंडरूट का होगा मेरे में कहा है इधर है अंडरूट 800 आगया तो जवाब आगया सर 800 यूनिट पहला answer done और इस तरीकी के सवाल 5 नंबर 4 नंबर में कई बार पूछे जा चुके हैं दो हजार में पूछा गया था हाला कि सवाल पुराना है लेकिन आया है काफी बच्चों ने जवाब भी दे दिया था तुशार ने दे दिया maximum बच्चों का जवाब आ गया था एक और सवाल सारे कोश्चन करेंगे आज हम इस बेसिस पे आज का पॉइंट यह एजिंडा इस पर कोश्चन खूब सारे मैं बना के लाए हूँ आपके लिए कहता है फेक्टरी रिक्वाइड पंदरा सो यूनिट आइटम पर मन्त यानि एक आइटम है जिसकी पंदरा सो की रिक्वाइर्मेंट है इच कोस्टिंग हर किसी का रेट है 27 रुपिया दा कोस्ट आजरीं डेड़ सो रुपिया इन्वेंटरी केरिंग कोस्ट वर्क 20 परसंट आफ दा एवरेज इन्वेंटरी कई बार बच्चे सवाल चक्कर आजाता है सर एवरेज इन्वेंटरी का कह रहा है 20 परसंट लेकिन भहिया मतलब यही है कि जो कॉस्ट पर उनिट है उसी का 20 परसंट ठीक है फाइंड आउट दा इकनॉमिक ओडर क्वांटिटी और नंबर ओडर पर येर कितने बार हमें नंबर जाना पड़ेगा निकाला था ने कितनी बार दुकान में समान लेने जाना पड़ेगा सेम टाइप वा तो सर EOQ EOQ is equal to 2AO divided by C अब यहां पर देखते हैं 2 A क्या होगा ये मंथली है तो इसको 12 से मल्टिप्लाई करना होगा तो 500 इंटू में 12 ये A बन गया 1500 अच्छा 1500 इंटू 12 तो जो ये जो है ना ये यहां से यहां तक का हिस्सा है ये A है ये A बना ठीक है इंटू में ओर्डरिंग कॉस तो ओर्डरिंग कॉस सर डेड़ सो है मैं सवाल लिख नहीं आपके सामने गीवन आप देख सकते हैं डिवाइड़ बाइ सी केरिंग कॉस कहता है 20% of 27 तो 20% of 27 क्या मतलब हुआ सर इसका तो 27 रुपे का इंटू 20% यानि कितने होगे 5.5.4 निकाल लिजिए इसका अंडर रूट तो ऐसे सवाल तो कैल्कुलिटर पर हो जाते हैं कितना है एक बच्चे ने जवाब दे दिया और इधर भी काफी बच्चो का जवाब आ गया तन्वी का भी जवाब आ गया और आर्ती का भी जवाब आ गया तुशार का भी जवाब आ गया चलिए जवाब आपको समझ में आ रहा है very very good और दूसरा क्या पूछा, number of order बताईए तो economic order quantity होता है कि एक बार में कितना लाओगे आपको पता है कि आपको पूरे साल में लगेंगे कितने, 15 into 12 क्या रोगे तो कितने, 18,000 आपको पूरे साल में 18,000 किलो चाहिए, 15 into 12, 18,000 18,000 ही होगे न पूरे साल में आपको 18,000 किलो चाहिए और एक बार में कितना लाओगे, that is EOQ, एक बार में लाओगे आप 1000, तो कितने चक्कर लगेंगे, कितनी बार लगेंगे, number of order number of order, कितनी बार आप delivery को मंगवाओगे, तो जवाब है, number of order is equal to a divided by EOQ, अगर cost पुछ लेते हैं, तो into, वो कर देते हैं, क्या कर देते हैं, ordering cost, तो 18,000 divided by 1000, यानि सर 18, पहला सवाल का, दूसरे सवाल का भी answer आ गया, काफी बच्चों ने दे भी दिया था, 18, एक और सवाल किया जाए, हम फटा-फट सवाल कर रहे हैं, चलिए, कहता है, आर रेफिजरेटर मैनिफेक्चरर परचेज 1600 यूनिट आफ सर्टेन कॉंपोनेंट्स प्रॉम भी, हिस एन्यूल यूसेज इस 1600 यूनिट ठीक है, भाईया, तुम 1600 यूनिट एन्यूल है, यानि सवाल में बोल रहा है कि A है 1600, अब तो यहां बताई दिया 8 रूपए अब देखो दो चीज़ें पूछा, नमबर ऑफ ओडर बता दो और दो ऑडर के बीच में कितना गैप होगा, अब बड़ी सिंपल सी बात है, मजे की बात आगए, अभी करके देखते हैं पहले, तो E O Q इस इकल टू टू A O डिवाइड़ बाइड़ बाइड़ सी टू क्या है हमारा सर? दो तो दो ही है इंटू सोलह सो इंटू में सो डिवाइड़ बाइड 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 बताईए दो सो आए, मल्टिप्लाई करके डिवाइड करके क्या आगया? दो सो आगया, आप सब जो बता रहे हैं उसी को मैं लिखता जा रहा हूँ अब पूछ लिया number of order अभी फॉर्मूला लिखा था A divided by E O Q देट इस आप कहा आजाएगा सोलह सो divided by 200, यानि 8 यानि पूरे साल में आप 8 बार जाओगे, तो बोला गया अब मैं बोलता हूँ कि पूरे साल में आपको 12 बार जाना है जनवरी में गये तो फिर कब जाओगे? परवरी में, क्योंकि 12 बार जाओगे तो पूरे साल में आपको हर एक महिने जाना पड़ेगा, समझ रहे हो बात, बारा बार जाओगे तो हर एक को कितना जाना पड़ेगा, हर महिने जाना पड़ेगा, अगर मैं बोलू, पूरे साल में छे बार जाना है आपको, छे बार ओर्डर करना है, तो बोलो, सार, दो-दो महिन between the two order result time interval तो time interval time intervals कैसे निकाल रहो हो पता है आप आप रख रहे हो उपर 12 और divided by 12 पूरा साल है और divided by रख रहे हो number of order number of order अगर मैंने बोला 6 है 6 बार जाने है तो 12 डिवाइड 6 आपने बोला 2-2 महिने तो ऐसे यहां निकल जाएगा सर क्या 12 divided by 8 कितने आ रहे हैं गैप 1.5 यह month है सर यह month है अगर days में पूछ ले आपसे बताओ तो उपर 365 रखना है आपने उपर कितना रखना है 365 और 60 मरजी आपकी 1.5 1.5 very very good सभी बच्चों को समझ में आ रहा है और यहां तक आ भी गया जिसका doubt होगा मैं पीछे बैक करके definitely ले लूँआ चलिए अगले सवाल पर चलते हम अगले सवाल पर हम आपसे को आप आपसे को सवाले लाइब लुटते होगा सवाल कर दो कि अखला है तो प्राइब नग् Hahn गुट इवनिंग एवरीवन चलिये लास्ट क्लास हमने कहां तक कंप्लीट कर लिया था कि हमने चप्टर स्टार्ट भी कर लिया कि और कि अगर कि हमने एक कोशन कर लिया था लास्ट क्लास में तू भी कंटीनियू नेक्स्ट कोशन करने वाले इसके आगे हम डिस्काउंट वाला टॉपिक फिरते आएगा मैंने का सारे टॉपिक मैं करवाऊंगा खुद हलाकि होमवक में दिया था लेकिन कोई बात नहीं आज खतम कर लेते हैं यह भी डिस्काउंट वाला ही है चिंता ना करें चलिए सर पढ़ लेते हैं कोश्चन कहता है योर फेक्टरी बाइज एंड आपका यूसेज कॉंपोनेंट प्रोड़क्ट रुपीज टैन रुपीज पर यूनिट यानि सर पर यूनिट कॉस्ट मिल गया हमें 10 एन्यूल रिक्वाइर्मेंट 20,000 ए मिल गया 20,000 केरिंग कॉस्ट 10 पर रैनम सी मिल गया एक रुपिया कैसे आए इसका 10 परसेंट इसके बाद आगे कहता है और्डरिंग कॉस्ट 400 रुपे ओ मिल गया चार सौ रूपे हैं ओके बाद क्या कहता है दा पर्चेज मेनेजर आर्ग्यू डैट ओडर कॉस्ट हाइए तो एडवांटेजिस जो है है तो प्ले सिंगल ओडर बोलता है यह ओडर कॉस्ट बहुत ज्यादा है इसलिए आप बार बार ना मंगाएं आप एक सिंगल ओडर कर दो कि यह ओल्सों सेज यह भी बोलता है कि भाई या वी ओडर ट्विंटी थाउजन यूनिट एट टाइंग यानि सार हम एक बार में दो हजार बीस जार यूनिट बंगवाएंगे और कैन गेट 10 पॉर्सेंट डिसकाउंट फ्रॉम्द सप्लायर इवेल्यूएट दा प्रॉड प्रॉम्देशन तो भाई साव अभी यहां पर समस्या यह है कि एक मैनेजर है जिसने सारा खेल विगाड़ दिया अगर यह मैनेजर नहीं होता तो हम कॉस्टिंग के सिद्धान्त पे चलते कॉस्टिंग के रूल पे चलते कि भाईया जो मंगाना होता है हमें ओर वो मंगान कॉस्ट हमारा 400 और सी हमारा कितने रूपिया और इसको अगर हम सॉल्व कर लेते हैं तो क्या आता है चार हजार यूनिट आ गया रूल यह कहता है कि चार हजार यूनिट बंगाया जाए चलो रूल के इसाब से टोटल कॉस्ट भी निकाल लेते हैं से टोटल कॉस्ट कैसे निकलेगा लास्ट कॉस्ट में कर लाए चार हज्जाओ आपका तॉटल आपका कितने उनिट है सर आपका यूनिट है 20000 20000Man और दस रूपए का होगा यह हो गया प्लस प्लस चार हजार डिवाइट टू इंटू में एक तो ध्यान से देखें आप दो लाक और प्लस दो हजार और प्लस यानि सदो लाक तो भीया कहता है कि मैनेजर की बात भी एक बार देख लो करके बता दो क्या होगा मैनेजर की बात अगर हम मानते हैं तो हमारा टोटल कोस्ट क्या आएगा सर टोटल कोस्ट मैनेजर की बात मान लिया जाए बोलता चार हजार यूनिट ठीक है बाई 20,000 है बोलता है रेट तुमारा कम होगा तो जब भी डिसकाउंट होता है तो दो बातों पर फरक पड़ता है तो total cost पे जो हमारा product का cost उस पर फरक पड़ जाता है carrying cost पर फरक पड़ जाता है तो sir 2000 into में जो हमारा 3% का discount लग जाएगा जो पहले हमें 10 रुपे का मिला करता था अब new जो product मिलेगा हमें 3% का discount मिलके 9.7 कितने का 9.7 तो 9.7 प्लस ईयो की अगर देखा जाए ordering cost तो भाईया single order लगने वाला है आप वैसे भी देख सकते annual demand divided by आपका ईयो की single order 400 रुपे इस से जादा नहीं लगेगा carrying cost क्या होगा sir 20,000 divided by आपका 2 और into में carrying cost बदल जाएगा क्योंकि carrying cost depends on this price इसका कितने percent 10% that is आपका क्या जगा 0.97 जीरो पॉइंट नाइन सेवन चलिए जी कितने costing आती है कि बीस हजार इंटू 9.7 यह आगया एक लाक चरानवे हजार यह 400 एक हजार इंटू में पॉइंट नाइन सेवन नौ सो सत्तर आह दस हजार तत्तानवे सो टोटल कॉस्ट आ जाएगा एक लाक चरानवे हजार प्लस चार सो न की सारा आजर जाएगा ग। दो लाक खो … सो … बाई साब मैंनेज्ट जीत गए यह कि हमारे एकावंट् ऑकस्ट के रूल के अकॉंडिंग देखा जाये तो तो वहां पर total cost क्या रही थी हमारी 2,4,000, नई, manager हार गए, manager हार गए भाई साव, उसके हिसाब से देखा जाए, manager के हिसाब से, तो भाया 2,41,100 रूपे से हार गए वो, यानि manager कह रहे थे, argue कर रहे थे, भाया तुम नहां बार-बार जाते हो, फिर लाते हो, तो इससे ordering cost जादा है आपका खर्चा ज्यादा बैठेगा साल में फिर मैंने एक बार देखा भाई आपने रूल के इसाब से लगा के manager की बात को तो manager का ही खर्चा ज्यादा पड़ रहा था तो हम बोलेंगा रिजेक्ट है तेरा प्लान तो इसमें पूछा क्या था make your recommendation तो recommendation क्या manager argue is irrelevant and manager plan should would be rejected मतलब must be rejected उससे reject कर दिया जाए क्लियर है सर यह आपको पहली class देखने पड़ेगी चलिए चलिए सर एक यह सवाल भी ले लेता है कि इस ट्राइब का सवाल लांस्ट यह ओनर्स के पीपर में आया था कि क्या लिखाएं है कि सीए अरे आया था इस ट्राइब का सवाल कोई बात नहीं कहता है अब अब थोड़ा सा ना यह फॉर्मेट टाइपिंग में थोड़ा सा इदर उदर हो गया आपके किताब में मैं समझा देता हूं कहता है प्राइज अगर आप धाई सो यूनिट से कम का ओडर करोगे तो छे रुपिया का देंगे और धाई सो से आट सो के वीज का ओडर करोगे तो थोड़ा सस्ता देंगे और आठ सो से लेके बार दो हजार तक करोगे तो और सस्ता देंगे अगर दो हजार से लेके चार हजार तक करोगे तो और सस्ता देंगे और चार हजार से उपर करोगे तो और सस्ता देंगे यानि सस्ता ही सस्ता हर जगे कहता है annual demand annual demand material का 4000 है हमारा हर साल का 4000 हमारा annual demand है stock holding 20% of cost तो मतलब जो भी हमारा carrying cost होगा वो price का होगा the delivery cost order 6 रुपए का है तो पूछा गया कि able obtain quantity discount on order आप बताईए इसको सला दीजिए कि भाईया हम कौन सा level मतलब क्या करें हम धाई सो से तीन सो यह यानि सार इस सवाल के अंदर आपको different different level पूछ लिया उसने यानि कितने एक दो तीन चार पांच पांच discount है तो यानि पांच बार total cost निकालेंगे इसका और पांचों बार और एक अलग से EOQ का तो छे बार total cost निकालना है छे बार में से जो सबसे कम आ रहा होगा उस plan को हम क्या कर लेंगे accept कर लेंगे तो छे बार अलग अलग करने में time लगेगा तो इसको ना टेबलर फ़र्म में कर लेते हैं जो कि हमारे लिए थोड़ा सा easiest पड़ेगा और फटा फट से हो जाएगा सर्थ पुस्टन तो समझ में आगे इसलिए मैं थोड़ा इधर कर देता हूँ कितनी बार करना है इसको छे बार पहले तो पांच बार कर लेते हैं यह क्यू भी निकाल लेंगे कोई बात ने यू क्यू लास्ट में निकाल लेंगे ऐसी कौन से आफ़क है सबसे पहले देखिए हम यहाँ निकालेंगे टोटल कॉस्ट मतलब मटीरियल का इसके बाद यहाँ और्डरिंग कॉस्ट चलिए यहाँ और्डर का कॉस्ट ले लेंगे यहाँ क्यारिंग कॉस्ट ले लेंगे और यहाँ टोटल कर देंगे हम काम वही करने वाले हैं बस थोड़ा सा समझ ले गया हम पहले निकालेंगे material का cost cost किसका material का फिर निकालेंगे order का cost फिर निकालेंगे carrying का cost फिर निकालेंगे total total कैसे होगा अगर हए इसको ए मानते हो इसको बी मान रहे हो और सी मान रहे हो तो ए TOP ब्लस बी Ultra सी अब कहता है सटाईwo से कम जो अचली सीपम कुछ भी हो सकता है आपका दोसोन३ंचासनग वी हो सकता है तो मैं जोसे कम कितना मां मान लेता हूं 200 मैं मान लेता हूं आप डेट सो भी मान सकते हों मैं कितना मान रहा हूं 200 ऐसा नहीं है सर हमें कैसा पता चलेगा आप या 100 से मान के देख लेना अंसर सेन ही आएगा अब 200 युनिट लेने जा रहे हैं इसके बाद क्या कहता है 200 से 800 यानि इसाथ 200 से ऊपर जाओगे लेकिन 800 से कम इसके बीच का कोई बीजिट मान सकते हो ठीक है ना 300 400 500 लेकिन हम क्या मान लेते हैं 200 मान ले उसने 200 रखा है ना 200 मान लिया उसके बाद 800 से ऊपर 2000 से कम 800 मान लेते हैं बड़े सिंपल सी बात आप कुछ भी मान के देख लीजिएगा एक बार आंसर वही रहेगा उसके बाद 2000 4000 तो कितने और लास्ट वन सर यहां पे कॉस्ट जो आएगी न साब धानी से एकदम देखना है यहां पे कॉस्ट आएगी कितने हमारे सर छे रुपे का पड़ेगा कितने यूनिट है 4000 तो यहां पे कॉस्ट आएगी 4000 गुना में छे डेट इस और यहां पे जो आएगी ना चार हजार रेट यहां पर अलगी यह सार पाइप पॉइंट ना आप बताएंगे यह सब और यहां पर आएगा 4000 इस पाइप पॉइंट यहां पे 4000 इस पाइप यहां पे 4000 इस पैप यहां पे 4000 इस सेंट बताइएंगे तई आँ अ एई यहां पाइस के वाई आजाजर बदा आएगे आप सर अगर आपके 4000 गॉंटिटी है एक बार में 200 लोगे और एक बार का 6 रुपया खर्च हैं तो बता दो 4000 quantity है एक बार में 200 लाओगे और एक बार का 6 रुपए तो बता दो 4000 quantity है एक बार में 800 लाओगे 6 रुपए तो बता दो 4000 quantity है एक बार में 2000 तो 6 रुपए फिर बता दो 4000 quantity है फिर लाओगे आप पूरे 4000 और एक बार का 6 रुपए तो यह तो मैं बता देता हूँ और ये और ये और ये और ये 90 और ये 120 चलो केरिंग कॉस कहा है सर एक बार का 200 डिवाइड बाई 2 इन 2 में केरिंग कॉस किस पर निकलेगा सर इस रेट पे यहां पर रेट कहा है सर 6 रुपया नहीं 6 है और 106 के उपर कितने percent केरिंग कॉस के रहा है त्विंटी यानि 1.2 इहां पर कितने युनिट है 200 डिवाइड बाई बाई 2 और यहां पर इस पर निकलेगा किस पर निकलेगा करिंग कॉस पांच नब्वे पे तूसरे के टिंगरी का कारिंग कॉस के आओगा पाइड नैंक का कि सब्सक्राइब और आब निकले का हमारा थर्ड वाले पॉइंट का पाइब पॉइंट लाइन के फान इन वान सेक्स्ट वन प्वान इसके बाद क्या है तो हजार देवाइद वान ऐसे टू इंटू में 1.14 फिर आएगा 4000 डिवाइड़ बाइट टू इंटू में 1.12 अब सब का निकाल देते हैं चलिए बताइए अरे क्या दिखते हैं कि यह तो लिखना ना लिखना बराबर ही है अब सर बढ़ता जाएगा यह चारसो चॉसर क्योंकि समानी खट्टा ला रहे हैं चार्सो जार्सो जार्सो और अब टोटल कॉस्त निकाल पाओगे बताओ टोटल कॉस्त निकाल पाओगे निकाल लेंगे सभी बच्चे जवाब भी दे रहें फटा फटाफट 96 120 वेरी वेरी गुड सभी बच्चे जवाब दे रहे हैं कुछ एप्लिकेशन की थोड़ी दिर पहले दिक्कत आई थी लगता है सभी बच्चे जोईन है नहीं है पता नहीं चलिए चलने देते हैं साथ कोई बात नहीं बताओ टोटल कॉस्ट A प्लस B प्लस C 24,200 अगला बताओ 23,800 मेरे को इस से बढ़िया तो यही लग रहा है अगला बताओ 23,000 24,94 बताओ बताओ 23,000 694 अरे तो वही तो बोल रहा हूँ है 694 इसके बाद 30,000 30,000 23,952 देखो अभी यहां पे कम होता गया कम होता गया अभी इसका बढ़ने लग गया इसका बिकार है सब कितने है 24,646 तो आप अंदाजा लगाओ मैं आपसे पूछूँगा मैं नहीं बता रहा कौन सा बढ़िया लेवल है बढ़िया लेवल सर बढ़िया लेवल जहां पे सबसे कम कॉस्टिंग आई यह तो इनके हिसाब से है अब एक EOQ के हिसाब से भी निकाल लेते है 800 बता दिया बच्चों ने अब एक किसके हिसाब से निकाल लेते है EOQ तो चलिए सर यो क्यों के निकाल लेते है यो क्यों क्या कहते है से टू ए ओ डिवाइड ब्युद बाई मेडि इयति सब लों गते हैं किपके सिह का अन्डरोट ऑंड़्टो में अन्वल डेमांड चारहजारों कहते है हमारा छे रुपया और केरिंग कॉस्ट में यहां पंगा सर केरिंग कॉस्ट क्या लोगे अब छे ले कितना ले पांच ले कुछ नहीं पता चल रहा क्योंकि अगर हमें एक यूनिट पता चल जा तो लिखते या तो कुछ पता ही नी चल रहा कि caring cost किस पर ले तो अब आपके इच्छा है कि आप इस price पर भी ले सकते हो आप उसके बाद वाले price पर भी ले सकते हो तो हम ऐसा कर सकते हैं देखो carrying cost है ना 4000 पर चार हजार टन है और ट्विंटी पर्सेंट कॉस्ट पर एनम तो भाईया यह सारे कॉस्ट है अब आप यहां पे थोड़ा सा अगर हमें बता देता के इतने यूनिट आ रहा है तो उस पे अब आपकी इच्छा है मैं चाहूं तो इस पे ले लू अजंशन लूगा के भाईया ह हम मान के चल रहे थे कि हम 200 यूनिट लाएंगे और इसके उपर नॉर्मली हमारा 4000 यूनिट आटरिंग है तो हम इसके उपर भी मान सकते हैं पिछली बार मैंने सवाल कराया था एक बार तो मैंने इस पे मान लिया था इस बार मैं इस पे मान लेता हूं ठीक है 5.6 पे एक यह आ गया बहुत ज्यादा आ गया मेरा तो इंटू में चार हजार इंटू में शिक्स डिवाइड़े वाइड़ वाइन पॉइंट वाइन टू इसका अंडरूट करना तो भूली गया अरे मेरे अंडरूट कहा है कितना गया 207 207 पॉइंट को भूल जाएं कि रपया करके यह था एक सवाल जो कि एक्जामिनर का फेवरेट कोश्चन बनता है दस नंबर के एप्रॉक्स में यानि इसके अंदर एक्जामिनर ने आपसे बहुत सारे वेरियस डिसकाउंट पॉइंट पूइंट पूछ लिए इसमें पहले हम वैसे भी ले सकते हैं एक बार सर दुबारा यह कोशन चार बता दो दुबारा देखो अपना एका आपको होमवर्क दिया जा रहा है और यह होमवर्क आपको खुद एक्सपेरिमेंट करना है आपको यह कहता है धाई सो से लेज देन तो एक आप लेना सौ और उसके बार कहत आपको कौन से कैटेगरी का बनता है वो बताना होगा यानि सर यहां पर डिफरेंट डिफरेंट पॉर्संटेज है एक बार दुबारा से आप वीडियो देखोगे तो बहुत क्लियरिटी हो जाएगी बाकी मैं कहूंगा इसके अंदर मैं दुबारा एक बार बता देता हूं कोई बात नहीं एक कोश्चन था हमारे पास जिसके अंदर एकजामरन ने क्या कहा कि बोला कि आप ब्रैकिट दे दिया उन्होंने रेट लिस्ट दे दिया कि इतने कॉंटिटी एक बार में खरीद तो रेट आपको पड़ेगा 5.90, 800 से 2000 तक खरीद होगे तो क्या पड़ेगा 5.80, 2000 से उपर 7, 4000 से उपर 5.6, ऐसे पढ़ने वाला आपको, सर अगर ऐसे पड़ेगा तो फिर costing, इसने बोला कि आप बताईए कौन सा obtained quantity करोगे, कौन सा discount बहतर है, तो सबसे बहतर वही discount जहां सब से तस्ता है, तो यहां पर देखो 207 आ रहा है EOQ, तो 207 का मतलब देखा जाए तो कुछ ना कुछ ही, धाई सो, लेस दें धाई सो, पहले वाला ही quantity आके निकल के आया है, तो उसके उपर जाने तो EOQ पर नहीं, हमने इसके उपर निकाला, तो यहां पर best rate क्या निकल के यानि between 800 to 2000, बिट्वीन हम अगर product को buy करते हैं, तो हमारे लिए beneficial है, because इस level पे, that point पे हमारा lowest cost determined किया गया है, point find किया गया है, आपको ऐसे लिखना है, ordering cost is equal to carrying cost होता है, बच्चे कहना है सर, यह तो वही होगा न, अरे भाई, ordering cost is equal to carrying cost, यह एक unit का नहीं, आपका total unit का देखना है आपको, किसका total unit का, आप गलत ले गए इसको, ordering cost is equal to carrying cost, ऐसे तो आप पिछले वाली सवाल में भी कह दोगे सर, कहां गया, आप बोल दोगे सर, यहां पे आप carrying cost देखो, यहां पे carrying cost क्या है, और यहां पे ordering cost क्या है, फरक है न, तो वो total पे, इस level पे देखो, इसको जब solve करते हैं इस category को, तब हमारा समान आता है, unit को multiply करने के बाद, जो कि यहां आया है, यहां पे नहीं बात कर रहे हैं, बच्चे थोड़ा सा गलत ले खतम EUQ, अब अगला क्या है हमारा, inventory, level of inventory पढ़ने वाले हैं, अगला हम पढ़ेंगे, level of inventory तो हाँ जी आगे बढ़ा जाए, बिल्कुल सर आगे बढ़ा जाए, level of inventory, सर होता क्या है, सर level का मतलब क्या है, एक हद, हद की बात करते हैं, अब यहाँ पे अगर level और हद की बात करें, तो यहाँ पे हमें सिखाया जाता है, इस वाले topic में, कि आपको कब नया order कर देना चाहिए, कब आपको समान मंगवा लेना चाहिए, कब आपको समान नहीं मंगवाना चाहिए, यानि मतलब की simple सी बात है, आपको जब दुकानदा करते हो, तो एक चीज आपको clear होता है, कि आपका daily का sale क्या है, मैं exact number नहीं clear, लेकिन फिर भी tentative पता होता है, कि दिन बर की कितने विक्री होती है, और ये भी पता होता है कि कौन से unit कितना विक्रीगा, जैसे for example, एक चाई की दुकान की बात करते हैं, तो चाई की दुकान व हमेशा एक ही quantity, अगर 30 दिन महिने में जा रहा है नहीं दुकान खोल लें, और उसकी 5 किलो दूद की, यानि 5 लिटर दूद की खपत है, तो daily mother daily से वो 5 किलो ही लाएगा, चाहे जहां से भी दूद ला रहो 5 किलो लाएगा, जिस दिन बच गया, उस दिन अगले दिन थोड़ of inventory समझ में आता है, तो हमें नहीं आएगा क्या, simple से बात है, तो sir, level of inventory का मतलब, एक होता है reorder, एक होता है reorder, sir, reorder का मतलब क्या होता है, अब sir, reorder की बात करें, तो reorder का मतलब क्या होता है, reorder मतलब जैसे, चाही की दुकान है, अब चाही की दुकान जो है न, मैं 5 किलो वैसे सांब को पांच वजे तक चलता हूँ और च्थम बगान करके आर शे तक दूंस बंद हो पटाफट इंतिजाम करना चालू कर दूगा इधर उधर देखने लग जाओंगा कोई मिले और मुझे एक किलो और दूद लेके आ जाए ताकि छे वजे तक हम बैठ पाए बड़ी सी बात यह प्रैक्टिकल एक्जामपल है तो वह चार बजे किसी को ढूंडेगा या अपने घर पर किसी को फोन करेगा या किसी को बोलेगा भाई यह काम कर मदर डेरी खुल गया तो एक किलो दूद लिया वह एडवांस में मंगवा लेगा देट इस उसका है री ओडर लेवल एक बार तो लेके आया था पांच किलो सुबह सुबह दूद और उसके बाद यह री ओड मिनीमम लेवल मिनीमम लेवल क्या होता है कि मान लोग कभी कभी ना दुकान दार को दिन में दुकान बंद करके जाना पड़ जाता है तो अगर वह दुकान दार है तो दुकान पर जाएगा जरूर ऐसा थोड़ी खालिया चला जाएगा थोड़ा तो ले लेते हैं अंदाज यानि इतनी quantity तो बिखी जाएगी वो लेवल है minimum level यानि अगर मैं दूसरे terms में बात करूँ तो minimum level का मतलब है आपके दुकान में अगर इससे level कम गया ना समान का इससे quantity कम गया तो आपके customer वापस जाएंगे इससे कम तो रखना ही नहीं है यानि इतना हमेशा stock में रखना है और यह वाले जो formula format कहां कहां काम आता है होटेल में काम आता है दुकानदार के यूज मिलाते हैं हर जगए काम आता है जैसे माल लो simple सी बात है मैंने तो चाही की दुकान का एक्जामपल लिया अगर कुसी परचून की दुकान का लेके बाद चलो तो अगर वो पेपसी बगर बेच रहा है तो उसे पता है कि दिन बर के 20 पेपसी बिखते हैं और उसके दुकान में दो पेपसी है तो उसे लगत देख होता है सर maximum level इससे ज़्यादा अगर आपने मंगवा लिया ना दुकान में समान तो वेस्टेज ही जाएगा इससे ज़्यादा मंगवा लिया तो क्या जाएगा वेस्टेज यानि सर ये आपको दुकानदारी के अंदर कितना समान होना चाहिए स्टॉक में ये सिखाता है ये चीज़ से बड़ी सीथी सी बात है एक री ओडर लेवल के भईया समान मंगवा लो यानि minimum level जैसे जाएगा ये active हो जाएगा के भईया जल्दी जल्दी समान मंगवा लो इसके बाद maximum level इसके बाद तो भईया कई बार दुकानदार पर आता है बोलता है पिछला माल त इतना तो रखी हो तु समान ठीक है ना इतनी तो खपत होती है किसी को पर छोड़ के जा रहा हूं तो उसे बोलेंगे average level एक होता है डेंजर लेवल कस्टमर वापस भाग के जा रहे हैं तो वह हो गया डेंजर लेवल तो हमें ये different different level पढ़ने है इसके अंदर तो level of inventory का thought point ब ने एक बहुत ही आसान और बहुत ही simple topic और मुझे लगता है कि EOQ में से सवाल आई चाहे ना है इसमें से सवाल पक्का आता है चलिए सर देखते हैं जैसा कि आप देखोगे यहाँ पर बात करें तो inventory control करने का जो है कितने level है अगर उसकी बात करें तो यही सारी बाते मैंने बता दिया अरे यह लिखा हूँ मज़ा नहीं आता मैं लिखी देता हूँ है ना लिखे हूँ मज़ा नहीं आता चलिए सर level of inventory level of inventory सर कितने level है वैसे हाला कि मैं formula और मुला लिखके रखा था फिर मेर को क्या करूँ उसमें ज्यादा बढ़िया नहीं लगता लिखा हूँ है ठीक है सर लेकिन छोड़ो उटाओ इसके अंदर level of inventory में होगा एक होगा री ओडर लेवल सर री ओडर लेवल कैसे निकालोगे आप बहुत आसाने री ओडर लेवल कैसे निकालेंगे maximum use into में maximum time इससे निकलता है हमारा सर री ओडर लेवल उसके बाद आता है एक सर minimum लेवल या maximum लेवल सर maximum लेवल का क्या फॉर्मूला र ओ ल ये नई चीज आ गई र ओ ल तो यही वाला आ गया प्लस आर ओ क्यू सर आर ओ क्यू को हम ई ओ क्यू को भी बोलते हैं ठीक है माइनस मिनिमम यूज इंटू में मिनिमम टाइंग मिनिमम टाइंग समझ रहे हो बात को इसके बात सर मिनिमम लेबल मिनिमम मिनिमम यहां पर आएगा आर ओ एल मिनिमम आर ओ एल माइनस एवरेज यूज इंटू में एवरेज टाइम हाला कि पहले भी कुछ बच्चों ने किया हो गई लेकिन मैंने तभी कहा था कि दुबारा मैं कराऊंगा अच्छे से पहले बहुत बच्चे थोड़ी से छुट्टी उट्टी पड़ी थी बीच में तो इसलिए थोड़ा सा विगड़ गया था अब आएगा एवरेज सर एवरेज का मतलब आपको पता ही है डिवाइड बै टू एवरेज एवरेज लेवल सर एवरेज लेवल जो आएगा वो आएगा आपका मिनिमम लेवल प्लस मैक्सिमम लेवल यानि सर इसका आंसर और इसका आंसर दोनों को जोड लीजिए और डिवाइट टू कर लीजिए इसका एक और फॉर्मूला है और इसके दोनों फॉर्मूले से आंसर अलग आता है क्या फॉर्मूला है सर मिनिमम लेवल प्लस वन बाई EOQ इन दोनों से अलग-अलग answers आएंगे लेकिन दोनों ठीक माना जाता है ठीक है ना ROL क्या है हमारा Reorder Level ROQ क्या है हमारा EOQ जो कि हम सीखते हैं Economic Order मतलब इतना हमें समान हर बार लाना चाहिए और Order कर देना चाहिए तो दोनों जुड़ गए हमारे इतना समान लाना चाहिए इतना Reorder Maximum Level का मतलब क्या होता है इससे ज़्यादा मंगाएंगे इससे ज़्यादा नहीं मंगाएंगे तो एक बार में हमें इतना लाना चाहिए इतना हमें लाना चाहिए तो यानि EOQ और इससे ज़्यादा नहीं मंगाएंगे मतलब order कर दो Maximum order कर दो तो ROL हो गया इन दोनों को जोड़ दिया इनोंने उसके बाद minimum use minimum time कम से कम कितने दिन में use होंगे दिन में और कितने time लगेंगे इसको minus कर दिए तो वो level पूछा जाता है लेकिन honors में पूछ लिया गया था तो हम अभी इसके formula देख लेंगे तो यह level of inventory इसको कैसे apply करेंगे वो भी देखने वाले है तो बड़ी CDC बात है सर मैं वही बता रहा था सर हमारे ये हैं कुछ point जो कि पहले pre ये रहा ये रहा ये रहा ये रहा ये रहा मुझे बताने की जुरत नहीं है कहता है के pre order level का reorder level का मतलब क्या है when to order जब आप order करेंगे reorder quantity how much order कितने quantity order करेंगे maximum up to how much stock कितना stock आप रखेंगे maximum at least how much keep कम से कम इतना तो रखो average stock normally इतना रखो भाई ये तो रहेगा ही रहेगा danger keep for emergency requirement भाई जाओ जल्दी से जल्दी कहीं से माल लेके आओ customer दुकान पर खड़ा है समझ मैं ये कौन सा हो गया हमारा danger level मतलब customer वापस ही चला जाएगा आप तो तो इसके कुछ meaning है और theory में भी आ सकता है भई आ कि आ सकता है तो theory वाले तो last में देखेंगे कुछ formula यहाँ पे वहाँ लिखे थे यहाँ पे थोड़ा सा printed form में दे दिया थोड़ा colorful में दे दिया आपको तो अच्छा लगेगा देखने में बस और इसमें कुछ और भी extra formula add-on कर दिये गए है sir sir क्या बात कर रहे हैं बिलकुल देखिए reorder stock level Rol that is maximum level और maximum usage एक तो यह हो गया एक और formula और में Rol minimum stock level average rate consumption average reorder periods तो एक यह भी हमारा है level of inventory का पार्ट तो इसको याद रखना यह मैं लिख दूँ आपर लिख दे के हमाँ पर क्या है हमारा minimum stock level average consumption average reorder यानि average use into my average time क्या था हमारा minimum level अहां गया यह रहा एक और formula लिख दिया जाए है बिल्कुल सर एक और लिख दो क्या है सर minimum level प्लस प्लस था ना यस एवरेज यूज इंटु में average time यानि यह formula भी इस्तमाल हो सकता हाला कि देखा जाए ना तो आप इसको देखो यहीं से बनाया एक आप minimum level को इधर लग दो आप इसको उठा के इधर उधर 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 करो तो बात वहीं आते हैं कि तो यह बता दिया वैसे और वैसे है नहीं है formula आप अगर दिमाग लगाते तो खुद भी बना लेते हैं sir eoq को define कर दिया sir eoq ऐसे निकलता है तो इसमें मुझे कोई बतानी कि मेरी हवशकता ही नहीं है चलिए sir minimum stock और maximum stock already बता चुके हैं आपको तो कोई दिक्कत नहीं आपको जैसे समझ में आता है वैसे कर सकते हैं वही सेम लिखा है अब देखना maximum में क्या लिखा है सरी reorder quantity level average consumption वही लिखा हुए कोई बात में अगला आगया हमारा यहां पर दो formula लिखे हुए although और यही चलने वाले हैं और एक पात और मज़े के सुनना जो हमारा यह chapter चल रहा है ना इस chapter के उपर ना हमारे accounting standard भी apply होते हैं AS2 के according भी चलता है और हमारे slayvers के अंदर कुछ costing के भी standards आये हैं जो की cost sheet पे apply हुआ है तो cost sheet नए आ गया है बच्चे परिशान रेसर नए वाला cost sheet करा एक point जो उपर आता था ना हमारा admin expense उससे थोड़ा नीचे shift कर दिया गया और कुछ changes नहीं है किसी दिन में format दिखा दू turnover rate यह कई बार पूछा जाता है एक सर और यह inventory turnover rate आपको बच्च्पन की याद दिलाएगा यानि class बारवी की कि जब आप निकालते थे ITR कि inventory turnover ratio क्या होता था C O G S मैं थोड़ा simple format में divided by average stock बस और इसका उत्तर हमेशा निकलता था time ठीक है न है तो cost of material consume during the period जिसको बोलते हैं C O G S average stock held during the year तो C O G S का formula क्या होता है sir C O G S is equal to opening stock plus purchase minus closing stock या सर ये भी कह सकते हो C O G S is equal to sales minus में GP और सर average stock क्या होता है sir average stock होता है opening stock plus में closing stock divided by two that's it बहुत rare point है के देखने को मिले आ जाता है कई बार चलिए sir इसी पर एक सवाल अगर इसी पर एक सवाल कर लिया जाए तो फिर हमारा काम थोड़ा असान हो जाएगा जो हमने देखा है उस पर सवाल देख लेते हैं चलिए sir करें स्टाट एक सवाल मैं भी यही बोल रहा हूं और किसी का लेवल पर नहीं है लेकिन टोटल वाले केस में तो दो सो यूनिट पे ओसी इसी है कि अग्याइब कि अग्याइब तो टोटल वाले कोस्ट में दो सो यूनिट पे ओसी इसी है आप दो सो साथ पर निकालना वह एफ रॉक्स आएगा कोई दिक्कत नहीं है बच्चे कह रहे हैं के सर वहां पे ना दो सो यूनिट पे आ रहा है तो डेफिनिटली उस पे कोई दिक्कत नहीं है कोई परिशानिया आप एक पर बैसे निकाल लेना ऐसी बात नहीं है मैंने कोई ऐसा हार्ड एंड फास नहीं करा कर यहीं होगा इससे पुरानी वीडियो जो बच्चे देखेंगे ना तो आप बोल रहे हो ना छे पर ही निकाला था मैंने लेकिन किताब में देखोगे तो उस पे निकाल रहा है किस पर तो वह चीज़े मैं समझाना चाहरा हूं बस चलिए कोई बात कोई बात नहीं हो जाता है कभी पढ़े सर कहता है टू गमपनी है और सॉरी टू कॉंपोनेंट्स ए और बी समझिएगा बात ए और बी का मतलब एक समान को तयार करने में कुछ एक समान लगेगा कुछ बी का तब जाके एक समान तयार होगा कहने का मतलब यह है आगे देखते हैं इसे यह यह वैंत देख देख देखेगा नॉर्मड यूनिट पर वीक है सर पाचास यूनिट का मतलब یंवल कितना होगा सर पचास यूनिट इंटू में साल में बावन हपते तो एक बार एन्वल निकाल लेते हैं 2600 यूनिट कंजम्शन होगा कहता है सर मिनीमम यूसेज 25 है पर वीक मैक्समम यूसेज 75 है पताएगा कोई बच्चा Summers क्यूसे एक से इसके बाद tutorial टायं कि been रियॉडर क्वांटिटी यो क्यों हो गया रियॉडर टाइम दे रखा है रियॉडर पेरियेट हाँ हाँ वो मैं देख रहा हूँ टाइम कोई बात नहीं चलिए सर पूछा क्या है सवाल में रियॉडर लेवल निकालो ओके आरोल रोल बोलता है सर मैक्सी इंटू मैक्सी मैक्सिमम इंटू मैक्सिमम तो सर मैक्सिमम देखा जाए तो क्या है सर मैक्सिमम देखा जाए तो है सेवेंटी फाइव और समय कितने इसमें बताया है किसका निकालना है ए बी सीडी कर दिया है दोनों का निकालेंगे कोई बात नहीं पिछेत्तर इंटू में सेक्स बाइसाब यह एक है एक चारसो पचांस सर आजाओ अब बी के लिए कितने इंटू यह बी के लिए चलो जी मिनिमम लेबल आ एर ओएल है यह आरो क्यू आ है। एवरेज इंटू आ अभी याद देखना देखो यहाद रख दोखना आ नॉर्मल को भी आवरेज क्या देधा है कि यहीयल होता है नॉर्मल इवरेज ए ठीक है न तो सर ROL किसका पहले हम A के लिए minimum level निकाल लेता है 450 minus 50 into में 5 है कहां है हमारा average अच्छा 4 plus 6 दस 5 कुछ बच्चों के दिमाग से उपर चला गया यह तो सर average time जो निकालेंगे न average time आप A के उपर focus करिए reorder time के उपर A के उपर तो 4 है और plus 6 है divide 2 that is 5 यह ऐसे निकला है तो 200 minus करो सर अब B का निकाल लो B का क्या है सर 300 minus यह तो 50 ही रहेगा इंटू यह कैसे निकालेंगे सर 2 plus में 4 divided by 2 यानि 3 तो डेड़ सो डेड़ सो डेड़ सो सर 2 के जवाब दे दियें अब maximum पे आ जाते हैं अगले पेज का इस्तेमाल करना पड़ेगा maximum का formula is equal to ROL plus में E O Q minus में minimum use इंटू में minimum time समझे बात सर ROL यह निकाल रहा हूँ मैं A के लिए color change कर देते हैं A के लिए ROL 450 E O Q कितने 300 minimum 25 minimum 4 तो सर 750 माइनस में 100 650 अब निकालते हैं B का B का सर B में क्या है ये question पता है क्या practice question है बस और कुछ नहीं है ROL क्या था 300 और 500 तू 800 माइनस अब एवरेज लेवल अब एवरेज लेवल भी दो निकलेंगे चार निकल जाएंगे और वाला भी तो करेंगे अब सर A का एवरेज लेवल निकालते है पहले A का क्या होता है minimum लेवल प्लस maximum लेवल divided by 2 minimum क्या आया A का maximum 650 और minimum A का minimum भाईया 200 और divided by 2 आट सो पचास डिवाईड बैट तू चार सो और EOQ सरी मिनीमम लेवल minimum लेवल कितने हैं प्लस EOQ 300 इंटो वन बाई 2 300 सर कौन सा आंसर सही पहले वाला दूसरे वाला सर दोनो और दोनों के आंसर अलग है यहां पर दोनों के आंसर अलग आते हैं और दोनों ही valid होता है किताब में भी given होता है टीचर भी यही बताएंगे आपको हाँ दोनों करके दिखातो ने सर इसके बाद आपका बी वाला जो है न पार्ट बी वाला पार्ट भी कर लेते हैं आपको क्या होमवक दें सर बी वाला पार्ट भी कर लेते हैं क्या होमवक दें आपको बी की बात सेम फॉर्मूला है तो मिनिमुम कितना है सर बी वाले के लिए 700 सो पचास प्लस डेड़ सो डिवाइड वाइड वाइड टू डेथ आपका आठ एक नौ चार सो पचास इसका और वाले क्या लगेगा आपका क्या था मिनीमुम हमारा मिनीमुम लेवल एक सो पचास अरे ये गलत कैसे बता दिया आपने दी का तो एक सो पचास आपने क्या लिखवा दिया सही लिखवा है प्लस वन बाइट टू यो क्या है पान सो सर धाई सो चार सो सर कौन सा ठीक दोनों ठीक किसी को डाउट सभी बच्चों ने जवाब बता दिया आपके क्या ही कोशन है सर ये आप देख सकते हैं आपके भूक का ही कोशन है एक कोशन मैंने कहा था मैं नेक्स लास में कराऊँगा देट इस कोशन ये था तो हम पटापट चलिए आपके साथ मिलके इस सवाल को खतम करते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं ज्यादा हम टाइम बातों में ना लगा के इस पर आ जाते हैं कोशन में क्या कहता है देख लेजिए हाला कि पहले ही करवा देता मैं लेकिन मुझे लगा दूसरा कोशन है एक कोशन इसमें चलिए एक कोशन करते हैं जा कहता है कोशन में है वामेनी चेप्टर डन तिल नाओ देखिए एक तरीके से फर्स चप्टर ही है यह एक दो चेप्टर हो गया है प्रीवियस रिकॉर्डड़ अब को मिल चुकी होगी प्रीवियस इंदसेंस अभी लेटिस और जितने बच्चे नए जोइन हो रहे है उनको आज वाली क्लास समझ में नहीं आएगी उनको स्टार्टिंग से पहले मटीरियल देखना पड़ेगा यह कॉस्षिट देखना पड़ेगा तो समझ में आएगा ठीक है ना और अभी जो बच्चे कंटीनिव थे इसमें जब से बैच यह वाला स्टार्ट किया था हमने यह चेप्टर वहां से सभी को समझ में आता होगा तो फर्स्ट आफ पहले एक सवाल कि सवाल में क्या कहता है आपको यहां पर 125 बॉक्स गिवन हैं तो कहते हैं अगर हम सप्लाई की बात करें तो साल में चार बार 3 मन्थ होते हैं तो चार हिंटू में 125 तो यानि साल का ऐनवल डिमांड एग rocket हजाद है कैतर का सब्सक्राइब को हे वह 125 है और्डरिंग कॉस्ट यानि ओ वह हमारा 250 क्यारिंग कॉस्ट कहता है 20 तो इसका 20 परसेंट होगा तो 125 इंटो में 20% देट इस आपका 50 पचास होगा पच्चिस होगा पच्चिस देट इस पच्चिस हो जाएगा अगर आप एक बार में 125 ही लेके आओ तो टोटल कॉस्ट क्या होगा अगर हम एकनॉमिक ओडर क्वांटिटी के साथ काम चलाए तो क्या होगा तो पहले एक्जिस्टिंग में आ जाते हैं एक्जिस्टिंग पॉलेसी के हिसाब से टोटल कॉस्ट तो सब्सक्राइब एक्जिस्टिंग के हिसाब से हमारा यह क्यों है चार क्योंकि चार बार चक्कर लगेंगे ना 125 हमारा एक तरीके से तो हजार यूनिट इंटू में एक यूनिट कितने का है एक सो पच्चिस का यह तो हो गया कोस्ट प्लस आपका क्या होता है प्लस होता है आपका ओर्डरिंग कोस्ट यानि एन्वल डिमांड एक हजार डिवाइट एक सो पच्चिस इंटू में ढ़ाई सो प्लस कैरिंग कोस्ट एक सो पच्चि सब्सक्राइब करते हैं इसको यह आ गया एक लाग कि बास अटे रहने दो 128 562 ठीक है अगला पॉइंट अगला पॉइंट इयो क्यों के हिसाब से ना तो इयो क्यों क्या होगा सार टू ए ओ डिवाइड़ बाई सी तू इंटू में ए क्या है एक हजार ओ कितना है हमारा दोसो पचास सी कितना है हमारा पच्चेस का अंडर रूट निकालेंगे तो कितना आ गया सौ कितना आ गया यह एक हजार इंटू तू धाइसो यह ना ओटरिंग कॉस्ट यह कॉस्ट एकमनेट एक हजार इंटू झी इंटू तूफ़ीध dep票 जबएद वाँ, खिर न गर देवाँ, और दीज फूर्टीफूर्व फेता हुट फूर्टा ग्टाओ बॉस्टाओ विए कर दो फूर्टा ग्या कांसा नहाँ अजिम रोग्या पंसॉर्टाओ... अच्छा अच्छा गरबढ़ गरदी यहां से भी गड़बढ़ हो गया एक सो अस्ते इंटू पाँच पांस होगा अब शुरू से गड़बढ़ हो गई अब चलिए फटाफट करेक्ट कर लेते हैं ज्यादा करेक्शन नहीं है यह बासट यह बासट पांस है ना कि अच्छाश्ट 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 अब सौ के इसाब से ले लो नहीं मैंने चेंज कर दिया वो अब सौ के इसाब से कॉस्ट ले लो तो सर हजार फिर हजार करो पांसो इंटू में तो एकसो पच्छेसी रहेगा प्लस सर ये भी गड़बर हो गया ना फिरता हूं एक हजार आएगा ये क्यों वो तो ठीक है उस पर फरक नहीं पड़ेगा सर यहां पर ओर्डरिंग कॉस्ट क्या होगा ओर्डरिंग कॉस्ट एनवल डेमांड पांसो डिवाइड़ बाइड़ इंटू में दो सो पच्छास प्लस कैरिंग कॉस्ट क्या होने वाला है 11,A,100 divided by 2 into 25. तो सर, यह कितना आजाएंगा, बास्यट पान सो, यह कितना आजाएंगे, 12-50, pls यह भी 12-50, तो आगे हमारा, plus 12-50, और plus 12-55,000, तो सर, यह वाला accepted होगा, यहाँ पे कम cost आ रहा है, यहाँ पे देखे, जप्ता gonna cost रहा है, क्लियर एक कुछिशन बीच में रह गया था सो देट मैंने बठा बता दिया आपको पेज नंबर 118 कुछिशन नंबर 3 भी करवा दो पेज नंबर देखना 118 पर कुन से हैं इसके अंदर एक आंसर साइद गलत है मेरे हिजाब से लास्ट वाला यह कोई तो गलत है यह सेम ही है 1999 क्या आप यह वाला कुछिशन कह रहे हो जिसमें मिनिमम आपका 600 यूनिट है और मैक्सिमम 100 यूनिट है यह वाला बोल रहे हो डेंजर स्टॉक लेवल भी करेंगा भी कुछिशन तो मिल जाए उस टाइप का आप मुझे बताईए क्या यह कोईशन कह रहे हूँ आपको प्रवाइड कर दूँआ बिल्कुल सिंपल है अभी मैं यहां पे करवाता हूं कोईशन यह और अभी मिल जाएगा आपको उसके चिंदा ना करें मैं इक आगे इस चैप्टर में न जब हमने स्टार्ट किया था चैप्टर अब को हमने बाटा था कि कि कितने पार्ट में हमें इस चैप्टर को कवर करने वाले हैं यह देखिए मैंने कहा था एक तो हम theory का portion रहेगा जो कि हम last में cover करेंगे mid में क्योंकि मेरा यह मानना है अगर मैं practical समझा दू तो ज़्यादा समझ में आता है EOQ done हो चुका है level of inventory भी पूरा done हो चुका है इसमें आपका stock inventory turnover turnover कई वार पूछ लिया जाता है stock turnover जिसका formula भी मैंने लिखवाए कि stock turnover क्या होता है और एक है हमारा store laser store laser पता है क्या है हमारा वही leafo फीफो जिसकी हम बात कर रहे है leafo and फीफो जिसकी हम चर्चा कर रहे है तो sir आज आते हैं मैंने formula तो लिख दिया था शायद inventory turnover ratio यह मैंने समझाया था honors के अंदर काफी popular मैंने देखा दो से तीन बार आया हुआ सवाल है जिसके अंदर देखा जाये ना तो बार भी का ही है inventory turnover ratio और same questions होता है बस आपको उलजा के पूछा जा सकता है तो इसको memorize रखिएगा inventory turnover ratio इसका हमेशा जो answer आएगा मैंने बताया था किसमें आएगा sir answer इसका time में answer आएगा और turnover ratio cost of material consume during the period मतलब cogs इसके बाद cost of average stock held during the period यानि कितना average stock है जिसको मैंने average stock नाम दिया था short में भी लिखा था हमने cogs का formula क्या होता है opening stock plus में purchase minus में closing stock जो की पहले था वही है formula नहीं बदनने वाला एक ये भी कह सकते हैं हम यहां पे लेकिन यहां पे पता है समस्या कब आ जाता है मैं बताता हूं और average का formula ये है चलिए इस पर सवाल कर लेते हैं इस पर सवाल कर लेते हैं मैं last में करने वाला हूं इसके सवाल फिर खतमी हो जाएगा ये चलिए sir इन्वेंट्री टर्न ओवर रेशियो क्या होता है sir COGS डिवाइड़ बाए average stock sir COGS क्या होता है COGS is equal to plus minus closing sir average stock क्या होता है opening stock plus ये normal है अब देखे सवाल मेरा मैं खुदी बना लेते हैं उस सवाल को लिख लेते हैं ऐसे example बुक में तो साइद ओनर्स में शाइद गीवन है लेकिन आप ढूंड़ना पड़ेगा इससे बेटर के मैं लेख लेता हूं मैंने का सेल्स तेन थाउजंड जी पी आर ट्वेंटी फाइव परसेंट अन कोस्ट ओपनिंग स्टॉक ओपनिंग स्टॉक एक हजार क्लोजिंग स्टॉक जी खाइब स्साथ एक फॉर्णड वीडिव टॉक ओपनिंग थाउब ओंग उपनिंग स्टॉक ट्रॉक परभिट्वक परभिट्वट्वा थाउजंड आप बसे है स्टॉक ऑभ परफ़ टॉक स्टॉप more than 3000 opening find stop turnover ratio चलिए सर इस सवाल का जवाब simple वाला formula लगाने वाला सवाल दिया जाए तो मैं जानता हूं कर लोगे formula लगाना है लेकिन यहाँ थोड़ा complicated कर दिया और यह सवाल पूछोगे सर क्या है यह material chapter का है मैं बोलूगा नहीं बस कहीं है कहीं material word यूज हो रहा है इसमें जादा से जादा इसलिए डाल दिया गया है सबसे पहले formula लगाते है cogs तो cogs is equal to यहाँ use होगा sales minus gp क्योंकि यहाँ कहीं भी सवाल में आपको purchase नहीं दे रख था अगर आपको purchase दे देता तो हम opening minus में closing लगा लेते हैं तो sales minus में gp तो sir cogs नहीं पता x sales पता है sir 10,000 और gp कहता है cost के उपर और यह ना हमारा cost ही होता है यह हमारा एक तरीके से cost ही होता है इस बात का ध्यान दखना है आपको कि यह हमारा cost ही होता है तो क्या करेंगे हम x का कितने percent तो x by 4 इसको solve करेंगे x plus में x by 4 is equal to 10,000 x की value निकाल लेंगे x की value निकल के आएगा कितना sir 8,000 सीधा मैंने निकाल लिया x की value क्या आगई और x क्या हमारा cost है अब हमें निकालना है opening stock तो given है closing stock क्या कहता है गुमा के के closing stock जो होगा वो ज़्यादा होगा 3,000 किस से तो sir यहां opening stock होने वाला है 1,000 और closing stock होने वाला है 4,000 अब सारी बाते मिल गई आपको अब formula लगा दो ITR मैं short form में लिख रहा हूँ 8,000 divided by average stock average stock सर average stock क्या होगा 1000 प्लस में 4,000 divided by 2 यानि 3,500 अब जो भी आ जाए है 3.2 तो लो जी एक स्ट्राइब का भी सवाल कर लिया बताईए कोई doubt अब नहीं एक बड़ा interesting point होता है बच्चे भूल जाते है एक word होता है more than एक होता है word time अगर मैं यहां पर लिख देता इसी sentence की जगह पर क्या लिखता मैं लिखता क्या closing stock two time off opening two time का मतलब है दो गुना यानि sir closing stock इस सवाल के अंदर आएगा हमारा 2000 तो time का मतलब होता है multiplication और more than का मतलब होता है plus कर देना और कई बार सवाल के अंदर time more than दोनों का इस्तमाल कर लेता है two time one thousand more than तो two time तो 2000 हो जाएगा एक हजार और जोड़ेंगे वो काफी complication में चला जाता है तो बड़ा basic सा देखो मैं दुबारा एक बार explain कर देता हूँ मेरे सवाल में क्या था सर्थ sales दे रखा था और GP कहता है 25% on cost और यह है sales तो directly इस पर 25% नहीं निकाला जा सकता GPR लिख दिया मैंने GPR मतलब gross profit ratio अगर होता सिर्फ 25% तो मैं directly इस पर 25% निकाल लेता अगर sales पर होता तो 700 रुपया जाता COGS लेकिन यहाँ पर cost कहा रहा है अब COGS निकालने का formula एक होता है हमारा opening stock purchase और closing तो opening तो है और closing भी है लेकिन purchase दूर दूर तक नजर नहीं आ रहा सवाल में तो ऐसे situation में हम दूसरा formula यूज करते है क्या sales minus GP तो हमने एक और formula यहाँ लगाया COGS is equal to sales minus में GP सर अगर हम sales में से GP को घटा दे तो sales क्या है सर दस अजार और GP कहता है कि जो भी तुमारा cost होगा और सचाई यह है COGS का मतलब ही cost है तो बोलता है जो भी cost होगा उसका 20% तो let assume कर लिया हमने COGS को X तो cost का कितने percent कहा 25 तो मैं अगर इसको explain करूँ तो explain में जाओगे तो आप x का 25% निकालोगे that is 25 बटे 100 करो गया जो कि आपका यही बनेगा ultimately calculation जमा घटा करके इसके बाद हमने x का value find किया that is हमारा x थक COGS COGS यानि cost आ गया अब opening stock और closing stock निकाल लिया opening stock तो सवाल में दे ही रखा था कि 1000 है लेकिन closing stock को कहता है कि more than 3000 opening कहने का मतलब है closing stock जो है वो opening से 3000 जादा है तो भाई या opening 1000 तो उससे 3000 जादा कर दो यानि 4000 तो closing आ गया 4000 अब simply हमने फॉर्मूले में put कर दिया बताईए कोई doubt पर्चेस को लेट नहीं किया मैंने cost को लेट किया है क्लियर अब लीफो फीफो हम अगली क्लास पे लेके जाते हैं लेकिन आप पहले सुन लेजिए लीफो फीफो का topic को हम अगली क्लास पे लेके जा रहे हैं क्योंकि वो आदे घंटे में नहीं हो सकता नहीं तो हम अभी कवर करते हैं अगली क्लास में लीफो फीफो करके हम खतम करेंगे और उसके slide भी लग जाएगा और साथ के साथ कोशिस रहेगी कि हम theory भी कर ले sir theory में क्या कराओगे आप इस chapter में से सबसे ज़्यादा theoretical question पूछा जाता है जैसे कि ABC analysis क्या है एक है ABC activity based costing वो नहीं ABC analysis क्या है A category, B category और C category है क्या costing में यह समझेंगे एक store laser और bin card के बीच में क्या फरक रहता है यह समझेंगे बहुत most आपका frequently asking question है एक पूछा जाता है कि JIT क्या है आपका JIT JIT Just in time बोला जाता है इससे क्या समझते हो यह समझेंगे उसके साथ साथ आपके level of inventory के जो formula देखे उसी formula को theoretical में कैसे explain करना यह देखेंगे इसको करने के बाद हमारा यह portion हो जाता है खतम इसके बाद अगला जो chapter हम start करेंगे इसको खतम करने के बाद इसी week start कर लेंगे that is आपका होगा process accounting process accounting बड़ा simple सा chapter है हलाकि मुझे contract के बाद करना था लेकिन यह बीच में रह गया था तो इसके मैंने करवा दिया internal की वजह से उसके बाद हम process करेंगे मैं अपने chapter कराने के बता दूँ पहले को कौन कौन सा करेंगे कुछ बच्चे अगर सोचेंगे कि दिक्कत हो जाएगी इसके बाद मैं जो chapter कराने वाला हूँ वो है process सर इसमें से पंदरा नंबर का सवाल पूछा ही पूछा जाएगा और आगे पीछे से कोई ले ना देना नी यानि मैं जो अब आगे chapter लेके चलने वाला हूँ क्योंकि daily basis पे बहुत बच्चे enroll होते हैं तो उनको मैं समझा दूँ कि जो भी chapter आगे नया start होगा आपको intimation मिल जाएगा और साथ के साथ आपको उस chapter में बिलकुल भी यह नहीं सोचना के पिछला तो कुछ नहीं रह गया connected तो नहीं है कोई connection नहीं रहने वाला पीछे से इसके बाद number 2 पे इसके बाद अगला जो chapter हम start करेंगे वो करेंगे हम overhead या labor कर लेंगे labor काफी बच्चों की सिकायत रहती हमेशा तो labor करेंगे labor के बाद हम करेंगे overhead और सर overhead में से एक होता है machine hour rate और एक होता है distribution और एक होता है rate overhead को basically तीन chapter में बाटा गया है जिन बच्चों का internal है वो बार बार पूछते हैं सर जो previous year के lectures है उसमें overhead पूरा नहीं है तो मैं उन बच्चों को कहना चाहूंगा उसमें मैं in chapter wise कराता हूं मैं overhead को यानि एक मैं कराता हूं machine hour rate अलग chapter overhead का ही पार्ट है और एक overhead distribution उसे अलग separately लेके चलता हूं बड़ा chapter रही है इसके बाद हमारा चार नंबर पर स्टार्ट होगा service cost चार नंबर पर स्टार्ट होगा हमारा service cost service cost के बाद जैसे ही हमारा ये खतम होगा कितने चप्टर रह गए एक दो तीन चार्ट और क्या रह गया हाँ किया है अब इसके बाद कुछ ऐसे चैप्टर है जैसे एबी सी एक्टिबिटी बेस कॉस्टिंग और ऐसे ही है इंटीगल नोन एक पर दिखाना है नीव बुक में है भी है हटा दिया ये प्रोग्राम में तो नहीं है कॉस्ट कंट्रोल एंड नोन इंट्रीगल अकाउंट ओके एक है कॉस्ट कंट्रोल आप मान के चलिए जो बच्चे स्केर हो रहे थे कैसे करेंगे जो बच्चा इन चैप्टर देखो हमारा स्लेवर्स इतना ही पेंडिंग है ज्यादा नहीं है इसमें पेंडिंग क्योंकि हमने कॉस्ट शीट कर लिया हमने रिकन्सलेशन कर लिया हमने कॉंट्रेक्ट अकाउंट कर लिया और हम माटीरियल खतम करने के स्टेज़ेस पे हैं चार चेप्टर डन हो चुके हैं, और एक, दो, तीन और चार चेप्टर ये पेंडिंग है, जिसमें से समय भी मैं बता दूँ, इसके अंदर मुझे लगने हैं दो दिन, लेबर कॉस्टिंग में, प्रॉसेस थोड़ा लंबा जाएगा, इसमें मैं वन वीक से प्लस लूँआ, यानि टू वीक माल लूआ, और बाकी इसमें आपका लग सकता है टू वीक प्लस, और इसके अंदर लगेगा आपका फॉर क्लास, तो आप अंदाजय लगा सकते हैं, मेरा टार्गेट ये है कि आपका फिफ्टीन में से एक्जाम है, मैं पंदरा तारिक, पंदरा या पच्छिस तारिक तक अपरेल में खतम कर दूँगा, अब इसके बाद सर, जो कुछ चेप्टर मन में आ रहोगा सर, आपने सिंगल आउटपुट का नाम नहीं लिया, सर आपने जॉब बैच कोस्टिंग का नाम नहीं लिया, सर आपने जॉइंट प्रोड़क्ट और बाई प्रोड़क्ट का नाम नहीं लिया, सर ये दो यह हैं जिसके अंदर हमारा ज्यादा समय जाने वाला है ठीक है ना तो नेक्स क्लास में हम मटीरियल टू भी कंटीनु रखेंगे अगर नियू शेडियूल भी हम जोइन कर सकते हैं बिल्कुल इसी के अकॉर्डिंग चलना है बाकी मैं कल दुबारा से एक आप लोगों को टाइम टेबल की बेसिस पर बना के दे दूँगा मैं मैं महेश्वरी मित्तल के सारे कुश्चन करवाता हूं मैक्सिमम अब इसके बाद टैनियर जैसे आजाएगा टैनियर के भी कराने लगूँगा सर शेयर कैपिटल अरे शेयर कैपिटल कहां सा गया मैं डलवा दूँगा कल सबसे पहला आज ही करता हूँ आज डल जाएगा आपका अब है सर पेज नमबर 158 प्रोग्राम नहीं आया इस कोश्चन को मैंने दे दिया बच्चों को होमबर्क में करके सोलुशन आएगा आपको सीधा भेज दूँगा या मैं ही करके दे दूँगा आप कॉर्परेट का टैनियर तो ले सकते हो जाके मार्केट में आज डे जैसे मैंने बताया के कल या most probably परसो मैं कल नमबर ही लिख दूँगा जो कि कॉर्परेट का सारा टैनियर सोल्ड आउट करते हैं मैं नमबर कल दे दूँगा अभी दूँगा तो आप परिशान करोगे उनको तो मैं नमबर ही दे दूँगा जिससे कि आप easily contact कर अपाऊगे बिलकुल नोट्स नोट्स बिलकुल ये सारे जितने भी अफलोड हो जाएंगे आपके चीक है गुड़ नाइट कॉस्ट के टैनियर में वन वीक और लगेंगे अरेंज हो रहे हैं कॉश्चन पुरानी है वो चीक है येस रिवीजन तो वन शॉट रिवीजन रहेंगे वो सारे चल ये ठीक है गुड़ नाइट मैं चेक कर लूँगा मैं कल से सारे जितने भी वीडियो में उपर नीचे हो गिया है नए अप्लिकेशन के वेशे उसको ही मैं कल से देखना है स्टार्ट कर रहा हूँ ओके गुड़ नाइट अप्लिकेशन के पिए हूँ और ये जाइट झार्ट कर रहा हूँ झार्ट कर रहा हूँ झार्ट कर रहा हुआ झाल झाल वेरी वेरी गुट एवनिंग वोईश चेक करिए क्लियर है तो हम आगे बढ़ें आज आज की क्लास थोड़ी सी लंबी और इन्पॉर्टेंट क्लियर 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 गुट एवनिग चलिए सर स्टार्ट करते हैं ध्यान से देखते जाईएगा आप कि कैसे करना है नहीं करना है सारी चीज एक बहुत सिंपल सा चेप्टर है चेप्टर का नाम है हमारा माटीरियल कहलो या इन्वेंटरी कहलो इस चेप्टर के बारे में थोड़ा सा मैं बता दू ये आपके सेमेस्टर वन में और एक सेमेस्टर फोर में यानि दो सेमेस्टर है एक है सेमेस्टर वन और एक है सेमेस्टर फोर ये सेम कंसेप्ट सेमेस्टर वन में भी पूछा जाता है और सेमेस्टर फोर में भी पूछा जाता है अगर मैं बात करूँ सेमेस्टर वन और सेमेस्टर फोर की तो डेट शेट आ गई तो मैं कह रहा था सेमेस्टर वन और सेमेस्टर सेमेस्टर वन जो है ना हंजे वोईस आ रही है रुख जो सेमेस्टर वन के अंदर इसको इन्वेंटरी के नाम से और सेमेस्टर फोर में इसे मटीरियल के नाम से जाना जाता है लेकिन semester 4 के अंदर ये inventory वाला पार्ट तो रहता ही रहता है इसके साथ कुछ extra भी होता है यानि ये chapter 2 हिस्से में semester 4 में बाट दिया जाता है एक तो जो आप आज करेंगे ये और plus में extra और semester 1 के अंदर ये inventory वाले नाम से जाना जाता है और मजे की बात है semester 1 में भी ये 10 number का सवाल पूछा जाता है और semester 4 में भी 10 number का मैं हर बार बताता हूँ बच्चों को semester 1 में भी और जब semester 4 में होता है तब भी मैं बताता हूँ कि ये important है पढ़ लो जैसे कि आपका share capital 12 में भी पूछा जाता है और semester 4 के अंदर भी पूछा जाता तो सेम कुछ न कुछ लिंक रहता है तो आज हम इसको डिटेल में समझेंगे और इतना बड़ा चेप्टर नहीं है कि इसके लिए हम दो से तीन दिन लगाएं मैं अगर सिर्फ एक कुश्चन कर दूना इस चेप्टर का एक से दो कुश्चन तो क्लियर हो जाता है कि भाईया इ सी के अंदर ये चेप्टर समझ में आ जाता है बड़ा सिंपल सी बात है बच्चे कह भी रहे हैं सर लीफो फीफो एवरेज बिलकुल सही जवाब दे रहे हैं बच्चे तो इन्वेंट्री बिजनस का न सबसे बड़ी ट्रेंसें और ज्यादा से ज्यादा जो बिजनस है न वो सर्वाइब नहीं कर पाते सर्फ इन्वेंट्री मेनेजमेंट ना होने की वज़े से sir inventory का मतलब क्या है sir sir stock sir stock का मतलब क्या है जो आप mall लेके आते हो न तो mall जब लेके आती है तो इसे manage करना थोड़ा सा दिक्कत हो जाता है manage करना थोड़ा सा दिक्कत हो जाता है और specially जहां पर बहुत बड़े quantity के अंदर deal किया जाता है जैसे सर मैं बात करता हूँ chemist की chemist की chemist की market ऐसे है ना जो दबाई वगर बेचते है chemist उनकी market ऐसे है कि उनके medicines के उपर expiry date ना बहुत जल्दी की होती है medicine पे कुछ पे जादा दिनों की भी होगी कुछ पे जल्दी पे और कुछ medicine उनके ऐसे भी होते हैं जो कि बिक नहीं पात essence ऐसे थे जो कि बहुत बिक रहे थे या फिर कुछ equipment ऐसे थे बहुत बिक रहे था बिक नहीं बंद होगे क्योंकि लोगों को जरूरत ही नहीं तो chemist के दुकानदार में अगर एक गल्ती कर दे तो अभी के अभी कुछ एक mistake कर दे ना उनका ना ये पूरा जो chemist का दुकान का एक system होता है ना वो थोड़ा सा rack बना के रखते हैं हर सीजो का ठीक है ना तो जैसे हमने एक समान खरीदा मान लेते हैं एक समान एक तारिक को खरीदा एक समान दो तारिक को खरीदा एक समान तीन तारिक को खरीदा एक समान चार तारिक को खरीदा सेम समान है हमारा ये जो हम बेचते हैं regular basis पे तो अब एक तारिक को जो खरीदा दो तारिक को जो खरीदा तीन तारिक को जो खरीदा चार तारिक को खरीदा इनको क्या करना होता है सबसे latest वाला कुन सा है जो मैंने कौन सा खरीदा होगा सर चार तारिक को जो खरीदा होगा वो सबसे latest होगा क्योंकि मैंन पहले expiry एक तारिक वाले की आएगी, चार तारिक वाले की बाद में आएगी, जब हम counter के अंदर समान रखते हैं तो समान कुछ हम यहां रखते जाते हैं, तो जो पुराना वाला माल होता है, वो पीछे जाता जाता है, वो पीछे जाता जाएगा पुराना वाला माल, और हम ग organization के अंदर ऐसा रहता है कि भीया पुराना माल हम बाद में बेचेंगे पुराना समान ज्यादा महगा बिक सकते आगे चलको तो उसको बाद में बेचेंगे कुछ दुकानदार ऐसा करते हैं कि भीया पुराना समान पहले बेच दो खराब हो सकता है हम पहले नए वाले को रख पहले हम चैप्टर का कूर थीम देख लेते हैं चैप्टर के अंदर क्या सीखेंगे हम मान लेते हैं एक हमारा फैक्टरी है ध्यान देना इस चैप्टर के अंदर क्या सीखेंगे मान लो हमारा फैक्टरी है बिल्कुल ध्यान दीजिए एक फैक्टरी है और फैक्टरी के अं यहां पे एक गो डाउन है या वेर हाउस कह लो गो डाउन या वेर हाउस और इसके बाहर यहां पे आपका क्या है सर यहां पे शोरूम है या फिर दुकान कह लो जहां से समान को आप पबलिक को बीचोगे यह चेंड चलता है यहां पे जब कभी भी क्या करते हैं यह फैक्टरी से समान खरीद के यहां पे लेके आते है फैक्टरी से समान खरीद के यहां लेके आए और यहां पे बहुत बड़ा एक स्टोर होता है जहां पे समान को स्टोर किया जाता है बड़ी सिंपल सी बात है, मैंने तो इसका रियल एक्जामपल देखा हुआ है, रियल एक्जामपल मैंने देखा है, आप भी देखो के चांदनी चौक वगरे पर जाओगे न, तो ये एक होलसेल मार्केट है, आप देखो के दुकान इतनी इतनी सी है, लेकिन आप एक करोड का और एक्सेट कर लेंगे उनका फैक्टरी होता है, गोडाउन कहीं और दूर मनाते हैं, क्योंकि चांदनी चौक एक बहुत महंगा एरिया है, सीपी सेम ऐसे महंगा एरिया है, तो एक छोटा सा ओफिस रहते हैं, उसके बाद क्या करते हैं, आपको सेंपल रखते हैं सिर्फ तो ये एक तरीके से माल लो, यहां पर दुकान पर सेंपल, गोडाउन है यहां पर, अब इस गोडाउन पर ये क्या करते हैं, फोन करते हैं यहां पर, सोरूम से, क्या हमें इतना माल भीज़ दो, तो ये गोडाउन के उपर जो बैठा है ना अकाउंटेंट, जो गोडाउन पे accountant बैठा है, इसकी जिम्मेदारी बनती है कि इसको कौन सा समान भीजना है नए वाला पहले समान भीजना है या पहले पुराने वाला समान भीजना है या चलेगा दोनों में से कोई भी भी भीज दो पहले, फटा-फटा आया है order तो यहाँ पे जो व्यक्ति काम कर रहा है जो यहाँ पे व्यक्ति accounting कर रहा है इसकी accounting को basically हमें समझना है और जो यहाँ पे व्यक्ति बैठा होता है वो register के अंदर entry करता है आप कई बार देखोगे ना तो कई बार go down से जब समान आता है ने रखके ट्रक आपने कई बार movie वगएरा में देखा हो या real life में देखा हो जब go down के अंदर समान आ रहा होता है ने तो वहाँ का जो go down के बाहर guard होगा या फिर go down को जो पूरा समालता होगा वो register लेके उस guard का number और normally आप कहीं कहीं भी society वगएर हमें भी जाती ओنا तो वहाँ पर भी आपकी entry कराते हैं अंदर आने से पहले जाने की time पर नहीं कराते हैं अंदर आने lot सेम ऐसे go down में जब समान आता है सारा entry वगएरा कराया जाता है तो हमें accounting किस की करनी है स्रार हमें accounting बेचने के लिए नहीं करनी हमें accounting इसकी करनी है तो इसका मतलब जब ये factory से समान आएगा तो ये खरीद नहीं रहा ये क्या कर रहा है receive और जब ये समान यहां भेज रहा है तो ये बेच नहीं रहा ये क्या कर रहा है ईशू कर रहा है कैई बार ऐसा भी हो सकता है कि हमारा मतलब के माल लेते है कि इतना ज़्यादा हम busy हैं या फिर हमने ध्यान नहीं दिया हमने गलत माल भीज दिया हुआ out दिखे वहाँ इस हो रूम में बोलेगा यार यह तुन्हें क्यों भीज दिया customer से फोन आये showroom में कि भीया मुझे इतनी quantity चाहिए समान क्या मिल जाएगा ऐसे situation के अंदर आगर आपने बोला इतनी quantity समान चाहिए मिल जाएगा showroom वाले ने बोला कि showroom वाले ने customer को बोला जी मिल जाएगा showroom वाले ने यहां पर पूछा किस से इस accountant भाई तो जब कभी भी हमारे पास समान नहीं है, लेकिन हमने आगे promise करदिया के हम आपको दे देंगे, ऐसा नहीं है कि उसे नहीं देंगे, देंगे जरूर कहीं और से arrange करके चाहए देना पड़े, तो जब हमारे go down में समान नहीं है लेकिन मैंने बोल दिया मैं दे दूँआ तो उसको बोलते हैं shortage उसको क्या बोलें के हम क्योंकि shortage पढ़ गया हमारे पास समान का simple सा देखो word जो बनाय हुआ है ना अगर आप सही से पढ़ाई करते हो ना सही से study करते हो ना तो जो शब्द बने हुए चाहे English का हो चाहे हिंदी का daily uses में accounting में तो use करते हो लेकिन उसे connect नहीं कर पाते हैं बिलकुल अच्छे तरह के से normally अगर मैं बोलू ना shortage तो आपको पता है shortage का मतलब क्या है लेकिन अभी मैं आपको बता रहा हूँ के भाईया समान था नहीं लेकिन मैंने किसी को promise कर दिया तो वो किसका part माना अच्छे लेका हमारा shortage का बार तो यहां पर हमने दो बाते सीखही हम array accounting किसके लिए करना है हम समान बेचने वाले भी नहीं आई है और सम अगो के बोल्ते हैं於 inventory, accounts के अंदर, accounts के अंदर इसको गवन करने की जिम्मधारी AS-2 ठाताए, accounting standard 2 कहता है कि भाईया इसकी देखरेक मैं करने वाला हूँ, accounting standard 2 कहता है हमें, जिसके उपर apply होता है, तो हमने क्या देखा सर, अब सर ये कैसे करेगा maintain, ये साधारन वेक्ति, अगर आपको ही दिया जाए, तो आप बिल्कुल register में एक maintain करोगे, तो register में कैसे maintain करोगे, कोई भी column हो सकता है, मान लेते हैं कि एक column, दो column और तीन column बना लिए मैंने, suppose करो बना लिए, यहाँ पे जो मे पेरा issue होगा, उसको लिखता जाऊंगा, और यहाँ पे मैं लिख दूँगा कितना balance है, मान लो मैंने receive किया 100 unit, भेचे मैंने भेजे कितने unit, असी बच कितने गए, peace unit, तो हमें यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ unit का हिसाब नहीं रखना, unit के साथ साथ हमें उसके amount का भी ध्यान है, ताकि हमारा accounted जो है actual figure out कर पाए, क्योंकि हमने बोला कि भाईया, तुझे मैंने 100 रुपे वाला समान दिया है, तो यह तभी profit margin करके आगे बेचेगा, कई बार दुकान पे ऐसा होता है, बोलता है कि भाईया, दो तरीके के stock है, एक पुराने MRP वाला, एक नए MRP वाला है पुराने वाला stock पढ़ा हुआ है, आपको थोड़ा सस्ता पढ़ जाएगा, और नए वाला stock है, वो आपको on MRP मिलेगा, ऐसा कई बार आपको दुकान पे देखने को मिलेगा, तो सेम वही तरीका होता है, क्योंकि इनके पास stock का सारा का सारा क्या रहता है, अपडेट रहता है, सर आपने cost accounting की timing दिया था, पता नहीं क्या बाते कर रहे हैं, भाई जो भी है ना आपका अभी, जो भी है cost accounting का माल लो आप, जो भी है, अभी आपकी classes चलेगी, जब तक ये chapter पूरा भी खतम नहीं हो जाता, आप सर्फ देखते जाएए, समझते जाएए, फिर सारे timing वग नहीं आता, ये किसी से link नहीं है, आज आप आए हो, तो बस तसलिय रखो कि आज जो भी सीखोगे, अच्छे से समझ में आ जाएगा, तो यहाँ पे हमारा सबसे पहली बात, हमने क्या देखा सर, हम जो accounting करने वाले हैं, किसके लिए accounting करने वाले हैं, हम accounting करने वाले हैं, go down के लिए, और go down वाले क्या बनाएंगे, एक register बनाएंगे सर, register में कितने column खीचेंगे ये, तीन ही होना चाहिए, चोथा तो मुझे नहीं लगता जरूरत है, और तीन column के अंदर क्या लिखेंगे, एक तो ये receive के बारे में लिखेंगे, एक issue के बारे में लिखेंगे, और एक balance क के बारे में लिखेंगे, सर, receive के बारे में जब हम लिखेंगे, तो receive का मतलब क्या है, हमने समान खरीदा है, नहीं, हमें कहीं factory से माल आया हुआ, हम खरीदने के responsible नहीं हो, तो मालिक खरीदेगा, बस हमारे पास माल आएगा, उसकी entry हम करेंगे, issue का मतलब क्या है, सर, so room से order माल भिजवादे, मैंने भिजवादे और entry कर लिया, balance का मतलब मेरे पास stock कितने का पड़ा हुआ है, जो बच्चे tally वगरा करते हैं, life में accountant वगरा की बोलते हैं, job करेंगे, tally करेंगे, तो उसके अंदर अच्छा खासा inventory management का stock inventory एक tally के अंदर होता है, option, तो inventory management भी करना सर, अगर हम receive करेंगे ना, तो तीन बातों का ख्याल रखना है, एक सर कितने quantity आया, ये ख्याल रखना है, एक किस rate का आया, ये ख्याल रखना है, और एक total cost कितने की पड़ी हमें, ये ख्याल रखना है हमें, क्योंकि उनके साथ ना, bill भी आता है, मान लेते हैं मेरे पास 1000 quantity आ तीन बातों का ख्याल रखना है, सर, बेचेंगे तो कितने quantity हमने बेच दिया, किस rate का बेचा, और फिर हमारा पास total कितने का विका, ये रियाद रखना है, जब balance होगा, तो balance में भी तीन बातों का ख्याल रखेंगे, क्या-क्या, quantity, rate, और total कितने का बचा है, तो कुछ- बोला न, कि पहले वाला पहले बेच देंगे, बाद वाला बाद में बेचेंगे, तो इसमें न, कुछ methods है, तो कितने methods हैं इसके अंदर, वो भी हम देख लेते हैं, फटा-फट, कि inventory में कितने method हैं, inventory के अंदर, सर, inventory में कितने method हैं, inventory के अई, सर, chapter बोलो, material बोलो, कुछ भी बोलो, आपके इच्छा है, कितने method हैं, हाला कि बहुत सारे method होते हैं, लेकिन purely हमारे लिए, और जो सबसे ज़्यादा popular method हैं न, वो तीन method माने जाते हैं, और हम तीनो method को ऐसे नहीं लिखेंगे, पहले मैं लिख दूँ, समझा दूँ, फिर उसके बाद चलेंगे हम उस method पे, सर, कौन-कौन से तीन method हैं, example देखिएगा, example देखिएगा, मान लेते हैं, हमारे पास एक तारिक को समान, दो तारिक को समान, तीन तारिक को समान, और पांस तारिक को समान, इस दिन मैंने 100 unit, 200 unit, 300 unit, और 400 unit, यह हमारे पास समान पड़ा हुआ है, यह stock है हमारे पास, ठीक है न, अब हमने क्या करा, यह stock है, अब इसके बाद मैंने कहा कि कि भाईया इसमें से कुछ स्टॉप को ना भीजने का टाहिम आ गया है मेरे पास फोन आया और बोला भाईया समान भीज दो मेरे पास फोन आया और बोला समान भीजो भीजने का मतलब क्या कर दो इसू कर दो अब मैं यहां पर ऐसा कर सकता हूं कि मैं यह वाला समान भीज सकता या फिर यह वाला समान दो ऑप्शन है मेरे पास अवेलिबन रेट के इसाफ से मैं रेजिस्टर में एंट्री देखूंगा कौन सा समान भेजना है अब मेरे गोडाउन के अंदर एक तारिक को समान आया दो को आया तीन को आया और पांच को आया सबसे पहले कौन सा समान आया म एक तारिक वाला तो मैंने क्या करा एक बार को ये वाला समान मैंने भेज दिया ये वाला समान मैंने भेज दिया उसके बाद फिर से फोन आया भीया और पचास यूनिट भेजो सो तो भेज दिया और पचास भेजो मैंने उसके बाद कौन सा भेज दिया ये वाला फिर मैंन तो इसका मतलब, जो पहले आ है na, हमें उसको ही पहले भेज रहे हैं, जो पहले आ हुसको हम पहले भेज देते हैं, यानि अगर इसमें से मैं बात करूं कर बैए एक-ठी-पांच-अठ readiness, पहले कुंसा आ है, तो जवाब है sir, एक वाला पहले हमारा आया, तो यानि जो पहले आ बात करें ना इंग्लिश में किसे ट्रांसलेट करेंगे जो पहले आएगा यानि फॉस्ट फॉस्ट आया का मतलब क्या होगा इन और भेजेंगे भी कौन सा फॉस्ट और गया का मतलब आउट तो इसको प्यार से हम शॉटकट में अगर लिखें क्या बोलेंगे फीफो एक्सामनर भी जानते हैं कि भाईया लंबा नाम हो जाता है कॉश्ट पेपर में तो वो इस नाम को क्या इस्तमाल करते हैं फीफो के नाम से बोलेंगे फीफो का मतलब यही सिंपल सी बात है पुराने वाला समान भईया पहले बेचा करो जो पहले go down के अंदर आए उसे पहले बेचो तो इसका full form क्या होगे हमारा full form क्या है first in first out पहले नाम में देख लो क्योंकि बहुत बच्चे नाम में confused रहते हैं कि क्या करना है first in मतलब go down में पुराने मैं लिख देता हूं कौन सा माल इस वाले situation में अगर यह method आता है तो पहले कौन सा माल बेचोगे आप नए वाला या पुराने वाला आपको बेचना है यानि आपको सर issue करना है issue करना है कौन से वाला सर old वाला पहले बस याद रखने के लिए कई वार भूल जाते हैं कि क्या करना है नहीं करना है इसके बाद मान लेते हैं एक और मैं tendency आपके सामने लेके आया एक और लेके आया मैं आपके सामने situation सर क्या situation लेके आया कि मान लेते हैं आपके पास डेट हैं इतने सारे और डेट इतने सारे मैंने कहा मिर पास फोन आया ये सेकिंड केस देखीए का मैं इसू करने जा रहा हूँ मिर पास फोन आया कि भाईया एक काम करो 200 यूनिट भीज दो मैंने क्या करा यहां से 200 यूनिट उठा के भीज दिया फिर फोन आया भाईया एक काम करो 700 यूनिट और भीजो मैंने यहां से फिर से उठा के भीजा कितने यूनिट सर 600 ही है यहां तो और मैंने 100 यूनिट यहां से उठा के भीजा तो अब मेरा जो काम करने का तरीका है वो थोड़ा सा अलग है सर, मैं पहले कौन सा भेज रहा हूँ, नए वाला पहले भेज रहा हूँ, अब इन में से अगर मैं बोलू कि भीया, इन में से सबसे लास्ट में कौन सा हमारे गोडाउन के अंदर एंट्री ले रहा है, तो आप आप का खुए अब शक्या बहूगे हैं नाम रख दिया गया, कि इसमें आपने क्या का, मैं दुबारा बोलना चाहता हूँ, इसमें क्या है हमारा टेंडिन सी कि लास्ट में जो आया हूए उसको हम पहले भेजेंगे, और लास्ट को हम लिख क्या देंगे, लास्ट और आया तो हमीज़ा आप क्या करोगे निव वाले को टिंज करोगे सार यah değil सी तो इसे लगती हैं कि यहां पीनी होता है लेकिन आता है तो आता है उसमें कुछ कर नहीं सकते हैं को चुन और्गनाइजेशन ऐसा है अब ये तो तारीक वाइस था ठीक है ना तारीक वाइस था इसका काम अब कुछ और्गनाइजेशन ऐसा है जिसका प्राइजिंग इतना सेंसिटिव होता है हर एक टाइम में चेंज हो जाता है हर एक टाइम में एक दिन में वो माल लेते हैं एक ता कई वार समान को खरीज रहा है और फिर इसको सप्लाई कर रहा है कुछ ऐसा काम है कि एक दिन में मैं कई वार समान को खरीजता हूं और फिर मैं क्या करता हूं सप्लाई कर रहा हूं तो ऐसे सिचुएशन में ये मार्केट काफी सेंसेटिव होता है sensitive होने का मतलब कि sir हम एक दिन के prize में ये decide नहीं कर सकते कि पहले कुन सा भीजना है अब इसके अंदर ऐसा नहीं है यहाँ पे तो last in first out या first in first out इसलिए हो गया क्योंकि तारिक था हमारे पास एक बार समाना है हम आराम से बैठे हुए उसके बाद हमने क्या कर रहा है उसको भीज़ दिया भाई फिर दुबारा समाना आया फिर देखेंगे यहाँ पे तो फटा फटा आ रहा है हम अब कौन सा समान पहले दें ये tell करना बहुत मुस्किल होता है तो यहाँ पे क्या करते हैं अबरेज का सहारा ले लेते हैं कि हम क्या प्राइस पे बेचेंगे उसको अबरेज पे हम उसको बेचेंगे किस प्राइस पे अबरेज पे बेचेंगे तो अबरेज पे जब बेचेंगे तो उसका नाम हो जाता है हमारा सर weighted average, यहाँ पर क्या है, simple average भी slaves का part है, लेकिन weighted average weighted average method weighted weightage का मतलब सर, यह उनके लिए possible होता है, जो frequently खरीदते हैं और यह सारा काम पता है कौन करते हैं, वैसे यह करते हैं, जैसे कि money exchanger है, money का price जो होता है वो बहुत जल्दी-जल्दी frequently क्या होता है सर, change हो जाता है, gold का काम करते है, gold का आज जो आओ rate लेने, उनके जाओगे ना, दुकान पे, वैसे आप जैसे बड़े दुकान पे जाओगे, तो वहाँ पर rate list चलती रहती है, आप आज लेने जाओ, क्या rate है सर, आज 55,000 है, आप कई बार जाना, पेरेंट से पूछ रहा, कि gold लेने जा रहे है, तो आप जब gold लेने जाओगे ने, तो बोलोगे यह तो पसंद आगया, दो दिन बाद ले जाएंगे, तो वो तुरत बोलेगा, आप गूगल पे लिख लेना, gold price today, वहाँ पे दिखा रहा है 55,000, और शायद दुकान पे बोल रहा हो आपको 56,000, शायद दुकान पे बोल रहा हो 54,000, तो वो कल वाले का पूरा average price आज बेच रहे होते हैं लेके वो, तो ऐसे market जहाँ पे बहुत ज़दा fluctuation आता है, उसको बोलते हैं हम weighted average method, तो सर हमारे पास total मिला के कितने method होगे, तीन, जो main method है, इसके अलावा भी बहुत method है, हमारे average price method है, सुर्फ average method है, लेकिन हमारा total मिला के तीन method है, एक है first in, first out, एक है last in, first out, एक है weighted average है, सर, अब यहाँ पे काम करने के दो तरीके हैं, दो तरीके कैसे हैं हमारे काम करने के, अब काम करने के तरीके भी देखो, यहाँ पे दो है, कि Twoूट तरीके कौन-कौन से काम करने के जैसे सपोव करो कुछ आया समान जैसे लिया फटा-फटा से हमने क्या करना उसका एंट्री कर लिया कुछ लोग जो होता है फटा-फट एंट्री करता है यानि इंस्टेंट एंट्री करेगा वो इंस्टेंट अपने रजिस्टर के अंदर क्या कर लेगा एंट्री कर लेगा और कुछ लोग ऐसा होता है कि भीया पहले समान खरीद लेते हैं पूरा और संडे वाले जिस दिन छुट्टी होता उस दिन हिसाब करते हैं, जैसे for example, मैं entry कर रहा हूँ, जैसे offline वाले बच्चों की fees आया, मैंने computer पर उसी time entry मार दिया, और जहां पर computer की सुभीदा नहीं थी मेरे पास, मैं पहले पूरी fees लेता था और Sunday को बैठके मैं काम करता था, तो दो तरीके के tendency होगी, एक quickly काम कर रहे है और एक कुछ time के बाद, तो इसको भी record करने के दो इसके अंदर process होता है, एक होता है हमारा perpetual system, perpetual system का मतलब instant record करना, जो instant record करेंगे उसे बोलेंगे perpetual system, और जो कि हम थोड़े time बाद इखटा ही record करेंगे, उसे क्या बोलेंगे, periodic system, periodic system बोलेंगे उसे, periodic system का मतलब सर, जैसे कि मा अब periodic system कौन follow करता है, periodic system वो follow करता है, जिसके दुकान पे दुकानदारी बहुत कम चलती है, जिसके दुकान पे customer का इतना rush नहीं होता है, वो कौन सा system follow करेंगे, periodic, लेकिन जिसके दुकान पे बहुत ज़्यादा customer होता है, तो सोचे गए आज नहीं लिखा, तो कल भूल होगा हमारा, रोजाना काम करना होगा, regular काम करना होगा, तो simple सी बात करते है, inventory के अंदर क्या चल रहा है सर, तीन methods है, तीन methods है, एक कौन सा है हमारा, last in, first out, जिसे लिफो बोलते हैं, एक first in, first out, जिसे फीफो बोलते हैं, और एक weighted average, और इनको भी maintain करने के दो system है, एक कौन सा है हमारा, perpetual system, और एक कौन सा है हमारा, periodic system, दो method है हमारे, तो अगर हम देखें यहाँ पे, तो अगर हम यहाँ पे देखें, तो simple सी बात है सर, inventory में क्या कहा गया है, देखते हैं, हम क्या लिखते हैं, कहा गया कि recording the, आपका pertaining the quantity, हमें quantity record करना है, value record करना, inventory, आपका head can be maintained, जो stock ह है ना, उसको maintain किया जा सकता है, according to the, of following two system, दो system है, एक है सर, periodic inventory system, और एक है perpetual inventory system, थियोरी भी पूछा जा सकता है, कि inventory maintain करने के बताओ कितने system है, तो मैंने देखा ज़्यातर बच्चे बोल देते हैं, लीफो, फीफो, वेटेड अवरेज, तो यह गलत जवाब है, system हमारे द हैं रखना जब पूछा जाए, तो तीन से ज़्यादा भी method है, तो हम basically ना, simple सी बात है, हम सवाल करेंगे, और सवाल करने के बाद हमें समझ में आ जाएगे, काम कैसे होने वाला है, और किस तरीके से हम काम करेंगे, पहले हम कुछ questions देखेंगे, एक छोटे मोटे question है, और मै एक ही सवाल लेके, तीनो method करके बताने की कोशिस करूँगा, एक ही सवाल लेके, कौन सा chapter है, सर, chapter number ये 2 मिलेगा आपको, कुछ बच्चों को, मैं बता दूँँ हाँ, last में, अभी आप समझते जाएगे, कह रहे हैं, बच्चे, मैं अभी फिलाल के लिए, बच्चे पूछे हैं, C.A. Intermediate में भी है, बच्चे क्या क्या पूछना है, आपके, मैं simple सी बात कह रहा हूँ, देखो ये बहुत जगह है, semester 1 में है, semester 4 में है, C.A. Intermediate में है, C.A. में है, तो लेकिन हम अभी क्या कर रहे हैं, बड़ी सीधी सी बात है, हम एक concept सीख रहे हैं, जिसको आता है, अच्छी बात है, जिसको नहीं आता वो एक बार देखेंगे, क्योंकि ये आगे चलके थोड़ा सा heavy होने वाला है, जो की confusion create कर सकता है, तो वो सारी बातों को देखेंगे, मैं एक सवाल लूँगा, उस सवाल को मैं एक बार आपको लीफो से फीफो से करके दिखा दूँगा, उसी सवाल को मैं एक बार लीफो से करके दिखा दूँगा, उसी सवाल को मैं एक बार वीटेट, तो एक सवाल से जब मैं तीनों method करूँगा, तो आपको clearly अंदा जाओ जगाए भी है, actual differentiate क्या है, ठीक है न, सेम ऐसे मैं बात करूँ, तो ये chapter न, semester 1 के अंदर तो बस यहीं तक रहता है, मतलब ये chapter आ है, इसमें से question आ है, लेकिन जब semester 4 के अंदर जाते हैं न, तो ये chapter आने वाले costing के कई chapter में incorporate हो जाता है, तो ऐसा नहीं है कि सरीफ यहीं तक रहत है, तो ये chapter में जो बच्चे semester 1 में हैं, उनको भी ये बहुत अच्छे से समझना चाहिए, आगे काम आता है, जो बच्चे semester 4 में हैं, उसको भी समझना पड़ता है, क्योंकि आगे उसके लिए काम आता है, बस मैं ये कहूंगा, और इस सवाल को हम, जितने भी method है न, उन सभ करने की कोसिस करेंगे, मैं एक format बना लेता हूँ, इसको नीचे करना बेटर है, नोटिंग वगएरा अभी आपने कुछ नहीं करना, इसका format थोड़ा सा unique, कई बच्चे किताब में से भी करते हैं, तो मैं पहले बता दूँ, किताब का format और मेरा format थोड़ा सा लग रहता है, मैं थोड़ा एक दो detail ना, फाल्तू डाल देता हूँ, इसमें, date का, आप एक बार देख लीजिएगा, format समझ में आ जाएगा आपको, किताए बता हूँ, इसमें इसमें आपको, सबसे पहले लिखेंगे डेट, फिर लिखेंगे मैं पर्टिकुलर, फिर मैं लिखूंगा रिसीव, फिर मैं लिखूंगा इशूड, और लास्ट में क्या लिखें? और इसको एक नाम से जाना जाता है इसके उपर जो लिखना ऑचे आपको इस टोर लिखना है क्या चीज लीफो फीफो हाँ एक्जाम में क्या आता है आपके कुश्चन तीनो मेथट भी दे देंगा बोलेंगे तीनो से करके दिखाओ तो जाद मार्क्स बढ़ा देंगे एक मेथट भी आ सकता है दोनों भी हाला कि इसमें लीफो और फीफो बोला गया है तो आप इन पे ध्यान मत दो मैंने कहा इसी सवाल को ना मैं तीनो मेथट से करके दिखाओगा ताकि आपको पता चल जाए सर इसके बाद इसके बाद सर तीन कॉलम सर तीन कॉलम किस किस चीज़ के सर तीन कॉलम होगा एक क्वांटिटी एक रेट एक टोटल का सर इसमें क्या क्या लिखना है क्वांटिटी क्वांटिटी किस रेट का आया और टोटल क्वांटिटी किस रेट का आया टोटल क्वांटिटी किस रेट का आया तोटल अब ध्यान से देखिए आपके सामने एक कुश्चन गीवन है हलाकि बुक के अंदर ना दो कॉलम नहीं देते वो लेकिन मैं दो कॉलम एक्ष्ट्रा लेके चल रहा हूँ उसमें कोई चिंता नहीं करना कोई टेंशन होना नहीं चाहिए मैंने सबसे सिंपल सी बात है डिटेलिंग के लिए कर रहा हूँ इसको जो बना रहें ये कौन सा हम वह भी मैठड करें हम एक समझ जाएंगे तो दूसरा समझ में जाएगा लेका यह बेफो के अंदर देखा जाए तो डेट हमारे पास काफी सारे गीवन है तो फीफो के अंदर क्या होता है सर फीफो के अंदर जो सबसे पहले फस्ट इन यानि पुराने वाले समान को पहले बीचेंगे तो देख लेतें क्या है सबसे पहले कहता है एक जनवरी दो हजार तीन में तो सर डेट है यहां पर एक जनवरी मैं सरफ एक जनवरी लिख रहा हूं तीन वगएरा नहीं लिख रहा और आपने क्या करा सर रिसीव किया है रिसीव किया है सर कितने रिसीव करें है कहते है हजार युनिट रुपए का याने एक हजार क्वांटिटी एक रुपए के हिसाब से तो आपने समान रिसीव किया सर जब एक हजार करा सेल्स तो हुआ नहीं तो हमारे पास बैलेंस कितना बचा सर हजार ही बचा है और एक रुपे का ही कितने बचे हमारे पास हजार बनाए बड़ी सीधी सी बात है इसके बाद मैं यहाँ पे फिर से जनवरी दस में फिर से रिसीव किया दो सो चब्विस दस जन को दस जन को फिर से रिसीव किया सर कितने रिसीव किया हमने दो सो साथ मैंने दो सो चब्विस बोल दिया था कितने रुपे वाला एक रुपे वन पॉइंट जीरो फाइव एक रुपे पांच पैसे अब आपको multiply करना पड़ेगा इसको कितने आ रहे हैं 200 273 now 273 के बाद अब देखते हैं किया सर sale हुआ इस date पे तो कोई selling नहीं है तो इसे dash लिख रहा हूँ अब हमारे पास दो परकार के stock आगए ये पुराने वाला तो है ही है सर ये तो है ही है 1000 और एक और खरीद लिया 260 और ये आगया एक रुपए 05 के हिसाब से और टोटल आगया 273 का टोटल आगया 273 का अगले पे चलते हैं सर अगले पे चलते हैं सर तीसरा 20 जनवरी को इसने क्या करा है सर इशू कर दिया है 20 जनवरी को क्या करा है इशू कर दिया है तो 20 जनवरी को इसने करा इशू तो सर इशू में ये वाला कॉलम खाली रह जाएगा क्योंकि इस दिन हमने क्या करा है बेचा है अब बेचा है तो इशू वाले में चले जाएंगा अब मैं बेचना वर्ड जरूर इस्तमाल करता हूँ ताकि समझाए बाकि हम बेच नहीं रहे हम सो रूम में भेज रहे हैं कितने इशू किये हैं 700 यूनिट किये हैं यह समस्य यह हम मैथड कर रहे हैं फीफो तो पहले हजार में से निकाले या 260 में से निकाले तो जवाब है हजार में से तो हजार वाले में से निकालेंगे और एक रूपे वाला हजार ही मैंने लिख दिया है यहां कितने बेचने 700 तो मैं यहां लिखूंगा 700 और एक रुपए वाला है that is आपका 700 हो जाएगा और अब हमारे पास बैलेंस कितना बचेगा सर इसमें से तो चले गए 700 तो यहां बचे हमारा 300 एक रुपए वाला यानि 300 और यह 260 को तो अभी हमने हाथ भी नहीं लगाया बेचा ही नहीं है चलिए सर अगले पॉइंट पे चलते हैं पॉइंट नंबर 21 जैन 21 जैन को क्या करा है सर फिर से हमने 21 जैन को खरीदारी कर ली है 21 जैन को मैंने खरीदारी करी है 400 यूनिट तो 21 जैन मैंने रिसीव कर लिया कितने यूनिट सर 400 यूनिट रिसीव कर लिया 400 यूनिट कितने रुपए वाला था रेट बताना है अब रेट था हमारा एक रुपए 15 पैसे कितने का होगा चार सो साट नाव इशू वाला कॉलम रह जाएगा खाली अब तीन तरीके के वराइटी हो गए मेरे पास तीन सो और चार सो ये रुपे वाला है तीन सो ये एक रुपे पचास पैसे पांच पैसे वाला ये दो हो गए चार सो 60 रुपए ठीक है मैं question को उपर नीचे जरूर कर दूँगा क्योंकि space में question दिखाने के लिए नहीं होगा मैं उपर कर दूँगा जो मैंने लिखे हुए चलिए अगला point क्या है sir अगला हमारा 22 को फिर से receive हो गया ये लो कितना receive करेंगे ये 22 जैन को receive हुआ 22 जैन को जो receive हुआ न वो receive हुआ 300 यूनिट और रुपए क्या भाव का था ये एक रुपए तो कितने हो गए 300 पिछाटर अब मैं बात करूँ न amount वगएरा की तो मैं इसे उपर कर देता हूँ थोड़ा यहां तो देखने की जूरत नहीं है सरफ यहां तक देख रहा है आपने है न तो अगर हम बात करें बैलेंस की तो बैलेंस के केस में हमारे पास चार तरीके के वडाइटी हो गए तीन सो दो सो साथ चार सो यह तो पुराना है एक रुपे पंदरा पैसे सर एक रुपे पंच पैसे जीरो फाइव और एक रुपे पंदरा पैसे इसके बाद एक और वराइटी आ गया सर तीन सो यूनिट कितने वाला वान पॉइंट यह आ गया तीन सो दो सो तीहत्तर चार सो साथ तीन सो पिछहत्तर तीन सो पिछहत्तर अब आगे क्या कहता है 23 जैन के 22 जैन के बाद 23 जैन को कहता है इसू 620 यूनिट 23 जैन को क्या कर दिया इसू कर दिये सर कितने कर दिये 620 तो यहां तो ब्लैंक रह जाएगा अब 620 करें मैथट चल रहा है फीफो तो पहले तो भाईया ये वाला बेचो तो 300 ये वाला बिकेगा रुपे वाला अब भाईया यहां पर हमें टोटल कितने बेचने बेचने टोटल हमें 600 तो अभी और चाहिए 320 तो 260 ये भी बेचो अब ऐसा नहीं कि 300 यहां से उठा लेंगे हमें सीक्वेंस से ही चलना होगा एक रुपे पांच पैसे अब और भी चाहिए हमें और कितने चाहिए सर साथ यूनिट और चाहिए साथ अब साथ ये भी निकल गिया आब इसमें से लेंगे तो कितने रुपे वन रुपीज 15 पैसे अगर इसको मल्टिप्लाइ करेंगे तो कितना आएगा ये 300 इसको मल्टिप्लाइ करेंगे तो पहले से कर रखा है 273 और इसको करेंगे तो हम क्या आएगा 69 अब ये वाला एक रुपे 15 पैसा ये पूरा ऐसी बचा हुआ है इसको मल्टिप्लाइ करें 3 और ये वाला जाएगा 375 मेरे हिसाब साब को थोड़ा थोड़ा आइडिया लगेगा भी काफी कोश्चन करेंगे हाला कि हम तो थोड़ा थोड़ा आइडिया लगेगा आपको कि कैसे होगा इसके बाद फिर बेच दिया 24 तारिक को यानि सर 24 को फिर से इसने इशू किये और कितने यूनिट इशू किये इसने सर अब 240 भाईया यहीं से आ जाएगा 240 कितने रुपे वाला 1.15 कितने बनते हैं 276 276 यहां बचा कितना 100 कितने रुपे वाला 1. मल्टिप्लाई करेंगे तो 115 यह 300 भी तो बच रहा है 1.25 यह बचा कितने रुपे वाला चलिए सर इसको थोड़ा सा साइज कम कर दें 10 महत बचे वाले 15 16 चलिए अगले पॉइंट पे चलते हैं अब कहता है भाईया फिर से इसने रिसीव कर लिया तो रिसीव जब किया इसने कब किया रिसीव 25 तारिक को बोड पे ध्यान दीजिए रिसीव किया हमने कब 25 को सर कितने रिसीव किया 500 यूनिट क्या रेट का था एक रुपे 10 पैसे कितने का पढ़ गया 550 का अब देखा जाए बैलेंस में पहले से ही हमारे पास दो वराइटी था अब एक तीसरा रेट वाला भी आ गया 1.25 कितने वाला आ गया यह उठके आ जाएगा 500 वाला यह उपर आ जाएगा 115 पंद्रह और यह आजाएगा पांसो पचास चलिए सर अब जैन को 26 को इसने इशू कर दिया 26 जैन को इसने इशू कर दिया 26 जैन को इसने क्या करा इशू कर दिया 26 जैन को इसने इशू कर दिया सर जब इशू किया इसने तो कितने यूनिट इशू करा 380 380 में तो पहले 100 यह जाएंगे अब 280 चाहिए तो इसी में से 280 लेंगे यानि 1.15 115 सर 280 वाला देखा जाए तो 1.25 मल्टिप्लाइ करेंगे तो कितने आ रहे हैं 350 अब यहां पे 300 में से 280 गए तो बच गए थे 1.25 वाले और 500 आपके बच गए 1.10 तो सर 550 और इसको मल्टिप्लाइ करेंगे क्या बनता है 25 रुपय है आपसे सवाल पता है क्या पूछा जाएगा सवाल पूछा जाएगा नम्बर वन भाईया क्लोजुंग स्टॉक का वैल्यू बताइए क्लोजंग स्टॉक का क्या बताना है value तो इसका answer क्या निकलेगा हमारा sir closing stock का value क्या होगा इसका total कर लो total करोगे तो क्या आएगा sir 575 575 रुपे total आगया तो आंसर 575 तो यह आप यह possible ही नहीं है कि आप एकदम से closing stock का value पूछे आपको पूरा करना पड़ेगा आपको क्या बोला जाएगा कि हमने कुछ खर्चे किये हैं expense किये हैं direct मान लेते हैं 2000 रुपे या 200 रुपे का आप बताईए cost of goods sold यानि आपने कितने रुपे का समान बेचा है यह सवाल पूछा गया आपसे तो sir cost of goods sold के लिए पता है क्या करना होगा आपको बड़ी सीधी सी बात है यह वाला column issue का total है यह वाला जो total है issue का तो आप शुरू से end तक जितना भी आपने issue किया मैं इसको हटा देता हूं आपको दिखा देता हूं यह इधर आजाओ भाई question की कोई जूरत नहीं है एक मिनट मैं इसको मिटा भी दूँ अगर मैं इसको मिटा हूं तो पीछे का भी मिट गया क्या ओके चलिए मैं इसको अटा देता हूं ठीक है तो यहां पर total किसका करेंगे हम issue वाले का total कर लेंगा करिए कितना बनता है टू जीरो टू जीरो एट थिरी बना ठीक है तो मेरे से पूछा गया है cost of goods sold तो cogs is equal to आपका टू जीरो एट थिरी प्लस direct expense direct expense सर डारेक्ट expense कितने का है तो सो का तो इसका आगया बाइस सो त्रासी रोपे यह आगया हमारा cost of यानि प्लस कर देंगे जितने का समान था और जितना खर्चा हो गया तो यह क्या हो गया तो बड़ी सीधी सी बात है इसु वाले total quantity में जाएंगे उन्ने सो हाँ किदर रहे हैं तो इसु कहीं तो पूछ रहे हैं total unit कितने issue किये हैं यह लिखा हुआ है देखो total unit कितने issue किये हैं तो जवाब है सर 1940 1940 अगला सवाल पूछा अगर हम इसे दो रुपे के हिसाब से बेच दें तो profit बताईए कितना होगा अगर हम इसे दो रुपे के हिसाब से बेचें तो profit बताईए तो दो के हिसाब से अगर बेचते हैं तो sales का value क्या आएगा सर 1940 into में दो यानी 3880 और आपका खर्चा कितना हो रहा था 2283 तो इनके बीच का जो difference होगा उसे gross profit बोल दो या कुछ भी बोल दो तो यह तो मैं अलग से बोल रहा हूँ कि examiner ऐसा एक point डाल सकता है तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है घवराना नहीं है यार हमने तो leafo-fifo सीखा examiner तो GP पूछ रहा है बेचके तो simple सी बात आपको quantity total करना है और उसके इसाफ से बता दोगे यहाँ पर जो है आपका पूरा simple सा एक format किया यह किस से किया हमने फीफो से इसमें किसी को doubt है अभी तक तो बताओ फिर हम इसी सवाल को same सवाल को leafo से करेंगे फिर same सवाल को weighted average से भी करने वाले हैं पहले इसमें किसी को doubt इसमें कोई doubt है तो बताइए फटा फट देखिए झाले हम उड़िया तो इसमें इसमेंया पर फटल कोई धर फिर फिर्ट शवता कि समेंस्वाओे जयाओ दो झाले हम इसमें किस तो देता है वह सोड़ झाल झाल जी बताइए सर्ड डारेक्ट टेक्समेंस दोसों कहां से आया ओहो ये मैंने अपने मान लिया था ये जितने भी मैंने कुश्चन लिखे न ये मैंने माने हैं सवाल के पार्ट नहीं था कुश्चन में कहीं गीवन नहीं था COGS प्लीज रिपेट COGS होता है cost of good sold जो आपने समान बेचा है उसका cost कितने का पढ़ा हम आगे पढ़ने वाले हैं COGS तो cost कितने का पढ़ा सर simple सी बात है एक तो cost और plus direct expense COGS का formula होता है आपका total cost और plus में direct expense उसे क्या बोलते हैं COGS बोलते हैं एक तरीके से तो बस जो भी आपका cost होगा उसमें direct expense जोड़ेंगे तो COGS हालाकि COGS का formula थोड़ा अलग होता है क्या होता है opening stock plus purchase minus में closing stock plus direct expense होता है लेकिन यहाँ पर ऐसा होगा नहीं कुछ opening और कुछ closing तो finally हमारा total करके यह निकाल सकते है चलिए इसी सवाल को noting एक बार ही कर लेना ठीक है इसी सवाल को किस से करके try करते हैं एक बार आप भी फॉर्मेट बनाईए और मेरे साथ साथ करिए गाए गाए मैं भी देखो मैं चाहूं तो copy कर सकता हूं लेकिन मैं फिर भी आपके लिए यहाँ पर करके दिखाऊंगा ताकि आप भी फॉर्मेट बनाए आप भी एक बार फॉर्मेट बनाईए साथ के साथ आप भी आप करिए बनाईए साथ कर दोची आपके लिए यहाँ आपके लिए लिएगाँ तो इसको स्केल से बनाना करेंगे करेंगे इस पर डिसकुस कुछ नहीं हो और सेम बात होती है जादा फरक नहीं रहता हमारा इसमें कभी डिटेल में करेंगे इस पर डिसकुस बाई जल्दे बनाईए मेरा फॉर्मेट बनने वाला है ऑफलाइन में जितने भी बच्चे बैठें सबका रेजिस्टर जरूर चेक करूँ आज फिर बेज मुगा धर बढ़र चेक कर साइसे का रेजिस्टर प्रप्चे जरूर लुगा धर रेजिस्टर बच्चेक भी बच्चे कर सकते हैं इसमें बच्चे कर दिसंग मुगा है याद तंडम लगवाँ जसुग धर जसर चेक कर डितने देने पार इस दोटrias झाल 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 पहले हमने किया था फीफो अब कर रहे हैं लीफो ठीक है न पहले फीफो कर लिया था अब लीफो करते हैं चलिए कर लिया फॉर्मिट तयार अब देखिए पहला पॉइंट कहता है एक जैन को रिसीव किया कहानी एक बात ध्यान रखिएगा बैलेंस भी कह सकता है एक जनवरी को हमारा बैलेंस पड़ा हुआ है तो बैलेंस पड़ा रहेगा तो ये भी ब्लैंक रहेगा ये भी ब्लैंक रहेगा ठीक है जरूरी नहीं है कि हर बार यहीं से स्टार्ट होगा कई बार सवाल में उपर कह सकता है balance लो बैलेंस वाला हमारे क्या होगा starting एक date को हम यहाँ पर क्या लिख देंगे balance bd और ये सारा हमारा blank रहेगा बस balance वाले column में आ जाएगा ठीक है चलिए receive एक gen 1 2003 तो एक gen फिर से हमने रिसीव सर कितने क्वांटिटी एक हजार एक रुपए वाला हजार बचा सर एशू में कुछ नहीं होगा एक हजार एक रुपए याने हजार जैन दस को भी रिसीव किया है हमने जैन दस को रिसीव सर कितने रुपए का रिसीव किया दो सो साथ यूनिट एक रुपए पांच पैसे तू सेवेंटी थ्री ये हाइफन रह जाएगा अब दो तरीके के समान होगे हमारे पांस सर कुछ फरक तो ही नहीं पहले जैसा ही है अभी फरक दिखेगा अगले पॉइंट पे चलते हैं जैन बीस को इशू कर दिया बीस जैन को इशू कर दिया सर जो बीस जैन को हमने इशू किया है न कितने यूनिट इशू किये हैं? साथ सो तो ये खाली रह जाएगा साथ सो इशू किया method of leafo leafo का मतलब जो सबसे last में आया है सबसे last में आया है का मतलब नहीं वाला तो आपके सामने दो तरीके के stock है एक पुराने वाला एक नहीं वाला तो हमें कितने यूनिट इशू करने हैं सर साथ सो तो अगर हमें सात्सो करने तो सात्सो में सो पहले नहीं वाला निकालो सर तो नहीं वाला कितना निकलेगा 260 तो साथ और रुपए 105, 273, और बाकी और कितने करने साथ सो में 3040, 440, क्यों? अच्छा, 440, तो अब करने हमें 440, एक रुपए वाला ये आ गया 440, अब हम देखेंगे बैलेंस, तो बैलेंस ये वाला थोड़ी बचेगा, ये तो बिग गया, यानि निकल गया, इसी में से ब बचा होगा हमारा कितने 560, और ये एक रुपए वाला है 560, मैं फरक भी दिखाता जाओंगा, कि आप देखेंगे पहली दो एंट्री में यहां भी सेम था, लेकिन जब हमने ये वाला इसू किया था, तो यहां पर दो तरीके के वराइटी बचे थे, और दोनों का अमाउं में कभी भी नहीं दिखेगा, हमेशा दिखेगा कहां पर इसका इंपेक्ट, इशू प्राइस के अंदर, ठीक है ना, इसका प्राइस का इंपेक्ट दिखेगा इशू में, चलिए सर अगले डेट पर आ जाते हैं, फिर से 21 जनवरी को रिसीव किया, 21 जैन को आपने रिसीव किया, कितने रिसीव किये हैं, 400 यूनिट, कितने रुपे वाला, 1.15, कितने हो गए, 460, कितने हो गए, 460, सर ये तो ब्लैंक रह गया, अब मेरे पास दो वराइटी हो गए, एक 560, एक रुपे वाला, एक 460, 1.15 बाला, इसका कीमत हो गया, 560, इसका कीमत हो गया, 460, मैं इसको थोड़ा उपर कर देता हूँ, क्योंकि यहां कोई जुरत है नहीं, हाला कि, इसको मैं उपर कर देता हूँ, चलिए, हमने कहां तक कर लिया, सर 21 तारिक तक, 22 तारिक को भी रिसीव किया है, हमने, 22 तारिक को जो रिसीव किया है, कितने रिसीव किया है, सर रिसीव किया है, हमने 300 यूनिट, कितने रुपे वाला, 1.25, कितने रुपे का, 375, अब हमारे पास 3 तरीकी के वराइटी, 560, 400, 300, एक रुपे, एक रुपे, पंदरा पैसे, एक रुपे, पच्छिस पैसे, तो 375 रुपे का, 460 रुपे का, और 560 रुपे का, जिसको दिक्कत होना, रोग लेना यहां पर, कि भाईया, यह समझ में नहीं आ रहा, नहीं तो फिर तो आगे बढ़ने के बाद फिर, यहां तक किसी बच्चे को दिक्कत, आगले पॉइंट पर चलते हैं, अब इशू किया है, अब फरक दिखना चालू हो जाएगा, इशू जो हमने किया है, कब किया है सर, यह किया है, जैन, 23, तो 23 जैन को इशू किया है, इशू किया है, तो उस सिचुएशन में यह तो रह गया, ब्लैंक, नहीं, हाँ, अब इशू वाले में आ जाते हैं, तो हमें कौन सा पहले बेचना है, पहले 300, क्योंकि हमारा कौन सा चल रहा है, लीफो, तो पहले नए वाला बेचो, 300 वाला 1.25 गया, करना 620 है, अब 400 में स से बेचो 320, कितने वाला 1.75 हो गया, यह कितने हो गया, 368, बैलेंस जो बचा यह तो बचा ही नहीं, 400 पहले हमारा 560 तो पढ़ा हुआ है, एक रुपए और 400 में से भी 320 चला गया, तो 80 पढ़ा हुआ है, एक रुपए 15 पैसे, तो यह 560 और यह कितना हो गया, 92 23 तारिक के बाद 24 को 240 और इशू कर दिये, 24 जैन को 240 और इशू कर दिये हमने, सर जो 240 इशू किये हैं हमने, तब हमारे पास दो तरीके के स्टाक है, अब पहले तो 80 यह निकालो, एक रुपए 15 पैसे, 240 में और कितने चाहिए सर हमें, 60 चाहिए, 100 160 उपर वाले में से निकालो, रुपए वाले में से, 160 और यह हो गया, 92 अब यहाँ पर जो बचे हैं मेरे पास 400 यूनिट, वो सरफ एक वाला बचा है हमारे पास, 400 रुपए का अब इसके बाद फिर हमने रिसीव किये कितने 500 यूनिट, हमने रिसीव कर लिए 500 यूनिट, थोड़ा रिसीव कर लिए 500 यूनिट, रिसीव कब किये हमने, 25 को सर कितने यूनिट, कितने रुपए वाला, कितने रुपए हो गये, यह तो खाली हो गया अब हमारे पास दो परकार के वराइटी है और एक है हमारे पास 501 रुपए 10 पैसे, यानि सर, 400 रुपए का समान और 550 रुपए का समान अगला आ जाता है 26 जन्वरी को, 26 जैन को आपने क्या कर दियें, सर 26 जैन को आपने इशू कर दियें, 26 जैन को क्या इशू कियें सर, एक तो आपने यह किया है पांसो कर दिया, कितने इशू किया आपने, 200, तो इसी में से निकल जाएंगे एक रुपए 10 पैसे, कितने बनते हैं, चार सो, अरे मैंने गलत जगे ले लिया, हाँ तीन सो असी, तीन सो असी, अब जो मेरे पास बचा है, चार सो पुराने वाला एक रुपए के हिसाब से चार सो, और पांसो में से तीन सो असी चले गए, तो एक सो बीस, एक रुपए 10 पैसे के हिसाब से, यह भी एक स्टेप पीछे चले गए, अच्छा, कोई बात नहीं, यह तो हो जाएगा, यह कितना हो गया, 132, अगेर मैं आप से पूछता हूँ, क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू बताईए, तो कितना बनेगा, पान सो बत्तेष, जो सवाल पूछा गया, पिछले सवाल में देखए, क्लोजिंग स्टॉक कितने का था, इस सवाले में कितने का है, तो आपका method बदलने से, unit भी देखिए चलिए, पिछले बार unit कितने थे, यूनिट कितने थे इस बार यूनिट कितने है तो यूनिट में थोड़ी फरक होगा पहले भी यूनिट इतने ही थे अब यूनिट लेकिन प्राइस में फरक हो जाता है क्योंकि हमने जो बेचा ना वो बेचने का strategy क्या था हमारा अलग था क्या यहाँ पे cogs same रहेगा नहीं अगर मैं आपको पूछूँ कि कितने unit कितने का भी चाहे बताइए आप कितने unit issue है टोटल तो unit तो same रहने वाला है लेकिन आपका जो ये total करोगे न जो unit वाले column का वो क्या आएगा completely अलगा जाएगा समझ में आ रहे बात आपको differentiate क्या है तो चलिए आपके लिए मैं इसको यहां से हटा देता हूँ अगर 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 किसी को doubt इस सवाल में बताईए दो method हमने कर लिये यह line और नीचे खिश देते हैं जिसको दिक्कत होगी दो method कर लिये हमने selling and distribution expense इसमें किसी को doubt है तो बताईए नहीं doubt किसी को सारा समझ में आ रहा है हमने लीफो का भी देख लिया और फीफो का भी देख लिया इसके बाद हम एक सवाल और देखेंगे वेटेज का वेटेज के अंदर क्या फरक रहेगा अभी हमें पता चल जाएगा वेटेड एवरेज लास्ट मेथड है हमारा वेटेड एवरेज फिर इसके अंदर वेटेज वाले की बात करेंगे अब चलिए एक बार और फॉर्मेट बनाईए नोटिंग आपको पीडिएफ मिलेगा आज सारे बच्चों को फॉर्मेट जो मैं बोल रहा हम ना बनाईए यह देखूंगा मैं कुछ बच्चे समेस्टर फॉर्में कहते हैं कि सर ये तो पहले करा था हमने समेस्टर वन में क्या सेम वही है ये तो मैं कहता हूँ जी बिलकुल सेम वही है बस इसका एक सेकिंड पार्ट है वो एक्स्टेंशन हो जाता है मतलब वह तो टॉपिक ही या लग हो जाता है मतलब वही है झाल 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 बिलकुल गुश्चिन प्रेक्टिस के लिए मिलेंगे प्रेक्टिस के लिए भी मिलने वाला है अब करेंगे वेटेड एवरेज से अब जो करने वाले हैं वो है वेटेड एवरेज कहानी वही सवाल वही अब वेटेड एवरेज में देखना क्या होगा लीफो और फीफो से बिलकुल अलग होता है हमारा वेटेड एवरेज जैन वन में हमने रिसीव किए हजार यूनिट फर्स जैन को हमने रिसीव किए हजार यूनिट और बैलेंस में भी बचा एक हजार यूनिट बैलेंस में भी आएगा फिर से हमने जैन टैन में खरीदा हमने दो सो साथ यूनिट ध्यान दीजिएगा दस जैन को फिर से रिसीव तो सो साथ यूनिट वन रुपीज जीरो फाइब टू सेवेंटी अब बिलकुल ध्यान दीजिएगा फरक यहां हैगा अब हमें एवरेज करना है यानि ना तो लीफो चलेगा ना तो फीफो चलेगा लीफो फीफो में हम हर स्टॉक को अलग अलग इसलिए लिखके चलते थे क्योंकि हमें प्राइजिंग ये देखना था कि पुराने वाले को पहले बेचना है या फिर नए वाले को बाद में बेचना है ऐसे करके चलते थे अब यहां पे ऐसा नहीं है भी या जो एवरेज प्राइज हैगा बेच दो तो सबसे पहले जो अब यूनिट होने वाला है ना बिल्कुल ध्यान से देखना एक हजार और दो सो साथ तो पहली बात तो बारा सो साथ यानि यहां पे यह नहीं पता चलने वाला कि कौन से यूनिट कितने रुपे में खरीदा गया था अल्दो आप यहां से तो पता कर सकते हो लेकिन इस बैलेंस से नहीं पता चलेगा लेकिन पिछले वाले सवाल में देखो तो balance से एक और each and everything पता चलता था ये इतने का खरीदा गया ये इतने का खरीदा गया लेकिन इस वाले में ऐसा नहीं पता चलेगा mix हो गया और अब क्या होगा पहले हमारे 273 थे अब हमारे 1000 हैं तो पहले 273 और 1000 तो ये हो जाएगा 1273 यानि जिस तरीके से unit जुड़ा है वैसे ही price भी जुड़ जाएगा पहली बात यानि unit को भी जुड़ेंगे और price को भी जुड़ेंगे इसके बाद क्या होने वाला है इसके बाद हम divide कर देंगे सर इन दोनों के बीच में डिवाइड जब करेंगे तो क्या आएगा यानि 1273 को डिवाइड कर देंगे 1260 से 1273 को डिवाइड कर देंगे 1260 से तो एक unique rate हमें पता चलेगा सर और rate क्या पता चला हमें 1.01 यह rate आया हमारे पास निकलके पहले देखो अब यह rate आपको receive में कहीं भी नहीं मिलेगा ना तो 1 है और यहाँ पर 1.5 है तो यहाँ पर क्या है हमारा 1.0 multiply करोगे ने तो हमेशा same आ जाएगा हाँ मैं कहूंगा अगर आप शायद multiply करोगे ने तो कुछ का फरक आ सकता है reason being कि friction वाले point को हमने छोड़ दिया तो इसकी tension मतले ना सर गुणा करने पर तो आई नहीं रहा दो चार पांच रुपे का फरक रहेगा वो okay है ठीक है कोई दिक्कत नहीं है पहला difference आपको दिख गया फिर से हमने क्या खरीदा और इशू कर दिया फिर से हमने क्या करा इशू कर दिया जैसा ही हमने इशू किया अब देखिएगा इशू में कब करा सर इशू हमने 20 तारिक पीस जैन को सर इशू कितने यूनिट किये हैं सर यूनिट मैंने 700 अब देखो टैंशन ही नहीं है सर 700 लिखा और रेट 1.01 ध्यान दिजिएगा अब मल्टिप्लाई कर दिजिए कितना आ रहा है इसको अब यहां देखिए लीफो और फीफो इंपेक्टिड होता है इशू वाले कॉलम में एवरेज इंपेक्टिड होता है बैलेंस वाले कॉलम में दोनों में फरक समझ में आ रहा है अपको सर अब बैलेंस कैसे निकालेंगे बैलेंस में 700 में से निकल गया तो सीधा क्या लिखोगे 560 कितने वाला 1.01 अब मैं यह नहीं कहूँँगा इसको मल्टिप्लाई करो फिर मिसमैच हो जाएगा आप इन दोनों को डिफ्रेंस लो कितने आएंगे 1273 माइनस 707 566 का आएगा और आप मल्टिप्लाई करोगे ना तो क्या आ रहा है मल्टिप्लाई करने के बाद दे बताना पॉइंट 4 का डिफ्रेंस आ रहा है तो भाई एक से पांच दस दस रुपए तक का डिफ्रेंस इसमें वेलिड है आएगा इसमें डिफ्रेंस आपका कई बार चलिए अगले पॉइंट पर चले जैन 21 रिसीव 400 यूनिट अब फिर से रिसीव कर लिया 21 जैन को जब आपने रिसीव कर लिया 400 यूनिट 400 यूनिट कितने वाला 0.15 यानि अब देखो बदलाओ यहाँ फिर बदल जाएगा सर 560 और 400 सीथा आएगा आपका 900 अब रेट को भी जूड़ेंगे हम 566 और 460 कितने होंगे 566 और 460 प्लस करके बताईए 1026 अब नया रेट आपको बताना है कैसे बनाओगे रेट इस 1026 को डिवाइड कर दोगे 960 से कित क्या रहा है रेट हमारा 1.06 सिर्फ 7 ले सकतो मैंने का पॉइंट का फरक चलेगा कोई दिक्रत नहीं है अगले पॉइंट पर चलता है 22 22 ने रिसीव अगे रिसीव्ड वो ही कितने कितने रुपे कितने रुपे का अब बैलेंस बताईए मैं बैलेंस नहीं बताऊँगा आपको bright मैं सभी से पूछना चाहूँगा जितने बच्चे भी live में है जितने बी बच्चे लाइव में है सभी बताएंगे balance का rate क्या है और offline जो बैठें वो भी बताएं balance का rate क्या है वन पॉइंट एक answer आया 1.22 वन पॉइंट वन वन देखते हैं और बच्चों का क्या रहता है 1.11 वन वन तो लाइन लग गई बच्चों के 1.11 सभी बच्चे 1.11 वाले हैं यहां पर चेक कर लेते हैं कैसे निकलेगा सर 960 और 300 1260 375 और 1026 1401 डिवाइड करेंगे तो तो सर यह सवाल बिलकुल जिसने भी 1.11 बोला उसका आंसर जिसका आया भी खीक है उनका आंसर चलिए इसको उपर कर दें अरे यह लीजिए देखिए यहां देखने की कोई अवशक्ता है नी इसलिए मैंने इसको यहां लिख दिया सिर्फ सवाल ही तो देखना है इससे उपर लेयर पे लिया है टॉप लेयर पे बात खताँ यानि मुझे न कई बार न ये वाला आसान भी लगता है लेकिन अगर आपके एक्जाम में कैल्कुलेटर चीन लिया जाए तो हालत खराब हो जाएगी इस वाले में ठेक है न पहले वाला लीफो फीफो तो चलेगा लेकिन इस वाले में कैल्कुलेटर ले लेना है तो फिर मुझे लेकिन क्यूंकि हर बार हमें रेट निकालना है फिर मल्टिपलाई करना है वो दिक्कत रहेगा चलिए सर हम आगए जैन 22 के बाद जैन 23 की बात करते है जैन 23 में इसू कियें 600 यूनिट ये बड़ा मज़ा आता है इसमें इसू करने में इसू कियें बड़ा मज़ा सी कितने कियें कुछ सोचना ही नहीं है 620 लास्ट वाला रेट उठा के फटा फट कितने आएंगे 688 लिख देता है अब बैलेंस निकालने में इसमें थोड़ा सा है 1260 में से 620 माइनस करेंगे 1260 में से 620 की ये भी कॉन्टिटी है 640 1.11 इसके डिफरेंस लेके कर लेंगे ये वाला और 1401 के बीच का डिफरेंस 700 712 देखो इसका नाम जब आता है न 13 चलो 12 कर दिया तेरा आएगा चलो फिर से इसू सर फिर से इसू इसू के अंदर तो मजा ही कुछ और है अब कितने इसू करें 240 1.11 बताईए 266 बचे कितने माइनस कर दो 444 बचने क्या बचने मैं तो डारिक मल्टिप्लाई कर दिया आप बताईए 47 तीन रुपे के फरका रहा है सर अगला 25 तारिक क्या करा है रिसीव रिसीव वाला थोड़ा सा कॉंप्लिकेटेड है 501.1 550 बैलेंस को निकालते हैं सर बैलेंस निकालते हैं 900 और 500 तो 900 और 550 और 447 कितने होंगे 900 97 997 रेट आपको निकालना है बच्चों निकाल भी दिये क्या कितने आरें रेट 1.10 1.10 चलिए अगले पॉइंट पर आ जाते हैं जैन 25 के 25 कर लिया ना हाँ जैन 26 अब यह कम जगह भी कम ले रहा है मैं देख रहा हूं यहां पर है ना वहां पर छोटा भी करना पड़ा है यहां तो जगह बचेगी का उल्टा तो इशू में कितने कर रहे हो सर 380 यह रहा 380 1.10 कितने होंगे 418 अब माइनस कर दो 380 कितने बचेंगे 900 में से 380 है तो 520 1.10 कितने बने 579 अगेन आपसे इसमें पूछा जाए क्लोजिंग स्टॉक का वेल्यू बताईए तो 579 यूनिट में बदलाव नहीं होगा यूनिट देखो आप 3 का चेक करते हैं पहले वाले यूनिट में कितना आ रहा था 575 आ रहा था रुपए दूसरे वाले में जी आया हमारा 532 और तीसरे वाले में तो तीनों में रेट क्या हो जाता है क्लोजिंग का अलग हो जाता है तीनों में आपका कॉस्ट अफ सेल्स अलग हो जाएगा तीनों के अंदर आपका और प्राफीट वगरा कुछ निकालने को बोल अचै तो से बसे आप जitने बी यह बीब आपका perpetual है ये भी आपका perpetual है ये भी आपका चलेगा. मतलब ऐसा तो नहीं है. बाकी फ्रिक्वेंटली है. प्रियोडीक में तो एक दिन बांदेगा. एक साथ चौधा ऐसे. वो प्रियोडीक हो गया. मतलब फिक्स इंटरवेल रहेगा. यहाँ पर इंटरवेल ऐसा कोई fix नहीं कई बार मान लेते हैं कोई छुट्टी उट्टी हो गई होगी तो इसलिए ऐसे कर दिया इसने otherwise आपका ये perpetual ही रहेगा चलिए यहां तक बताईए किसी को कोई doubt कि सुटाओ कर दो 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 होगी तो इसलिए वाइप मत बताईएप्स सबी बच्चों का क्लियर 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 कुछ बच्चे आप जोईन हो रहें बताओ देखिए कहां तक चलता है आज चप्टर खतम नहीं है चलिए नेक्स पार्ट मैं फॉर्मिट बना लेता हूं अब भी फॉर्मिट बनाईगा बड़ा चोटा सा सवाल है इसमें लास्ट पॉइंट जो है ने टेन अप्रेल को कहता है नोटिस शॉटेज टेन यूनिट तो यहा वाला पार्ट आ गया अभी तक पिछला कोश्चन जो था सिंपल था अब सॉटेज को कैसे डील करना है वो देख लेंगे ठीक है ना लेकिन सॉटेज वाले में एक बात ध्यान रखेगा सॉटेज किस डेट पर हुआ वह भी आपको कंसिडर करके चलना है तो चलिए अभी आपको बना लूँ इसके बाद प्रियोडिक वाले कोश्चन करेंगे अगर कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर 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 झाल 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 सीधा बैलेंस में आ जाएंगे 500 यूनिट और कितने वाला कितने हो गए एक हजार मैथट चल रहा है मैं सिर्फ मैथट लिख देता हूँ कितने दस हजार एक जिरॉर लगाना झाल झाल यह जाटरो जाटे सिर्फ सब्ध यहां यहां लीफो फीफो तो पता ही नहीं चलेगा क्योंकि हमने पास एकी स्टाप यहां तो हमने चे तारिक को इसू कर दिए छे अप्रेल को चे चार और हमने इसू किया कितने unit की हैं हमने issue 300 तो लीजिए 300 unit issue तो 20 वाले ही होंगे तो बचे कितने दो पहली entry में बताईए किसी को doubt पहली entry में किसी को doubt पहली entry में किसी को doubt नहीं चली आगे तीन अप्रेल को फिर से issue कर दिये 200 unit यानि यह stock खतम ही कर रहा है कितने unit 220 तो 4000 के चले गए और आगे क्या कहते हैं तो हमारे पास balance जीरो क्योंकि जो चे हमारे पाइस 500 थे देरे देरे करके हमने बेची दिये आगे यहाँ पर आपको date भी ध्यान रखना है अब यहाँ पर किस अप्रेल को हमने इसू किए अब देखेगा ध्यान दीजिएगा ध्यान दीजिएगा एक अप्रेल को 500 था मैं जो बताना चाहरा हूं कुश्चन इस तरीके के होगा एक अप्रेल को 500 था अप्रेल इसू कब किये फिर से तीन अप्रेल को फिर इसू किये हमने ठीक है तीन अप्रेल को फिर हमने इसू किये और फिर परचेज भी हमने कब किये 22 इस परचेज को हमने इसू कब किये हमने चार अप्रेल को यानि यहां पर डेट कुछ मिक्स है यानि आपने पहले एक के बाद क्या डेट आएगा पहले आप purchase जो date आए का उस date के हिसाब से चलना है एक के बाद देखो purchase कब किये आपने तो examiner ना ऐस तरीके के सवाल में confusion यहां कर सकता है तो आपको date के हिसाब से चलना है ना कि जो time से दे रखा है वो करना है समझे बात आप तो अब देखा जाए तो हमारा जो यह वाला issue है हो जाता है यह क्या हो जाता है गलत क्योंकि एक तारिक bias 6 तारिक 6 तारिक के बाद कौन सा issue है हमारा तीन तारिक वाला है तो यहां पिए क्या हो जाता है थोड़ा सा गलत क्या करने वा आँम पढ़ी सीधी सी बात है अब date के अशाब से चलेंग तो पहले ayam i kiaaf Śowin बढ़ पहले एक के बाद तीन तारिक को हमने क्या कर लिया है परचेज लेकिन ध्यान दे तो तीन तारिक को हमने क्या करा हुआ है इसू अब आपकी इच्छाई के कौन से करना चाहते हैं इसू करना चाहते हैं इसू परचेज करना चाहते हैं परचेज तो मैं पहले इसू करना कब तीन तारिक को कितने इशू की हैं तीन तारिक वाले इसके डेट को मैं सरकर कर लेता हूं याद रहेगा कि अब तीन तारिक वाला इशू जो है कि दोस्तों कि चार हजार अब कितने बचे हैं अब तीन को ही पर्चेश कर लिया यानि रिसीव कितने यूनिट रिसीव किये कितने रुपे वाला कितने आगे बताईए तीन अजार तीन सो क्योंकि हमारा मैथड लीफो या फीफो इसमें लीफो कह रहा है तो हमें सारे स्टॉक को अलग अलग रखना पड़ेगा यानि तीन सो भी हमारे पास और डेड़ सो भी है तीन सो हमारे पास रिट है 20 और ये है ये छे हजा और ये 39 अब चार को क्या कहता है ये फिर से 4 को इसने अब धियान से देखेंगे, तो कहता है कि हमारा चार को इशु किये आपने सौ, तो अब तीन के बाद तो कौन सी तारीख आएगे आपके चार, कर देते हैं, जी चार को हम इशु सा, चार को कितने युनिट इशु किये हमने सौ यूनिट, ये तो ब्लैंक हो जाएगा सो अब मैथट देखिए कौन सा है है लीफो लीफो में क्या होता है सर नए वाला सबसे पहले बीचिये तो हम किसमें से निकालेंगे डेड्सवाले में से यानि 22 वाला चला गया 22 का अब हमारे पास जो बचा वो 300 वाला बचा 20 के हिसाफ से और पचास वाला बचा बाइस के तो यह तो हो गया हमारा 6,000 और यह हो गया है यहां तक समझ में आ रहा है आपको चलिए सर चार के बाद step by step चलना है चार के बाद क्या आता है पांच क्या पांच तारीक को कोई issue किया नहीं किया पांच तारीक को क्या कर रखा है purchase तो पांच तारीक को हम purchase कर लेंगे यानि receive चार को एक और है कहा है चार को अच्छा नहीं यह आपका डेट सो का कहता है कि परचेज किया था आपने 3 अपरेल 22 का और इसूड ओन 4 अपरेल और यह रहा 4 अपरेल को जो इसू किया है ना इसने इसके बात चल रहे हैं हाँ पर यानि यहाँ पर 4 को इसू भी फिर से करें इसने पहले इशूट का डेट आ गया सर कितने इशू की हैं सौ यूनिट ये देखे चार सौ उपर कर दिये मैंने इशू कहता है जो हमने इशू किया है न यहाप को इसी में से इशू किया है यह कहना हुए कि आपको तोड़ा सा किलियरेटी को करें एक वैसे भी है इसी में से को किया है वो ही बता रहा है यह leaf of method है आपका help कर रहा है वो कि आपके जो issue चार तारिक होंगे वो इसी में से ही होंगे ठीक है ना समझ मैं ही बात आपको तो सर यह double लिखवा दिया आपने इसे मिटा दे चार के बाद क्या आएगा हमारा पांच पांच चार को हमने क्या कर रखा है रिसीव कितने की हैं हमने और कितने वाले कितने हो गए अब हमारे पास variety of stock तीन तरीके के हो गए तीन सो पचास दो सो यह बीस वाले बाइस वाले पच्चिस वाले पांच हजार ग्यारा सो छे हजार मैं इसको अब उपर कर देता हूं अगे कि हमें जो stock चाहिए यहीं का चाहिए चलिए अब चार के बाद पांच के बाद हम आएंगे चे अब चे को हमने इसू भी किया है चे को हमारा return to store भी 10 unit हुआ है ठीक है न अब इसका कहने का मतलब है भाईया जो 200 unit हमने तीन तारिक को जो इसू किये थे न वो वाले return आए है समझ रहे हो जो मैंने 200 इसू किये थे तीन तारिक को यानि इस वाले से return आए तो rate वहां से match करेंगे कि जो written है वो rate वाला हम रख लेंगे सबसे पहले हम देख लेते हैं चे तारिक में क्या हो रहा है चे तारिक में पहले इसू कह रहा है तो इसू कर दिए हमने 300 rup اे मैंने कहा दिया इसू करें मैंने कितने unit 300 unit issue क्यों किया है तो यह आ जाता है हमारा 300 unit और हमारा लीफो है तो कैसे जाएगा ये सर एक तो 200 चला जाएगा एक 50 चला जाएगा एक 50 ऐसे जाएगा ना ठीक है तो इस 200 वाले का 25 वाला गया ये 22 वाला गया ये 20 वाला गया तो ये कितने हो गए सर 5000 और ये कितने हो गए सर 1100 और ये किसने अब यह कहां आप कौन सा देख रहो तीन सो नहीं नहीं इसने यह नहीं कहा कहता है इस टॉक इशू किया पांसो एट ट्विंटी पर सिक्स पर यूनिट एप्रेल सिक्स को इशू कर दिये तीन सो अब हमारा मेथट कौन सा चल रहा है तो हमें तो लिफो के हिसाब से चलना होगा अगर कॉस्चन में यह थोड़ी कहेगा कि आप पहले अगर मैं मान लो ओपनिंग वाले में से इसू कर देता हूं तो तो मैथड ही हमारा क्या हो जाएगा गलत हो जाएगा समझे रहे हो बात आप तो हमें तो अपने मैथड के हिसा चलिए Sir अब बचा कौन सा है हमारा इस 300 में से बचा हुआ है सिर्फ हमारा 1200 और 20 वाला यानी 5000 थे टारिक को एक और एंट्री रिफंड कहता है चे तारिक को क्या कहता है रिटन हुआ कौन से वाले connected है यह दो सो वाले से connected है जो कि हमारा return हुआ तो return जब होगा ना तो हमारे पास समान वापसी आएगा तो return को हमेशा as and receive के तरीके से treat करना है कि जब वापस आएगा तो हमारे go down में stock बढ़ जाएगा तो receive ही हो रहा है तो मैं यहां लिखूंगा return कितने unit? 10 unit अब आपको check करना है 3 तारिक वाला 3 तारिक वाला rate से क्या आया था हमारा? 3 तारिक वाला rate क्या issue किया होगा हमने? वो देखना पड़ेगा तो 3 तारिक वाला rate हमने क्या issue किया है? 20 रुपे से किया है, ठीक है न? तो 20 वाला देखेंगे हम तो 20 रुपे के हिसाब से वापसी आगे यानि सर 2000 का 2000 का होगे न अब चेक कर लेते हैं सर ये भी 20 वाला है तो अब सीधा मर्ज करके भी लिख सकते हो आप यानि 260 और 20 और ये आजाएगा हमारा 7000 नहीं ये 200 आएगा ये 200 आएगा ये आएगा 200 कितने आगे बताओ बावन सो मैं दुबारा रिपीट कर देता हूँ एक बाल सबसे पहले हमारे पास ओपनिंग में बैलेंस था 520 रुपे वाला उसके ब्रैकेट में कहता है कि भाईया मैंने 6 अपरेल को 300 इशू किया ये कभी भी नहीं कह रहा कि ये ओपनिंग में से किया है बस बोलत 6 को इशू किया है तो भाईया पहले वाले बैलेंस को लिख लिया तो मुझे जो सबसे पहले दिखा मैंने वो कर लिया ठीक है न तीन तारिक को माल लेते हैं तीन तारिक सुभे का एंट्री था एक तीन तारिक साम की एंट्री था तो पहले मैं सुभे वाला करूँगा फिर कौन सा करूँगा साम वाला तो तीन तारिक को मैंने पहले इसू कर दिया फटा फट उसी में से कहता है छे तारिक को इसमें से रेटन आया है दस यूनिट तो जब छे तारिक की एंट्री करेंगे जो कि मैंने यहां पे कर दिया दस यूनिट रेटन आया है उसी रेट से कर दिया जिस रेट से इसू था त फिर कहता है 100 unit और 7 को फिर और 100 unit issue करता है तो पहले तो मैंने क्या करा 4 तारिक को issue कर दिया उसके बाद तो पहले 5 तारिक आएगा 5 तारिक को receive किया फिर 6 तारिक को मैंने क्या किया issue किया फिर 6 तारिक का मैंने return लिया अब number किस तारिक का आने वाला है हमारा 7 को अब 7 को क्या ती दो आको तो साथ рук को एको स्क्राइख कर दिया है कि हो मैं कि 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 तो growing तो बंट डिकन बसी बात इसी में से लिक़ेगा तो 2,000 कितने बच्छे हैं हमारे 160 कितने रुपए 20 ृपए तो कितने 22 कि अ कि कि अब इसके बाद क्या कहता है हमने परचेस के बाद इशू कहता है इशू हमने आठ तारिक को और करे थे इशू पचास रुपे के साफ से क्यानि सर इसके बाद पचास यूनिट आठ चार को फिर से हमने इशू कर दिये कितने पचास यूनिट तो कौन सा होगा बीस और यहां पर आजाएगा हमारा कि कितने पचास चलेगे तो एक सो बीस इसको थोड़ा सब चलिए इसके बाद क्या हुआ कि सोटेज कब आया सोटेज सर तस तारिक को एक सोटेज आया तो सोटेज को एज़ा इसू ट्रीट करना है कितने यूनिट का सोटेज यही रेट ले लेंगे बीस रुपे और यह आगे हमारे कितना दो सो रुपे अब हमारे पास जो बैलेंस बचेगा वो कितना बचेगा 90 और यह 20 वाला यानी 1800 तो अगर कोई closing stock पूछ ले तो वो closing stock क्या होगा ऐठारा सो तो सर इस सवाल के अंदर हमने क्या देखा इस सवाल के अंदर हमने यह देखा कि सर अगर सोटेज होगा तो वो normal issue के तरीके से treat करना है रिटन अगर आता है तो उसको रिसीव के तरीके से ट्रीट करना है लेकिन रिटन वाले केस के अंदर क्या ये 100 आएगा अच्छा 100 लिख देता है लीजिए यानि सर अगर रिटन हुआ तो रिसीव के जैसा सौटेज हुआ तो इसू के जैसे सौटेज के अंदर आपको rate का खयाल नहीं रखना के किस rate का जाएगा लेकिन return वाले में rate का खयाल रखना है कि कौन से तारीक वाला return आए examiner बताएगा मानों examiner नहीं बताथा कौन से तारीक का return है बस बोल दे return 200 unit हो गय है अब ये बताई नहीं रा कि बताइए कोई डाउट इसमें चे तारिक में 260 कैसे आया चे तारिक में 260 अच्छा ये देखे आप आपके पास टोटल कितने थे 200 ये भी बिग गए 50 ये भी बिग गए 260 का है 250 है अच्छा रिफंड आ गया ना रिसीव हो गया रिटन आया तो पहले 250 था दस ये वाले जोड दिये 260 आप चाहो तो अलग-अलग कर दो क्यूंकि इसका रेट दोनों का सेम ही था ना इस दे मैंने मर्ज करके लिख दिया उसको रुकिये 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 सर रिटन ओफ वाला फिर से बता दो रिटन ओफ वाला कुंसा है रिटन ओफ नहीं है वो रिटन आया है मेरे पास रिटन का मतलब अब देखो सिंपल सी बात है ये फैक्टरी है और ये आपका go down है और ये आपका showroom है तो return कहां से आया होगा यहां से return आया होगा आप पास तो जिस rate पे आपने इसको भेजा होगा उस rate को check करके वापसी ले लो जब आप इसको दे रहे थे तो issue था जब आपको पास आ रहा है तो आप क्या कहोगे यानि आपके पास factory से आये चाहे return आये रिसीव कॉलम में ही आएगा हमारे पास दो ही कॉलम है receive और issue का कोई return वाला कॉलम नहीं बन था हमारा आपके note देना पड़ेगा कि हम consider कर रहे हैं मुझे पहले date वाला मिला तो इसलिए मैंने वो करा सेम डेट वाले में यह आपको treatment जैसे भी कर लो मैं चाहा रहा था कि पहले मैं purchase आपको लगता है purchase कर यह नूट डाल दीजिए हाँ सर्टेज के case में 120 इशू नहीं होंगे क्या अगर 10 की shortage है तो नहीं नहीं shortage वो आप पैसे मतलो के shortage पढ़ गया बच्चे ने क्या करा इस में से 10 था और 10 का shortage 120 नहीं जितना shortage बोला जाएगा उसी को इशू किया जाएगा अब प्रियोडिक वाला एक रहता है चोटा सा टॉपिक है एक ग्रॉस प्रॉफिट का रहता है एक प्रियोडिक का रहता है चलें प्रियोडिक वाले टॉपिक पर लीजिए मैं इसे नीचे कर देता हूँ चलिए एक और कुश्चन थोड़ा ध्यान से पढ़ना थोड़ा सब मैं सब हो गया एक कुश्चन मैं सब मैं प्रॉपिक वाल गुच्चन थीचे 요ा एक स्वीचे क槍षका लेक पर खम्रेप है तंद यद बंद अगला मेथड है हमारा प्रियोडिक मेथड में क्या होता है कि हम सबसे पहले सारा स्टॉप को इक खटा कर लेते हैं पहले हमारे पास रिसीव होगा फिर उसको एक-एक करके हम step by step इस्टेप इस्टेप करते हैं perpetual में same date पे होता है, यहां पे ऐसा नहीं होगा, है बिल्कुल same concept, बस हम क्या करेंगे, इसमें SH कोई specific format नहीं है, क्या कहता है question में, a company, आपका state first gen 2013 को started on purchase raw material 2013 में, इसने जनवरी में खरीदा, फिर फैब में खरीदा, देख रहो, time gap देखो आप, इसके बाद फिर एपरेल में खरीदता है, इसके बाद फिर जुलाई में खरीदता है, और यह फिर सेप्टेंबर में भी खरीदता है, फिर यह नेवेंबर में भ खरीदता है, अब while preparing the account 31 December, जब यह 31 December को हिसाब करने बैठा, तो इसने क्या पाया, the company had 1300 kg raw material in its go-down, यानि सर इसने 1300 इसके go-down में है, तो मतलब बेचा कितना ही calculate करना पड़ेगा, वो मैं कैसे calculate करेंगे, भी देख लेंगे, calculate value of closing stock of raw material at the end of the, जो भी year है, as per आपका first in first out, as per last in first out, as per weighted average, तो पहले मैं यहाँ पर FIFO का कर लेता हूँ, सबसे पहले few, बड़ा असान है यह, FIFO, सबसे पहले जिस जिस date पर खरीदा ना, वो date लिख लेंगे, इसका column बना देता हूँ, ताकि आसानी हो जाए आपको समझने में, वैसे column ना बनाओ तब भी चलेगा, यह date लिख देते हैं, यहाँ पर लिख देते हैं quantity, यहाँ पर लिख देते हैं rate, यहाँ पर लिख देते हैं total, ठीक है, फड़ा और gap देते हैं, चलिए सर, चलिए, यह रहा हमारा date, quantity, rate और यह total, सबसे पहले इसने खरीदारी स्टार्ट करी कब से सर, इसने खरीदारी स्टार्ट करी कब से जनवरी से, अठाइस सो किलो समान खरीदे हैं, अच्छा, दो जनवरी, सेकिंड जैन, आठ सो किलो, किलो और यूनिट, यूनिट का मेजरमेंट तो सेमी रहने वाला, कितने रुपे के हिसाफ से, तो कितने का समान हो गया, 49, इसके बाद सारी खरीदारी कर रहा है, बेचने का तो बता ही नहीं किस दिन बेचा, फिर कब करा, फैब में, 26, कितने रुपे किलो, 50, 68,000, अच्छा, 400 भी है, इसके बाद कब खरीदा, 13 एप्रेल, कितने किलो, 59, एक लाख, इसके बाद, 10 जुलाई, 10 जुलाई, कितने, 3,000, रेट, 168, इसके बाद, सेप्टेंबर, 18, कितने, 1500, रेट, 90,000, इसके बाद, 29 निवेंबर, एक हजार, रेट, 65, 65,000, चलिए, इसके बाद, खतम, बस, इतनी खरीदा रही, अच्छा, चलिए सब टोटल कर लेते हैं, देखें, बड़े ध्यान से देखें, एक ही सवाल में न सभी के आंसर दे सकते, पहले क्वांटिटी टोटल कर लीजे, कितने हैं, टोटल क्वांटिटी देख लीजे, कितने हैं, दस हजार किलो समान खरीदें, टोटल अमाउंट कर लीजे, टोटल अमाउंट कर लीजे, कितने हैं, पांच लाक पांच सो, ठीक है, यह हमने एक चार्ट बना लिया, अब हम पहले फीफो वाला अंसर देंगे, फिर लीफो वाला और फिर बेटेज, पटा-पट से हो जाएगा यह, ज्यादा टाइम नहीं लगना, अब लेकिन सबसे पहले हमें यह कैलकुलेट करना पड़ेगा यहां, कि भाईया हमने सेल्स कितना किया, तो परचेज आपको पता है सर, कि परचेज आपने एक लाक किलो खरीदे, और आप बोल रहे हैं, सर, क्लोजिंग में हमारे पास है, कितना है क्लोजिंग में, तेरा सो किलो, तो बाकी क्या हुए, यह दस हजार एक लाक गलत बताए है, अच् asana यह 10,000 स्वारी, 10,000 में से 1300 closing है तो बचे कितने ये क्या है हमारा sold पहले तो आप ये देखे sold मैंने कैसे निकाला समझ में आना चीए sold कैसे निकला है देख लेजिए आप सिधी बात है भई 10,000 किलो थे 1300 बच गे तो बाकि बेच दियोंगे है ना अब जो आपने 87 बेचा है अगर लीफो के हिसाफ से बेचा होगा तो हमारा लीफो में सबसे पहले ये वाला भी केगा फिर ये फिर ये फिर ये ऐसे चलेगा ना अगर फीफो होगा तो पहले ये फिर ये फिर ये फिर ये फिर ये अगर वेटे जोगा तो एक रेट निकालेंगे और उसी से सब को sold out कर देंगे और जो बचेगा हमारा वो बचेगा closing stock और हर question में पूछा गया calculate the closing stock of raw material ठीक है एक ही बार मैंने थे इसमें बाकी तो है नहीं तो चलिए फटा-फट से अब हम पहले कर लेते हैं सर पहले कर लेते फीफो तो फीफो में हम sold करने जा रहे हैं यानि issue करने जा रहे हैं यहां तारीक का कोई दिक्कत नहीं है तो फीफो में सबसे पहले 1000 यूनिट बेचेंगे टूटल 8700 बेचने है ना पहले 1000 बेचेंगे 65 के भाव से फिर 1500 बेचेंगे 60 के भाव से फिर 3000 बेचेंगे अच्छा पहले फीफो ओके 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 पहले पहले लीफो करते हैं नहीं ऐसे अच्छा नहीं लगेगा चलिए पहले आ जाते हैं फटा फटा आठ सो पासट बारा सो सत्तावन पच्छिस सो फिफ्टी नाइन पच्छिस सो के बाद तीन अजार चपन अब पंदरा सो तो नहीं बिख सकता क्योंकि यहां तक का आप हिसाब किताब लगाओगे तो कहीं न कहीं हमें इसमें से ना फंदरा सो नहीं बिखने वाले सिर्फ बारा सो बिखेंगे और वो भी 60 वाले टोटल रेट की बात करें तो हमने तो पहले कनिकाल ही लिया कि यह काम असान हो गया न कि बारा सो कि सर यह आ गया सेल्स का वेल्यू का वेल्यू कितना आ गया वो देख लो अब क्लोजिंग स्टॉक सर क्लोजिंग स्टॉक जो बचेगा बताईए क्या बचेगा इस से बारा सो यह गये ना इसमें से कुछ बचे होंगे थीन सो और यह पूरा तो क्लोजिंग स्टॉक में बचेगा हमारा तीन सो इंटू में साथ अरे तो अलग-अलग रेट है ना एक हजार इंटू हो तो शुरू में पदा चल गया तेरा सो यह रहा तो यह आगे अठारा सो यह ठारा हजार इसका टूटल बताईए इतने तीन सेंटिस और इसमें पैंसेट और थारा एटी देखे सवाल क्या पूछता है कहता है calculate the value of closing stock raw material at the end cost of sales according to दो चीजे तो cost of sales यह है और closing stock दोनों बाते हमने बता दी इनको चलिए अगला चलिए अगले point पे अब करते हैं जो आप उम्मीद और आप सोच रहते सर यह वाला कर दो वही करते हैं जो आप सोच रहते हैं कौन सा लीफो लीफो में अब सबसे पहले कौन सा bk का हमारा यह 1000万 mana 65 पिर यह पंदरह सो इंटू में 60 पिर यह तीन हजार इंटू में 56 फिर ये पच्चिस सो इंटू में 56 नहीं 69 इसके बाद अब आ जाते हैं ये 1200 है पूरा 1200 तो नहीं कर सकते क्योंकि 1300 को स्टॉक है हमारे पास इसमें से 700 कितने जाएंगे साथ सो अब बाकी इनको ना प्लस करके हिसाब लगा सकते तो साथ सो कितने वाले गए 57 सब सब का रेट ले ले लेते हैं 65 हजार पंदरा इंटू छे 90 हजार एक अड़सट एक 47 और 57 को करो वह ये गुणा तो मुश्किल है हां 49 टोटल अब 1300 बचेंगे तो इसमें से बचेगा हमारा कितना 500 यह क्लोजिंग स्टॉक है यहां क्लोजिंग स्टॉक सर पांसो इंटू में 57 और 800 इंटू में 62 यह आगे 862 तो पता है 49 और यह 28 टोटल कर दो सब का यह कौन सा चल रहा है प्रियोडिक अब देखा आपने पूरे एक साल तक काम किया साल के इंट में काम कर रहा है यह देख यह सारे सवाल आपको दुबारा भी करना पड़ेगा इस बात का ध्यान रखना तो नहीं तो भूल जाओ गया बहुत जल्दी एवरेज वाला सबसे असान है एवरेज वाला सबसे हसान सबसे पहले तो आवरेज रेट निकालना होगा इसलिए मैंने एक कॉलम बना लिए कि रेट पट से निकल जाए अब रेट जो इनके बीच में निकलके आएगा इसको इससे डिवाइड करेंगे जो कि फिफ्टी एट पॉइंट पइट फाइव आ गया तो फिफ्टी एट पॉइंट फाइव आएगा ना ये आगया एवरेज रेट है अधना अधना रहे है अधना यह गलत मत बताओ अधना अधना चलिए एवरेज कि एवरेज में आपको पता है कितने यूनिट बेचे रेट आपको पता है फिफ्टी एट पॉइंट है तोटल आगया फटाफट करो कि रेट गलत है कि कि अधना रेट आएगा अच्छा एट फाइव बस बस ध्यान दीजिये बताइए बताईए मल्टिप्लाई करके फटाफट अब एक सवाल बहुत वैलिट सवाल आए कि सर हमें एक्जाम में कैसे पता चलेगा कि यह परपेचुल है क्या है यहाँ पे भी तो वही सब्द लिखा है भाई यहाँ पे आपको ना इशू कहीं भी नहीं दिखेगा साल के लास्ट में बोल देगा इतना इशू किया इक खटा तो आप समझ जाएगा यह प्रियोड इक है कितने आगए ग्यारा हजार यही ना अब क्लोजिंग देखो यह सबसे आसान बताईए कितने 76,000 सर यह हो गया प्रियोड इक अभी तक हमने क्या करा एक बर फटा फट देखिए ज़्यादा कुछ किया नहीं है अभी तक हमने सिर्फ और सिर्फ यह तो दो सिस्टम था हमने क्या क्या देखा फटा फट देखिए मटीरियल का सिस्टम बताया यहां से आपको पता चला कि भाईया रिसीव जब हमें मिलता है फैक्टरी से इशू जब हम गोडाउन को बेचते हैं और बैलिंस का बात पता चला था इसके बाद सार हमारे जो मैथट थे इन तीनों मैथट के नाम और कुछ चीजे हमने देख ली अब इसके बाद सवाल किया बड़ा सिंपल सा सवाल था यह इस सवाल क के क्या हो जाते हैं पक्के इसमें से सवाल पूछा ही पूछा जाएगा लेकिन आपको प्रैक्टिस करना होगा नहीं तो वह बात नहीं बनेगे पहले हमने लीफो से करा फिर फीफो से फिर लीफो से फिर वेटेज वेटेज के अंदर और लीफो फीफो में फरक क्या है ली और देखा जिसमें return था और साथ के साथ आपका shortage का भी पार्ट था इसके बाद एक ये वाला भी रहता है करेंगे अभी चिंता मत करो इसके बाद क्या था हमारा periodic प्रियोडिक वाले में क्या था सर हम फटा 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 परचेस करते जाएंगे और लास्ट में बताएंगे कि इतने का हमने सेल कर दिया और सेल भी नहीं बताएगा आपको closing बता देगा या opening और closing बता देगा तो आपको calculate करना होगा क्योंकि अगर मैं sales unit की बात कर तो आप इस फॉर्मूले को put करके कुछ भी निकाल सकते किसी को कोई doubt है तो बताईए कि किसी को doubt तो बताएं फिर अगले topic पे चले हैं कि अमांट गलत है अग्या इस्शुडवाला क्या गलत है बता है 50 अच्छा इसको 500 काटते हैं कि अधिक कितना आएगा यह बताओ कितना आएगा पचास पच्छपन अधिक है अग्या इसका बढ़िक कोन कर रहा है सी कल्कुलेशन यह बताओ यह बताओ यह कितना आएगा यह पांच लाग चलिए चलिए ठीक हो गया किसी को कोई समस्य है कोई दिकत समझ में आ रहा है आपकी किताब के जो भी कोशन है मैं अलग से पीडियाफ बनाके दे दूँगा और यह वाला मैंने नोट करने का आपको समय नहीं दिया तो मैं आप सभी को यह वाला जो है पीडियाफ भेजूँगा जो कि आप पीडियाफ से क्या कर पाओगे इसको नोट कर नोट नहीं करोगे तो मज़ा नहीं आएगा इसमें ठीक है बच्चे कह रहे हैं प्रैक्टिस नीडिड परिशान हो रहे हैं सर बच्चे प्रैक्टिस करवाओ सर जल्दी जल्दी अब देखिए कल क्लासिस स्रिफ सेम वन वालों की मैं रखने वाला हूँ क्योंकि उनके एक्जाम है सेम फोर वालों का एक्जाम अभी डिले है तो कल क्लास सेम फोर वालों का नहीं लूँगा सिर्फ सेम वन वालों का लूँगा अब बच्चे ना पूरे चैट में मैं देख रहा हूँ आदे गंटे से यही परिशान हो रहे हैं कुछ सवाल सेमिस्टर वन में से भी मैंने उठाए और कुछ सवाल आपके समिस्टर फोर में से भी उठाए अब देखोगे तो सेम कुशन मिल जाएगा semester 4 में illustration number 27 मिल जाएगा कुछ वहीं से मैं अलग से नहीं करा रहा book के ही सवाल है आपके तो जो Sam 1 वाले बच्चे अपने book में chapter number 10 उठाएंगे honors में 10 है program में पता नहीं कौन सा है हमारा तो एक बार देखेंगे inventory और जो Sam 4 वाले बच्चे अपनी किताब में देखेंगे material chapter number 2 confusion create नहीं करना है Sam 1 वाला chapter number 10 और बाकि Sam 4 वाले chapter number 2 उसके अंदर आपको इस टाइब के question मिल जाएंगे please pdf send हमारी class वैसे भी नहीं होती अच्छा बच्चे कहने cost वाले बच्चे होंगे ना वो honors वाले हो बोल रहे हमारी class तो वैसे भी नहीं होती कल तो आप क्यों बता रहे हो कल का कल corporate वाली नहीं होगी class अभी रुकिए जी कोई doubt नहीं अभी रुख जाएए दो मिनट रुख जाएए time discuss करेंगे या एक सवाल और कर ले चलिए ठीक है अभी offline वाले बच्चे बैठेंगे दो मिनट और online वाले बच्चों को good night आपको message कर दिया जाएगा बच्चे कह रहे हैं एक सवाल और कर लेते हैं सर्थ एक कोश्चन और चलिए कल कर लेंगे कल मैं recorded भी डालूँगा इसमें चिंता ना करें तो good night take care मिलते हैं next class के अंदर जो भी doubt है WhatsApp पे आप भेज सकते हैं WhatsApp नमबर मैंने दे रखा है आप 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 झाल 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 चलिए वेरी वेरी गुट इवनिंग ये वेरी चेक कर ये फटाफट बॉयस कलियर हैं आज इस चैप्टर को finish करेंगे आज हम, थिoral का portion करने वाले हैं जो थिoral का portion क्या कहता है, एक बार समझते हैं इस चैप्टर में से न थिoral भी आना compulsory रहता है आज हम तो तो के पूछा आ ही जाता है जिसमें से कुछ एक थैओर आज हम cover कर लेंगे चलिए सर क्लियर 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 हमने अभी तक इस चप्टर में लेवल ओफ इंवेंटरी या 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 फिर लीफो फीफो आज लीफो फीफो के भी मैंने रिकॉर्डेड कोस्टन्स डाले हैं तीन से चार जो कि आपके बुक का इलिस्टेशन नमबर ट्विंटी एट ये ट्विंटी सिक्स के आसपास है उसे आप चेक करिए कब वो आपको मिल जाएगा हम पहले थियोरी की बात कर लेते हैं थियोरी में एक पॉइंट होता है बिन कार्ड बिन कार्ड और एक होता है स्टोर लीजर कि सर बिन कार्ड एक सेकंड एक सेकंड दीजिए चीक है नाव आ गई होगी चेक कर लिजए हाँ वो मैंने ध्यान ने दिया था एक होता है हमारा बिन कार्ड और एक होता है स्टोर लेजर एक क्या होता है हमारा है स्टोर लेजर अब समझेगा स्टोर लेजर क्या होता है और बिन कार्ड क्या होता है पहले बिन कार्ड की हम बात करें तो कि बिन कार्ड जो है ना कई बार आपने दुकान पर कई बार देखा होगा दुकान पर आपने कुछ इस तरीके का जार और इस जार के अंदर ना स्लिप लगा देते हैं लाइक स्लिप का मतलब है पर्चर टाइप का लगा देते हैं मैं एक सिंपल लेंग्वेज में समझा रहा हूं और इस पर्चे के उपर इसमें बड़ी सारी डिटेल लिखा होता है जैसे कि मान लेते हैं चीनी है इस जार के अंदर मान लो क्या है चीनी है अब चीनी इसके अंदर है इसके ऊपर आपका वह क्वांटिटी लिख देते हैं और यह ग्रहां के लिए नहीं आप मैं सोचना कि आप आपके दिमाग में चल रहा हूं कि कस्टमर हमने देखा है यह आपके लिए नहीं वह दूसरी चीज है कुछ इसी तरीके से होता है यह गोडाउन में रखते हैं अपने पास और यहां पर इस वाले जो पर्चा लगाते ना इसलिए लगाते हैं ताकि जो स्टोर कीपर है यह गोडाउन में रखेंगे ताकि जो स्टोर कीपर है यानि जो स्टोर कीपर होता है हिर कि जो कि कि सारी एंट्री करता है एक तरीके से वह क्या करता है यह दहुता है कि हमारे दुकान में कौंसा समान है और कौंसा यह देखेगा है या नहीं है वो देखेगा कितना समान है एक तरीके से और अब उसके पास बहुत सारे बैग है तो अलग-अलग quantity है rate है तो सब चीज देखना पॉसिबल नहीं है तो वो क्या करता है हर किसी पर परचा लगा देता है के भईया ये इतने किलो गराम है ये इतने quantity है यह ऐसे ऐसे यह करते चाकई उससे अगर YE इससे स्टोर कीपर को पता है कौन nagड़ करता है store keeper को phone करता है हमारा accountant और accountant को को telephone करता है पता है accountant को phone करता है हमारा showroom वाले यानि दुखान वाले यानि मालिक कह लेते हैं दुखान पे चेःन ऐसे चलता है इस दुखान के उपर इस दुकान के पास आता है कस्टमर कस्टमर ने दुकांदार से समान मांगा अब दुकांदार सबसे पहले अगर दुकान के अंदर अवेलेबल है तो instant दे देगा नहीं तो बोलेगा एक बार मैं चेक करा लेताँ ये फटा फट कॉल करेगा अकांटेंट को अकाउंटेंट अपना रजिस्टर निकालेगा और जो अकाउंटेंट अपना रजिस्टर निकालेगा पता है कौन से वाला अभी बताते हैं देखो रिस्ट हिशू एप सिट और बैलिंस वाला यानी लीफो या FIFO जो आपने किया वो रजिस्टर निकाल लेगा ये उस रजिस्टर में से चेक करेगा बैलेंस में कितना है और जैसे ये होगा ये इसको confirm कर देगा जी सर समान है या नहीं है जैसे बोलेगा है ये आगे confirm करेगा है और अकाउंटेंट हर बार अकाउंटिंग करेगा यह डेली बेसिस पर अकाउंटिंग करेगा और इस अकाउंटिंग को मिंटेन करेगा डेली रेगुलरली और store keeper जो चौकीदार है चौकीदार जो है वो क्या करता है हमारा समान जब factory के आता है हमारा समान जब go down में आएगा तो go down में आते ही यहां पे गार्ड होता है वो गार्ड एंट्री करता है रेजिस्टर पर हाँ एक चला गया और जब यह उतरता है तो यहां पर एक store keeper होता है वो गार्ड भी एंट्री कर देता है और store keeper रहता है चलो रखवाओ माल को डौन में उसने बोला पचास कट्टे आएं चीनी के बोले रखवाओ तो वो देखता चार पांच पूरे पचास होगा लिख लेगा पचास चीनी टान उसके बाद और क्या आए चावल के बीस कट्टे आएं वो लिख लेगा ड़न ऐसे पहले नहीं लिखेगा पहले गिनवाएगा वो और फिर वो लिखके हर किसी के ऊपर लिख देगा अपने पास के यह सारा क जो इसका जो है ना एक पर्चा form भर लेगा जो इसमें form डाला हुआ है ना यह पर्चा जाके पकड़ा देगा किसको अकाउंटेंट को अकाउंटेंट इस पर्चे की मदद से लिखेगा 50 किलो 50 कटा चीनी आया है और इतना भचा हुआ है आपको process देखो बहुत आसान लगेगा फिर यानि सर सबसे पहले process क्या हुआ समान आया gate के अंदर entry करा imagine करो gate के अंदर समान आ रहा है factory के अंदर gate के अंदर गार्ड ने पूछा भई कहा जा रहा है गार्ड ने entry करा ठीक अपना नाम पता ले आया gate के अंदर जाके जहां पे go down का दरबाजा है वहां पे लग गड़ी उसकी जैसे यह गारी लग गजई उसके बाद एक बंदा और office से निकल का आया बोला भाईओ क्या क्या लेकिया ऑगा पचास कटा चीनी लेकें पचास बैग आपका चावल लेकें आंटा ले उसने बोला चलो पहले चीनी उतरवा, उसने फटा फट उतरवाया बोला ओके, अगर पता चला उननचासी तो बोलेगा नहीं भाई, उननचासी लेकर आए हो तो, उसका उसी टाम परची उर्ची बना के देदेगा, उसके स्लिप पे भीज देगा, सेम उसके बाद अगला सिर्फ उसे कॉंटिटी से मतलब है, कितने का नहीं है, यह सब नहीं, कितने कितने समान पड़े हैं, यह भीज देगा अकाउंटेट को, अकाउंटेट फटा फट चढ़ा लेगा अपने पास, कहा है स्टोर लेजर, लीफो फीफो में, अकाउंटेट ने चढ़ा लिया, कंफर्म कर लेता हूं, गो डाउन में, स्टोर की पर से, इसने बोला भी यह और कटा पड़ा हुआ है, पचास तो लिखा है, और है क्या, उसने बोला कि अब तो है या नहीं, यह जवाब देगा, तो एक्जाम में कोश्चन क्या आता है, सर, what is the difference between the store laser and bin card, बहुत बार पू स्टोर लेजर लीफो फीफो हर किसी को थोड़ी ना आ जाएगा, आप देखोगे, अगर किसी को मैंने स्टोर कीपर बनाया, एक काम करो जाओ, और जाके जो भी समान आ रहा है उसे लिख लो, तो आर्ट्स का बच्चा, साइंस का बच्चा, कॉमर्स का बच्चा, दस्वी पास कोई भी कर लेगा, लेकिन लीफो फीफो आर्ट्स वाले तो वो लेगा हमने सीखा ही नहीं, यानि ये सीनियर स्टाफ करेगा, लीफो फीफो का मेंटनेंस, तो पहला डिफरेंस, ये कौन करेगा, जूनियर और ये सीनियर, दूसरा, यहाँ पे सिर्फ क्वांटिटी लिखा जाता है, यहाँ पे क्या लिखा जाता है सिर्फ, कि दस बैग आए, बीस बैग आए, पचास बैग आए, और पर्चा, और ये दोनों चीज़े रिकॉर्ड करता है, कौन्टिटी भी, और रुपीज भी लिखता है, कि इतने वेल्यू का समान पड़ा हुआ है, पहले अब बताओ, इसमें से क्या होगा, पहले स्टोर लेजर बनेगा या पहले बिन कार्ड होगा, या आब बताओ, पहले ये होगा बिन कार्ड, फिर स्टोर लेजर, ये भी तो difference है हमारा, समझ मैं यही बात आपको, तो इस तरहेके से हमारा, अगली क्लास से न्यू चप्टर स मैं दिखा भी देता हूं, अ बैंके इस्टोर लिजर तो आपने इतने सारे जितने करे पर लिफो फीपो के अंदर वह सारे इस्टोर लिजर थेna चलिए बिनकार्ड दिखा देता हूं विन यह caarrd के तरीकी का होता है मैंने वैसा imaginary बताया यह caarrd के तरीकी का होता कि यह देखे यहां पर quantity यह लिखा जाता है कि यह कुछ इस तारीके से देख लीजिए आप देख सकते हैं बिन-icard कहां गया देखिए यह बिन काड का फॉर्मेट है यहाँ डिस्पर्सन ओफ आइटम मैं भरके देखता हूँ एक बार बिन काड मैंने लिखा यहाँ पे आटा देट एक तारिक को एक चार को कोई प्रीवियस बैलनस है हाँ 500 किलो नमबर और सरी यूनिट के इसाफ से बनाती है यह तो तो सिर्फ डाइरी लेता है वो फटाने होग यहां का नम कीताम में देखते यह जोगा है यह वाला दिखाते हैं पुराने अलड डिलीट माहते है यह बिन कार्ड देखिए maximum stock level minimum stock level जो सीखा था हमने यह सब use होता है हमारे real life में अब यहाँ date है GRN goods receive number quantity कितना किया आपने क्योंकि हर bill का पर्चे का number होता है उसे बोल दो issue requested quantity balance और name क्या है आटा चावल चीनी डाल या फिर जिसको दे रहे हैं वो सारी चीज़े देखिए तो आपका question आता है what is the difference between the आपने बिन कार्ड का तो देख लिया और बिन कार्ड बनाने को कभी भी नहीं पूछा जाता है difference आएगा तो चलिए एक बार हम देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है क्या जो हमने सीखा है वही है या फिर कुछ अलग है तो क्या कहता है कहता है कहता है बिन कार्ड is record only quantity of material पहले बताइए इसमें कोई doubt बिन कार्ड जो है सिर्फ quantity of material करेगा आपके हाला की किताब में भी दे रखा है कहता है store laser store laser मतलब leafo fifo यह record करेगा quantity भी as well as value of material दोनों चीज़ लिखेगा बिन कार्ड is keep by the store keeper store keeper मतलब वही जो वहाँ पे लिख रहा है सारा और store laser is keep यानि बनाया जाएगा by accounting department यानि accountant officer ही बना सकता है इसको और यहाँ पर आप कह सकते हैं जूनियर स्टाफ और सीनियर स्टाफ पर लेख सकते हैं एंटायर बिन कार्ड आर मेड बिफोर दा ट्रांजेक्शन रिसिप्ट और इश्यों मटीर की प्लेज बिन कार्ड बनाया जाता है जब हम सामने वाले को भेज देते न उससे पहले बिन कार्ड बन जाता है क्योंकि ऑफिस में माल जाने से पहले बन जाएगा कहता है कि एंट्री इन दा स्टोर लेजर मेड आफ्टर दा ट्रांजेक्शन टेकन प्लेज अब स्टोर कीपर में कैसे होता है इशू कर दिया लिफ वाले ने बोला अब इशू हो गया बिन कार्ड कब होता है आपका माल आ गया आपने लिख लिया देने से पहले बिन कार्ड बन जाता है और स्टोर कीपर कब करता है जब दे देता है न समान तो बोलता हाँ जी मैंने issue कर दिया तो यह कुछ differences है तो बहुत important question है आप इसका theory में और आपके किताब में भी given होगा और किताब से भी आप पढ़ सकते हैं आप जो भी book आप कर रहे हो follow M.A. नरोडा कर रहे हो महस्वरी मित्तल कर रहे हो whatever name call आप जो भी book है तो एक अगले theory पर चलें बताइए बिन काट समझ में आया तो अगले theory पर चलें जैस चलिए अगले theory पर चलता है आप लोग के internal हुए होंगे शायद उसमें भी पूछा गया होगा यह आप अगले theory पर चलते हैं मैं एक छोटी सी कहानी देखता हूँ मैं अपने घर की बात करूँ और मैं आपको घर के अंदर समान रखने के लिए बोलूँ सर आप कौन सा समान कैसे रखोगे आपके पास मैं कुछ समान देता हूँ अच्छा सर आपके पास cloth है कपड़े जो हम पहनते हैं आपके पास कुछ वाच वगेरा है या फिर कह लेते हैं गेज़िट कह लो जैसे mobile वगेरा हो गया और आपके पास gold है सोना और gold आपके coin है सिक्के हैं सोने के आपके पास खेके हैं आपके पास तीन चीज़े हैं घर के अंदर में जगे भी बना देता हूं एक locker है एक आपके घर में locker है एक घर के अंदर आपका ड्राओर है आप साव केज कहलो ड्राओर कहलो अलमीरा कहलो लॉकर का मतलब जहां चाबी तब अलमीरा और एक ऐसे ही नॉर्मली आप कहलो सिंपल सी चीज़े और कुछ भी हो सकता है घर में तो सबसे पहले चीज़े ये तीन अलग अलग चीज़े हैं आप इन तीनों के साथ कैसे डील करोगे सबसे पहले क्लॉथ को आप कहां रखोगे घर में अलमारी में रख सकते हो कहीं भी रख सकते हैं ओपनली रखा जा सकते हैं अब मान लेते हैं आपका क्लॉथ जो है अगर कुछ एक खो भी जाता है तो इतना हमें वो नहीं होगा कि यहार अब दूसरा जो वाच है इसको थोड़ा मैं सिक्यूर रखूंगा सेफटी के साथ जैसे आपके पास मान लेते हैं मुबाइल है महंगा तो वो तो आपके हाँ से गिर जाता है तो आप एकदम से उठा लेते हो और तीसर का सोने का इंट दे दूँ बोलो जाओ एक बार घूम क्या हो मार्केट में पूरा लपेट ओपेट के ले जाओ गई किसी को पता ही नहीं सब्सक्राइब और मॉबाइल है तो दिखा के ले जाओगे थोड़ा सा तीनो यानि आपके लाइफ में इंपॉर्टेंस की अगर हम बात करें तो इंपॉर्टेंस में सबसे ज़्यादा आप सिक्यूरेटी दोगे गोल्ड को फिर सिक्यूरेटी दोगे यानि मैं कह सकता हूं जिसको सिक्यूरेटी देते हैं उसको ए रैंकिंग देते हैं ए रैंकि और इससे कम security अब मैं खर्चे की बात करूँ अब मैं खर्चे की बात करता हूँ आप मुझे बताना आपके पास तीनों चीज़े सबसे ज़्यादा पैसा आपने कहां लगाया होगा एवाले में यानि यहां पे सबसे ज़्यादा पैसा होगा आपने ज़्यादा पैसा यहां पे क्या करा होगा सर इन्वेस्ट किया होगा उसके बाद थोड़ा कम कहां लगाया होगा बी में लगाया होगा मुबाइल फोन वगेरा में और सबसे कम पैसा कहां लगाया होगा क्लॉथ के अंदर यहां पर एक तरीके से मीडियम पैसा मान लेता हूं मैंने लगाया और यहां पर पैसा जो लगाया आपने अब एक बार quantity की बात कर लेते हैं पैसा ज़्यादा लगा है यहां पर तो यह इतना सारा आएगा क्या quantity के terms में कितना होगा बहुत थोड़ा यानि सर पैसा ज़्यादा लगा लेकिन quantity कम होगा इसकी बात करें पैसा कम लगा लेकिन quantity इसकी क्या हो सकती है ज़्यादा अपने रूई खरीद लिया 10 किलो घुमते रोल लेकि इसके अंदर क्या होगा आपका quantity क्या होगा और इसके अंदर क्या होगा medium बोल दो ठेक है और ये हम सभी अपने घर में हर जगह हम इसको follow करते हैं हर जगह इसी concept के उपर और इसे बताओ इसे फाइदा क्या होता है अब ये follow कर रहे हैं इसे फाइदा क्या होता है इससे होता है कि गोल्ड वाला security बढ़ जाता है वेस्टेज कम होता है वेस्टेज कम मतलब उसे तो हम वेस्टी नहीं करते भाई बहुत महंगा समान है और जो आपका mobile phone वगर अगर पुराना हो जाता है तो थोड़ा कम वेस्टेज हो जाता है मतलब और ये वाला समान जो है य इसके उपर कम ध्यान देना ये आप जानते हो यही same concept लेके आया गया business के अंदर हर business के अंदर जो stock आता है वो same category का stock नहीं होता कुछ महंगा भी होता है कुछ सस्ता भी होता है कुछ ना महंगा ना सस्ता तो इसको बोला गया category में रख लेते हैं जैसे आपने समान को category में र रख लेंगे और उससे थोड़ा सा कम वाला और सबसे कम वाला सी लिखा है न हाँ सी में सी कैटेगरी में रख लेंगे अब आप सुनार की बात कर लेते हैं तो सुनार का जो डिखा जाए diamond और gold है वो secure रखेंगे और जो dummy है वो बहार रख लेंगे उस category में वो बना लेते है अपने आपको किस तरिके से करना है मेरा कहने का मतलब है सर हम अपने real life के अंदर जो काम करते हैं वो business में भी होगा तो इसका मतलब उन्होंने एक grading दे दिया तो इसी concept को बोला गया ABC analysis यानि क्या बोला गया सर ABC analysis तो सर एक्जाम में question आएगा कि ABC analysis बताईगे what do you mean by the ABC analysis तो सर ABC analysis क्या है आपको तो घर वाली बात समझ में आई गई सर A का मतलब है कि ABC analysis का मतलब हम stock को categorize कर देंगे जो ज़्यादा important वाला stock है उसे A category में रखेंगे उसमें investment तो use लगेगा लेकिन quantity small होगा जो medium वाला है उसको हम B category में रखेंगे उसके अंदर investment तो बहुत सारा नहीं लगेगा और quantity भी बहुत सारा नहीं होगा medium medium so so और C category में रखेंगे जिसके अंदर investment थोड़ा सा लग रहा है लेकिन quantity बहुत ज़्यादा आएगा सर इसे करते क्यों ABC ताकि हमारा business का stock smoothly चले हमारा maintenance अच्छे से चले इसका एक percentage recite कर दिया गए कि इस इस percentage में रखेंगे तो इसका मतलब सर एक question आपके exam में कई बार पूछा गया explain ABC analysis तो बच्चों को समझ में नहीं आता ये बहुत बड़ी चीज़ थे सिंपल सी बात है A category का मतलब महंगा समान B category थोड़ा medium वाला और C category सबसे सस्ता समान लेकिन investment यानि अगर एक बात करें investment और quantity में opposite relation है यहाँ ज़्यादा पैसा कम समान कम पैसा ज़्यादा समान और यहाँ medium है समझे तो एक बार देखते हैं क्या है ABC analysis एक्जाम में पूछा जाएगा यह रहा इसके कुछ quantity भी रखे गए है देखे क्या कहता है कहता है अब एक्जाम में कई बार पूछा गया है what is the ABC system inventory control क्या है बताईए discuss the advantages बताईए explain ABC system control बताईए अलग अलग तरीके से कई बार बोला गया है कि ABC control system बतादो ABC क्या है और आपका एक chapter भी होता है activity based costing वो अलग चप्टर है sir वो अलग है वो अलग है इसका part नहीं है ठीक है क्या कहता है यहाँ पर ABC system is a inventory control ABC method inventory control means always best control which giving the more attention to those items which are consistent and less attention those are used in large यहनि जो कम मात्रा में use और उसके पर ज़्यादा attention देना महंगा होगा वो कहता है quantity but are आपका comparatively low value वही चीज़े मैंने जो बताया वो चीज़े लिखी हुई है all item material classify into 3 A, B और C में item of category A are consist use the small quantity item category B middle quantity और middle quantity और आपका quantity भी होगा और value भी होगा इसके अंदर and C category में which are cheap but large quantity जो मैं बता रहा था इसका quantity बोला कैं यह 70% तो हमारा value पैसा लग जाता है लेकिन समान 10% ही आता है मतलब quantity weight के term में और यह 20% और 20% रखा गया बराबर बराबर medium और यह 10% ही हमारा पैसा लगता है लेकिन समान 70% unit के term सुना जाता है आगे देखा जाए क्या कहता है इसके advantages वगरे भी देखेंगे हम तो आगे कहता है the ABC analysis is extension of principle of management by the आपका exception in the area of material control को और extension कर देता है item of high value subject to restricted control than other item lesser value मतलब यह एक exception भी है कि वैसे तो inventory भाई है तुमारा समान सब पर बराबर ध्यान दो लेकिन यह और ज़्यादा हमें conscious कर देता है कि महेंगे वाले समान को हम अलग से ध्यान से रखें this method is also known as a selective control method various item of material use factory classify weighted design cost per unit जो है यह सारी निकाली गई है अब इसके advantages की बात कर लेते है question में बोला गया था इसके advantages भी बताई है advantages देखिए मैं इसके disadvantages भी बता दूँ कहता है कि आपका stricker control over material is possible इसके वजह से ही हम material के उपर एक strict control लगा पाते है तो फाइदा advantage है जितना ज़्यादा material पर control लगाओगे उतना ज़्यादा कम wastage होगा जितना कम wastage होगा उतना cost effective होगा जितना cost effective होगा उतना सस्ता होगा जितना सस्ता होगा आप market में compete कर पाओगे कहता है smooth flow production process available material smooth flow का मतलब आपको पता होगा कि यह आपके पास कितना समान पड़ा है कितना नहीं है यह सारी बाते पता होगा तो smoothly flow करेगा investment in inventory of material high value of item is minimized the related working capital other requirement of business तो इसके अंदर investment in inventory inventory में at least high value of item किसमें कितना पैसा फसाया जाए वो आपको धियान होगा कई बार हम क्या करते है सस्ता मिलता है हम सस्ते वाला समान बहुत लियाया रहे यार टेंशन होगे एक तो पैसा भी फसाद या रखने की भी जगह नहीं है है ना इसके बाद cost of placing order well inventory carrying cost are also minimized through the economic order quantity EOQ इसी के अंदर का mechanism है help high inventory turnover rate high inventory turnover rate का मतलब होता है हमारा जो stock होगा वो frequently ज़्यादा रहेगा हमारे बाद तो एक यह question बनता है सर हमारा क्या बनता है सर बिंकार्ड तो दो theory कि हमने क्या हमने बिंकार्ड और हमने store laser के बीच में difference एक देखा हमने क्या ABC analysis क्या होता है ठीक है सर इसके बाद और क्या theory बनता है सर हमारा इसमें इसको आप पढ़ लेंगे अब बताइए यह वाला point समझ में आया हर किसी को कोई दिक्कत हो पढ़ना तो देखो बाद में है पहले main आपको concept clarity हो गई रा फिर one time पढ़ने के बाद exam में लिख सकते हो पहले समझ में आया है बताइए